हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Ncert tutorial के ऊपर। और यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं class 10 science के चैप्टर नंबर 2 को, जिसका नाम है acids bases and salts. तो यहाँ पर इस चैप्टर को इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं एनसीईआरटी बुक की मदद से, यानी कि लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन हम यहाँ पर पढ़ेंगे। और जो एनसीईआरटी बुक हम लोग यूज करेंगे वो होगा नया सेशन का एनसीईआरटी बुक, यानी कि 2023-24 में जो नया सेशन में नया किताब आया है उस किताब के हिसाब से लाइन बाय लाइन हम लोग एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे। और यहां पर यह सीरीज का नाम है हमारा, एक सीरीज हम बनाए, हमने बनाया है जिसमें कि साइंस और एसएसटी के सारे चैप्टर्स का एक्सप्लेनेशन आपको लाइन बाय लाइन मिल जाएगा, ठीक है। तो आइए इस चैप्टर को शुरू करते हैं। अब देखिए इस चैप्टर का नाम आप क्या देख रहे हैं, नाम देख रहे हैं acids bases and salts. तो यहां पर इस चैप्टर में यही चीज हमें पढ़ना है, acids के बारे में पढ़ना है, bases के बारे में और salts के बारे में। तो शुरुआत में जब हम चैप्टर शुरू करेंगे तब हम एसिड और bases को अच्छी तरीके से समझेंगे, उनके डिफरेंट केमिकल रिएक्शंस हम देखेंगे, metal के साथ या फिर और भी चीजों के साथ रिएक्शन हम लोग देखेंगे। लेकिन जब इन दोनों को समझ लेंगे, पढ़ लेंगे, तब हम अंत में जाकर सॉल्ट की बात करेंगे, ठीक है। तो आइए हम शुरुआत करते हैं और चैप्टर को शुरू करते हैं और यहां पर एसिड और bases के बारे में समझते हैं। अब यहां पर जब ये चैप्टर आप खोलेंगे तो शुरुआत का ये जो पैराग्राफ है ना, ये एक प्रकार का इंट्रोडक्शन है आपका एसिड और bases के साथ। मतलब एसिड क्या होता है, bases क्या होता है, आपके जीवन नॉर्मल लाइफ में आप एसिड बेस कहां देखते हैं, ये सारी बातें यहां पर बताई गई हैं। जैसे कि प्रीवियस क्लासेस में आपने पढ़ा है कि जो एसिड होते हैं उनका टेस्ट सावर होता है, यानी जो खट्टा टेस्ट आपके भोजन में आपको मिलता है वो एसिड की वजह से मिलता है। जैसे जो नींबू होता है, नींबू का रस वो खट्टा क्यों है? क्योंकि नींबू का रस एक प्रकार का एसिड है। उसी प्रकार से जो हमारा विनेगर होता है, जो कि चाउमीन वगैरह में इस्तेमाल होता है और भी भोजन में डाला जाता है, वो भी एक प्रकार का एसिड है जिससे कि हमें खट्टा टेस्ट मिलता है। इसी प्रकार से जो bases होते हैं उनका टेस्ट कैसा होता है? बिटर टेस्ट होता है, कड़वा टेस्ट होता है, ठीक है। तो ये एक बेसिक चीज है जो कि आपको पता होगा, आपने भोजन अगर किया होगा तो आपको पता होगा, और प्रीवियस क्लासेस में आपने एसिड बेस के बारे में पढ़ा है तो वहां से भी आपको पता होगा, ठीक है। अब यहां पर एक क्वेश्चन आपको दिया गया है जो कि आपके लिए है कि मान लीजिए कि आपके परिवार में किसी व्यक्ति को एसिडिटी हो जाती है। एसिडिटी क्या होता है आपको पता होगा, आपने पढ़ा है डाइजेस्टिव सिस्टम, नहीं पता है तो शॉर्ट में बता देता हूं कि देखिए हमारे स्टमक में HCl नाम का गैस होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड गैस होता है। कई बार हम ज्यादा भोजन खा लेते हैं या फिर किसी और कारण से वो एसिड बढ़ जाता है, तो उससे क्या होता है, हमारे को एक प्रकार से ढकार आने लगता है, खट्टा लगने लगता है, जलन हमारे स्टमक में होने लगता है। तो वही एक प्रकार का एसिडिटी का प्रॉब्लम है, ठीक है। तो एसिडिटी क्यों हुआ? क्योंकि हमारा एसिड बढ़ गया। अब यहां पर सवाल आपसे पूछ रहा है कि किसी को एसिडिटी हुआ है तो आप उसको क्या दीजिएगा, लेमन जूस दीजिएगा, विनेगर दीजिएगा या फिर बेसिंग, baking soda दीजिएगा।
तो भाई एसिडिटी हुआ है, एसिड के असर को खत्म करने के लिए हम एसिड तो देंगे नहीं, तो यहां पर हम लोग देंगे baking soda का सॉल्यूशन। क्यों? क्योंकि baking soda का सॉल्यूशन क्या है, एक प्रकार का बेस है और ये एसिड के असर को कैंसल आउट कर देता है। अब ये क्यों करता है, कैसे करता है, ये चीज हमें इस चैप्टर में आगे अच्छी तरीके से पढ़ना है और समझना है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं। अब आगे बढ़ते हैं तो सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट चीज को हम समझते हैं, वो है एसिड और बेस का डेफिनेशन कि भाई एसिड क्या चीज है, बेस क्या चीज है, हम लोग एसिड को कैसे डिफाइन करेंगे, बेस को कैसे डिफाइन करेंगे, ये चीज सबसे पहले हम लोग समझ लेते हैं। कहता कि you already know that acids are sour in taste. सबसे पहला पॉइंट, एसिड क्या होते हैं, एक प्रकार के सब्सटेंस होते हैं जिनका टेस्ट कैसा होता है, सावर होता है, ठीक है। And change the colour of blue litmus to red, और साथ में ये ब्लू लिटमस के ब्लू लिटमस के कलर को रेड में कन्वर्ट कर देते हैं। ये चीज क्लियर हो गया। इसके बाद bases की बात करें तो bases का टेस्ट कैसा होता है, बिटर होता है, और ये रेड लिटमस के कलर को चेंज करके ब्लू कर देते हैं। ये बेसिक बात हो गई आपके एसिड और बेस के बारे में कि एसिड का टेस्ट कैसा होता है, सावर होता है, और साथ में एसिड क्या करते हैं, ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट कर देते हैं। bases का टेस्ट कैसा होता है, बिटर होता है, और ये क्या करते हैं, रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट कर देते हैं। क्या इतना डेफिनेशन हमारे लिए काफी है? इतना पढ़ के और इतना लिख के हमें मार्क्स मिल जाएंगे क्या? जी नहीं, नहीं मिलेंगे। देखिए इस चैप्टर में आपको एसिड बेस के बारे में और भी बातें जाननी है जो कि आपको आगे बताया गया है, लेकिन मैं क्या कर रहा हूं, मैं आपको साथ में ही बता दे रहा हूं ताकि आपको पॉइंट्स या फिर चीजें आपको क्लियरली रहें, आपको एक तरीके से पॉइंट्स बनाकर लिखने में आपको तकलीफ ना हो, आंसर देने में तकलीफ ना हो। यहां पर आगे कहता है चैप्टर में, आगे हम आगे इसके बारे में फिर से बात करेंगे। आगे कहता है कि acids contain H plus ion as cation, ठीक है। acids जो होते हैं उनका जब हम एक्वस सॉल्यूशन तैयार करते हैं तो वो H plus ion release करते हैं, ठीक है, अच्छी बात है। और उसके साथ जो यहां पर, जो यहां पर आपको, जो यहां पर bases होते हैं, bases में आपको हाइड्रोक्साइड आयन रिलीज होते हैं। मतलब क्या हुआ? मतलब यहां पर यह हुआ कि जब हम किसी एसिड को लेंगे, एसिड जैसे कि HCl लेंगे, इसको जब हम H2O में मिक्स करेंगे, वाटर में मिक्स करेंगे, एक्वस सॉल्यूशन तैयार करेंगे, तो ये HCl टूट जाएगा H प्लस आयन में और साथ में Cl माइनस आयन में, ठीक है, H प्लस आयन रिलीज करेंगे। इसी प्रकार से H2SO4 को अगर हम तोड़ते हैं तो H2SO4 में क्या होगा, यहां पर H प्लस आयन रिलीज होगा। इसी प्रकार से किसी भी एसिड को आप ले लेते हैं तो उसमें से आपको H प्लस आयन रिलीज होता है। मतलब क्या हुआ, जो एसिड होते हैं वो ऐसे कंपाउंड होते हैं जो हाइड्रोजन कंटेन करते हैं, और हाइड्रोजन आयन या फिर हाइड्रोनियम आयन, हाइड्रोनियम क्या है यह हम आगे बात करेंगे जब हम इस टॉपिक पर फिर से आएंगे, समझ गए। हाइड्रोजन आयन या फिर हाइड्रोनियम आयन रिलीज करते हैं, ठीक। अब वही bases की बात करें तो bases ऐसे केमिकल कंपाउंड होते हैं जिनका टेस्ट बिटर होता है, रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट कर देते हैं और साथ में वो हाइड्रोक्साइड आयन रिलीज करते हैं। जैसे NaOH क्या है? बेस है। Na प्लस और साथ में OH माइनस। OH क्या हुआ? ये हाइड्रोक्साइड आयन रिलीज हुआ जब हम हमने NaOH का एक्वस सॉल्यूशन तैयार किया। ये एक प्रकार से एसिड हो गया, बेस हो गए। अब इन्हीं चीजों को पॉइंट बनाकर एसिड और बेस के डेफिनेशन में आसानी से लिख सकते हैं कि भाई एसिड क्या है। एसिड एक ऐसा कंपाउंड है या फिर ऐसा सब्सटेंस है जिसका टेस्ट सावर होता है, ये ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट करता है और जब इसका एक्वस सॉल्यूशन हम लोग तैयार करते हैं तो ये H प्लस आयन रिलीज करते हैं। ठीक है, इस प्रकार से आप फ्रेम करके अपना आंसर लिख सकते हैं। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे एक चीज हमें पढ़ना है और वो क्या है, वो है इंडिकेटर। इंडिकेटर के बारे में अब हम अब हमें पढ़ना है। ठीक है, इंडिकेटर से पहले एक चीज मैं बता देना चाहता हूं यहां पर कि देखिए इस चैप्टर को हम तो यहां पर एनसीईआरटी से पढ़ रहे हैं, लेकिन इसके साथ इस चैप्टर का मैं स्लाइड शो के जरिए, नोट्स के जरिए वीडियो बनाऊंगा, उसको भी आप देख सकते हैं। उस वीडियो का थंबनेल यहां पर देखेंगे, इस यही थंबनेल रहेगा, आप जाकर वहां पर वीडियो को देख सकते हैं। कुछ दिनों में वो वीडियो अपलोड हो जाएगा। ठीक है, अब हम किसकी बात कर रहे हैं? अब हम यहां पर बात कर रहे हैं इंडिकेटर की। इंडिकेटर क्या होता है भाई, ये हम लोग जरा सा समझते हैं। तो इंडिकेटर समझने के लिए हम लोग यहां पर क्या करेंगे, जरा सा ऊपर चलते हैं। यहां पर इंडिकेटर, इंडिकेटर कहां गया? हाँ यहां देखिए इंडिकेटर है। तो इसको मैं जरा सा क्लीन कर लेता हूं क्योंकि मैंने एक और क्लास लिया था, वहां पर मैंने इसको पढ़ाया था। ठीक है, तो यहां पर देखिए इंडिकेटर क्या है। इंडिकेटर एक प्रकार का ऐसा सब्सटेंस होता है जिसको हम लोग यूज करते हैं ताकि ये टेस्ट करने के लिए कि कोई भी सब्सटेंस एसिड है या फिर बेस है। हमारे सामने कोई सब्सटेंस है, कोई एक्वस सॉल्यूशन रखा गया, अब हमें नहीं पता है कि वो एसिड है या फिर बेस है। हमें पता करने के लिए हम इस इंडिकेटर का यूज करेंगे। इंडिकेटर भी एक प्रकार के कंपाउंड होते हैं या फिर एक प्रकार के सब्सटेंस होते हैं कह सकते हैं। अब यहां पर अगर हम लोग इंडिकेटर की बात करें तो इंडिकेटर कितने प्रकार के होते हैं भाई? इंडिकेटर होते हैं तीन प्रकार के। कौन कौन से? Natural indicator, artificial indicator, aromatic indicator. ठीक है, अब इसके अलावा अगर हम देखें तो कई जगहों पर आपको और भी दूसरे प्रकार का क्लासिफिकेशन मिल जाएगा, जैसे मिनरल इंडिकेटर या फिर ऑर्गेनिक इंडिकेटर। तो वो सब चीजें हम यहां पर नहीं बात कर रहे हैं, जो आपके चैप्टर में जो पढ़ाया जा रहा है वही हम बात कर रहे हैं। ठीक है, तो नेचुरल इंडिकेटर का मतलब क्या होता है? नाम क्या देख रहे हैं आप, नेचुरल। नेचुरल मतलब भैया हमें नेचुरली मिल रहा है, हम उसको फैक्ट्री में नहीं बना रहे हैं, कहीं भी कंपाउंड मिलाकर नहीं बना रहे हैं, हमें नेचुरली वो मिल रहा है। ठीक है, तो ये सिंपल सा डेफिनेशन हो गया नेचुरल इंडिकेटर का। अब नेचुरल इंडिकेटर में आपको क्या क्या बात करना है भाई, आपके चैप्टर में फोकस किया गया है लिटमस के ऊपर, टर्मरिक के ऊपर। उसके अलावा कई सारे और भी आपके होते हैं नेचुरल इंडिकेटर, जैसे कि चाइना रोज होता है, रेड कैबेज होता है, और भी कई सारे होते हैं। लेकिन मेनली हमको यहां पर पढ़ना किसके बारे में है, लिटमस के बारे में और टर्मरिक के बारे में, कि लिटमस क्या है, कैसे काम करता है, टर्मरिक क्या है, कैसे काम करता है। ठीक है, यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो यहां पर क्या कहता है? कहता है कि litmus solution is violet. Violet यहां पर लिखा हुआ है, ये पर्पल होगा क्योंकि यहां पर आपके एनसीईआरटी में पर्पल लिखा हुआ है, ठीक है। Litmus solution is a purple colored pigment extracted for, from lichen plants of the Thallophyta group. अब थैलोफाइटा क्या है ये आपको नहीं पता होगा क्योंकि क्लास नाइन्थ में आपको ये चीज पढ़ना था, लेकिन सिलेबस से आउट कर दिया गया है, आपको पिछले साल भी नहीं था तो आपने नहीं पढ़ा होगा, ठीक है। तो कहता है कि litmus solution is a purple coloured pigment extracted from lichen plants of the Thallophyta group. When litmus solution is neither acidic nor basic then it is colour, then it colour is purple. मतलब क्या हुआ, लिटमस एक प्रकार का सॉल्यूशन है जो कि लाइकन नाम के प्लांट से प्राप्त किया जाता है और ये सॉल्यूशन का कलर कैसा होता है, पर्पल होता है। ये नेचुरली आपको न्यूट्रल होता है, ना तो ये एसिडिक होता है ना तो ये बेसिक होता है, ठीक है। अब लेकिन यहां पर इसके कलर को हम लोग चेंज भी कर सकते हैं। कैसे चेंज कर सकते हैं, और यह भी आपको अच्छे से समझना है क्योंकि इसके ऊपर कई सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर्स में। जैसे कहता है कि जो आपका लिटमस है वो जब न्यूट्रल है तो कैसा है, पर्पल, पर्पल है, ठीक है। अगर हम इस पर्पल सॉल्यूशन में जो कि न्यूट्रल है इसमें हम क्या डाल दें, एसिड डाल दें, तो ये सॉल्यूशन का नेचर कैसा हो जाएगा, एसिडिक हो जाएगा। कैसा नेचर हो जाएगा भाई, एसिडिक हो जाएगा। और ये कैसा हो जाएगा, रेड कलर का सॉल्यूशन हो जाएगा, रेड एसिडिक, ठीक है। यही इस पर न्यूट्रल सॉल्यूशन में, पर्पल सॉल्यूशन में अगर हम लोग बेस डाल देते हैं तो सॉल्यूशन कैसा बन जाएगा, बेसिक उसका नेचर हो जाएगा। और यहां पर यह कैसा हो जाएगा, ब्लू, ब्लू कैसा हो गया, बेसिक नेचर हो गया, ठीक है। Purple, red acidic, blue basic, ठीक है। ये हो गया आपका एक प्रकार से तीन प्रकार के क्या हो गए आपको litmus solution. Blue litmus solution क्या है, आपका बेसिक इन नेचर होता है। Red litmus solution acidic in nature होता है। पर्पल, अ, लिटमस सॉल्यूशन न्यूट्रल होता है नेचर में। और इसके साथ ही हम जानते हैं कि हमारे पास दो प्रकार के लिटमस पेपर होते हैं, रेड लिटमस पेपर और ब्लू लिटमस पेपर। तो यहां पर ब्लू लिटमस पेपर बनता कैसे है, तो एक स्पेशल पेपर लिया जाता है और पेपर को यही ब्लू जो हमारा ब्लू लिटमस सॉल्यूशन है उसी में डुबाकर ब्लू लिटमस पेपर तैयार होता है। इसी प्रकार से रेड लिटमस सॉल्यूशन में डुबाकर हमारा रेड लिटमस पेपर तैयार होता है। समझ गए? तो भाई यहां पर हमने क्या समझा कि लिटमस सॉल्यूशन तीन प्रकार के, ये हमने समझ लिया। लिटमस पेपर दो प्रकार के, वो कैसे बनते हैं ये भी आपने समझ लिया। लिटमस पेपर क्या होता है, एक प्रकार का पेपर होता है जिसमें कि लिटमस सॉल्यूशन लगा हुआ होता है, ठीक है।
अब यहां पर यह तो आपको पता होगा कि जो एसिड होता है वो ब्लू लिटमस पेपर को क्या कर देता है, रेड में कन्वर्ट कर देता है, और वहीं जो हमारा बेस होता है वो क्या करता है, red litmus solution, red litmus paper को ब्लू में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने आ जाता है टर्मरिक। टर्मरिक क्या है? एक प्रकार का इंडिकेटर है, नेचुरल इंडिकेटर, ठीक है। अब टर्मरिक जो है वो नेचुरल इंडिकेटर है जो कि हमारे घर में पाया जाता है। हम सभी को पता है कि भाई टर्मरिक कैसा दिखता है। टर्मरिक का कलर इस प्रकार का येलो कलर का होता है, ठीक है। तो इसको कैसे यूज करते हैं हम लोग इंडिकेटर के रूप में? तो कहता है कि ये जो टर्मरिक है इसको अगर हम अगर हम एसिड के साथ टेस्ट करें, इसके ऊपर एसिड डालेंगे तो कोई कलर में चेंज नहीं होगा, येलो कलर है येलो ही रहेगा। लेकिन जैसे ही हम बेस इसके ऊपर डालते हैं या फिर बेस के साथ टर्मरिक को मिलाते हैं तो कलर इस प्रकार का रेडिश ब्राउन हो जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से टर्मरिक भी हमारा यूज होता है एज ए इंडिकेटर, ठीक है। अब इसी के बाद अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारे सामने क्या आ जाएगा, आ जाएगा सिंथेटिक इंडिकेटर। सिंथेटिक इंडिकेटर कई सारे होते हैं, लेकिन यहां पर हमें दो इंडिकेटर के बारे में जानना है, मिथाइल ऑरेंज और साथ में फिनोफ्थलीन, ठीक है। इसको कैसे यूज होता है, एसिड में कौन सा कलर आएगा, बेस में कौन सा कलर आएगा, ये आपको यहां पर देखना है और ध्यान में रखना है। तो यहां पर अगर हम लोग बात करें तो यहां पर जो हमारे पास इंडिकेटर है, यहां पर ये जो हमारे पास सिंथेटिक इंडिकेटर है, इसमें पहला है फिनोफ्थलीन। इसका नेचुरल कलर कैसा होता है, कलरलेस। जिस प्रकार से वाटर कलरलेस होता है वैसा ही इसका कलर होता है कलरलेस। जब इसको हम लोग एसिड के साथ टेस्ट करते हैं तो कलर में कोई भी चेंज नहीं आएगा, लेकिन ही, लेकिन जैसे ही हम लोग फिनोफ्थलीन को बेस के साथ चेक करते हैं तो इसका कलर कैसा हो जाता है, पिंक हमें कलर शो करता है। पिंक कलर मतलब क्या, बेस है, और कलर चेंज नहीं हुआ मतलब क्या, एसिड है, ठीक है। अब वही मिथाइल ऑरेंज है, इसको मिथाइल रेड भी कहा जाता है, ठीक है। तो इसका नेचुरल कलर रेड होगा या फिर मिथाइल ऑरेंज होगा तो ऑरेंज होगा, लेकिन जब इसको हम लोग एसिड में टेस्ट करेंगे तो इसका कलर कैसा होगा, रेड हो जाएगा, रेड कलर का ये हमें शो होगा। और वहीं हम लोग जब बेस के साथ शो करेंगे तो इसका कलर येलो हो जाएगा, ठीक। एक चीज यहां पर मैं बता दूं कि देखिए यहां पर जो bases होते हैं ना, bases का एक्वा सॉल्यूशन जब हम तैयार करते हैं तो उसको अल्कलाई कहते हैं। क्या कहते हैं? अल्कलाई कहते हैं। लेकिन यहां पर एक बात आपको ध्यान रखना है कि दुनिया के जितने सारे bases हैं सभी bases वाटर सॉल्यूबल नहीं होते हैं। कुछ खास bases ऐसे होते हैं जो कि वाटर सॉल्यूबल होते हैं और उन्हीं को अल्कलाई कहा जाता है, ठीक है। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे यही चीज है जो कि मैंने आपको बताया कि आर्टिफिशियल इंडिकेटर दो प्रकार के, इसका क्या-क्या कन्वर्जन होगा, मतलब कि किस प्रकार से ये कलर शो करेंगे, कलर चेंज हो, चेंज होगा इसका। तो फिनोफ्थलीन जो है जब हम एसिड के साथ टेस्ट करेंगे तो कलरलेस रहेगा, कोई कलर चेंज नहीं होगा। चेंज अगर हम बेस के साथ टेस्ट करेंगे तो ये पिंक कलर शो करेगा। मिथाइल ऑरेंज है या फिर यहां पर रेड भी हो सकता है, मिथाइल रेड, ठीक है।
तो यहां पर ये क्या होगा, एसिड के साथ रेड कलर शो करेगा, बेस के साथ येलो कलर शो करेगा। सॉरी येलो यहां लिखा हुआ है, यहां पर pink colour, sorry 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 yellow colour, yellow colour, pink तो यहां पर फिनोफ्थेलिन का है, ये येलो कलर शो करेगा, ठीक। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यहां पर हमारे सामने है अल्फैक्टरी इंडिकेटर। अल्फैक्टरी इंडिकेटर कौन सा इंडिकेटर है भाई? ये एक स्पेशल प्रकार का इंडिकेटर है जो एक प्रकार से स्मेल में चेंज करके हमें बताता है कि भाई कोई भी सब्सटेंस एसिड है या बेस है, समझ गए। जैसे यहां पर हम लोग उदाहरण के लिए क्या ले सकते हैं, उदाहरण के लिए है हमारा वनीला, ऑनियन और क्लोव। यहां पर क्लोव ऑयल यूज होता है, vanilla juice, onion juice use होता है, ठीक है, ठीक है। तो यहां पर इसमें क्या होता है, तो वनीला और क्लोव के बारे में जान लीजिए कि वनीला या फिर सॉरी क्लोव ऑयल या फिर ऑनियन जूस की बात करें तो ऑनियन जूस जो होगा उसको जब हम लोग एसिड के साथ टेस्ट करेंगे तो स्मेल में हमें कोई चेंज नहीं मिलेगा। अनियन का जैसा स्मेल होता है वैसा ही हमें स्मेल मिलेगा। लेकिन जैसे ही हम लोग बेस के साथ इसको टेस्ट करते हैं तो जो स्मेल है अनियन की वो गायब हो जाता है, वो खत्म हो जाता है, ठीक है। यहां पर क्लोव ऑयल जो है वो आपको इसमें भी यही चीज होगा, स्मेल में कोई चेंज नहीं आएगा, लेकिन बेस के साथ जैसे ही टेस्ट करेंगे तो क्लोव ऑयल का जो स्मेल है वो स्मेल गायब हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज यहां पर आप समझ गए। अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे यही चीज को कंटिन्यू किया गया है जो अभी हमने बात किया, यानी इंडिकेटर के बारे में। तो यहां पर क्या कह रहा है इसको हम लोग लाइन बाय लाइन जरा सा पढ़ लेते हैं, फिर आगे हम कंटिन्यू करते हैं। कहता है कि litmus is a natural indicator, turmeric is another such indicator. दोनों के बारे में हमने बात कर लिया है। Have you notice that a stain of curry on a white cloth become reddish brown when soap which is basic in nature is scrubbed on it? यानी कि क्या कह रहा है, कह रहा है कि देखिए कई बार अगर आपका सब्जी गिर जाए कपड़े के ऊपर, व्हाइट कपड़े के ऊपर, और सब्जी में क्या होता है, हल्दी होता है, टर्मरिक होता है, उसको जब हम वॉश करते हैं, साफ करते हैं साबुन से, तो साबुन का नेचर होता है बेसिक। तो जब वो बेस के साथ हम लोग साफ करते हैं तो उसका रेड कलर कैसा हो जाएगा, रेडिश ब्राउन हमें कलर दिखता है। लेकिन जैसे ही हम कपड़े को पानी से धोते हैं, पानी में एक प्रकार से ज्यादा पानी से धोते हैं, तो वो रेडिश ब्राउन फिर से येलो हो जाता है, यानी टर्मरिक के कलर का हो जाता है, ठीक है। तो यहां पर आगे कहता है कि you can also use synthetic indicator such as methyl orange, phenolphthalein to test for acid and bases. दोनों की भी बात हमने कर ली है। तो यहां पर हमें इस चैप्टर में क्या पढ़ना है यह चीज ध्यान दिलाया जा रहा है। In this chapter, we will study the reactions of acid and bases, how acid and bases cancel out each other's effect, and many more interesting things that we use and see in our day-to-day life. ठीक है, एसिड और बेस की ज्यादातर रिएक्शन हमें पढ़ने, ठीक है। अब यहां पर आपको लिटमस सॉल्यूशन के बारे में बताया क्या है कि लिटमस सॉल्यूशन क्या है। लिटमस सॉल्यूशन एक पर्पल कलर का डाई होता है जो कि लाइकेन से हमें प्राप्त होता है, जो कि प्लांट है थैलोफाइटा डिवीजन का। ये तो मैंने आपको बता दिया, यही चीज वहां पर मैंने बताया था। इसको हम लोग यहां पर स्किप करके आगे बढ़ते हैं। आगे यहां पर आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, इसीलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि you have been provided with three test tube. आपको तीन टेस्ट ट्यूब मिले हैं। पहला टेस्ट ट्यूब है, दूसरा टेस्ट ट्यूब है, और इसके बाद तीसरा टेस्ट ट्यूब है, ठीक है। कहता है कि one of them contains distilled water, the other contain an acidic solution and a basic solution. मतलब एक में डिस्टिल्ड वाटर है, एक में एसिड है और एक में आपका बेस है, ठीक है। अब यहां पर कहता है क्वेश्चन क्या है, कहता है कि आपको सिर्फ और सिर्फ रेड लिटमस पेपर दिया जाए तो आप कैसे पता लगाइएगा कि किस कंटेनर में एसिड है, किस में बेस है और किस में वाटर है, ठीक है। आपको पता है कि भाई red litmus solution, red litmus paper का हम क्या यूज करते हैं, तो भाई यूज ये करते हैं कि जो बेस है वो रेड लिटमस पेपर को ब्लू में कन्वर्ट कर देता है। तो हमने रेड लिटमस पेपर लिया, इसको हमने वाटर में डुबाया, कोई चेंज नहीं हुआ। मतलब पहला कंटेनर में डुबाया जिसमें वाटर था, कोई चेंज नहीं हुआ। दूसरे कंटेनर में डाला जिसमें एसिड था, तो रेड में कोई चेंज नहीं आया। लेकिन जैसे ही हम इसमें डालेंगे ना जिसमें बेस है, तो हमारा रेड लिटमस पेपर क्या हो जाएगा, ब्लू में कन्वर्ट हो जाएगा। ब्लू जैसे ही होगा हमें पता चल गया कि ये वाला कंटेनर में क्या है, इसमें बेस है। अब हमारे पास क्या है, रेड से ब्लू हो चुका है हमारा लिटमस पेपर, तो ब्लू लिटमस पेपर लेकर फिर से हम टेस्ट करेंगे, इसमें डालेंगे तो यहां पे कोई कलर चेंज नहीं हुआ। मतलब क्या, ये वाटर है। कैसे वाटर है भाई, क्योंकि वाटर जो है वो ना तो रेड को ब्लू करेगा ना तो ब्लू को रेड करेगा, वो तो न्यूट्रल है। फिर हम उसी लिटमस पेपर को जो कि हमारा क्या है, जो कि हमारा ब्लू लिटमस पेपर है, उसको हम एसिड में डालेंगे तो ये क्या कर देगा, इसको रेड में कन्वर्ट कर देगा। तो ये कंफर्म हो गया कि ये एसिड है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप पता कर सकते हैं कि भाई आपके पास एसिड कौन किसमें है, बेस किसमें है और वाटर किसमें है, ठीक है। अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो हमारा शुरू होता है अगला टॉपिक। टॉपिक का नाम क्या है, understanding the chemical properties of acids and bases. यहां पर एसिड और बेस के केमिकल प्रॉपर्टीज हमें पढ़ने हैं, अलग-अलग केमिकल रिएक्शन इस टॉपिक में पढ़ने हैं। लेकिन यहां पर शुरुआत में अगर हम लोग देखें तो कहता है कि 2.1.1 टॉपिक है acids and bases in the laboratory, यानी लैब में जो आप जनरली एसिड और बेस का यूज करते हैं उसकी बात यहां पर कहता है। अब यहां पर एक प्रकार से ये एक्टिविटी है। एक्टिविटी में क्या कह रहा है, कह रहा है कि भाई देखो आपके जनरली जो लैब में आपको केमिकल्स मिलते हैं, जैसे कि केमिकल कौन कौन से, hydrochloric acid, sulphuric acid, nitric acid, acetic acid, sodium hydroxide, calcium hydroxide, potassium hydroxide, magnesium hydroxide and ammonium hydroxide. ये सारे केमिकल्स आपको लेना है। आपको एक प्रकार से इनको इंडिकेटर की मदद से टेस्ट करना है कि भाई यहां पर ये कौन सा एसिड है, कौन सा बेस है, फिनोफ्थलीन के साथ क्या चेंज हो रहा है, लिटमस पेपर में क्या चेंज हो रहा है और मिथाइल ऑरेंज में क्या चेंज हो रहा है, ये चीजें आपको टेस्ट करनी है, ठीक है। ये एक्सपेरिमेंट आप करेंगे। ये एक्सपेरिमेंट मैं यहां पर इस वीडियो में नहीं करा रहा हूं, केवल मैं थ्योरी पार्ट कर रहा हूं। देखिए हमारे चैनल पर एक और वीडियो अपलोड होगा, हरी सर करेंगे, जिसमें कि आपको साथ में एक्सपेरिमेंट भी करवाए जाएंगे। वहां पर आप एक प्रकार से सारे एक्सपेरिमेंट साथ में वहां पर देख लेंगे, ठीक है। वैसे अगर आप क्वेश्चन पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए ज्यादा सूटेबल है, क्योंकि मैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी ये साथ में डिस्कस करते चल रहा हूं, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या कहता है, आगे यहां पर कहता है कि these indicator tell us whether a substance is acidic और basic by change in colour. यानी जो हमने indicators की बात की, यानी मिथाइल ऑरेंज है, फिनोफ्थलीन है, या फिर हमारा टर्मरिक है, या फिर, आ, लिटमस पेपर है, ये सारे ऐसे इंडिकेटर हैं जो कि कलर में चेंज करके हमें बताते हैं कि भाई कोई चीज एसिडिक है या फिर बेसिक है। लेकिन इसके अलावा कुछ दूसरे सब्सटेंसेस भी हैं जो अपने ओडोर में चेंज करके बताते हैं कि कोई भी चीज एसिडिक है या फिर बेसिक है, ठीक है। और इन्हीं इंडिकेटर को हम लोग क्या कहते हैं, अल्फैक्टरी इंडिकेटर कहते हैं। तो यहां पर आपसे अगर इंडिकेटर का डेफिनेशन पूछे तो आप बता सकते हैं इंडिकेटर एक प्रकार के सब्सटेंस होते हैं जिनका हम लोग यूज करते हैं टेस्ट करने के लिए कि कोई भी, अ, सब्सटेंस एसिडिक है या बेसिक है। अल्फैक्टरी इंडिकेटर में आप एक्स्ट्रा ऐड क्या कीजिएगा, ऐड कीजिएगा कि यहां पर ये जो सब्सटेंसेस हैं ये ओडोर में चेंज करके हमें बता देंगे कि कोई सब्सटेंस एसिडिक है या फिर बेसिक है, ठीक है। तो ये आपका अल्फैक्टरी इंडिकेटर हो गया जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। अनियन, अ, अनियन जूस के बारे में बताया था, इसके अलावा, अ, क्लोव ऑयल के बारे में बताया था, ठीक है। तो यहां पर आपके सामने है एक्टिविटी 2.2। 2.2 एक्टिविटी करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह हैं, उनको देख लेते हैं जो कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है। सबसे पहला क्वेश्चन कहता है what do you observe when you drop a few drops of acetic acid to a test tube containing. आप लिए हैं क्या, एसिटिक एसिड, नाम सुनिए एसिटिक एसिड, इसका फॉर्मूला C H three C O O H. अब यहां पर ये एसिटिक एसिड है तो भाई क्या है, एसिड है। अब इसको जब आप फिनोफ्थलीन में डालिएगा तो क्या चेंज होगा, आपको क्या चेंज मिलेगा, तो भाई यहां पर no colour change, no colour change, colour में कोई चेंज नहीं आएगा। डिस्टिल्ड वाटर में कोई कलर में चेंज नहीं होगा। यूनिवर्सल इंडिकेटर में, तो यूनिवर्सल इंडिकेटर तो हमने अभी तक पढ़ा नहीं है, जब आगे आएगा तब वहां पर हम लोग बात कर लेंगे। इसके बाद कहता है कि sodium hydrogen carbonate powder, ये भी आपने अभी तक नहीं बात किया, पढ़ा है। NaHCO3 आपने अभी तक बात नहीं किया है, आगे बात करेंगे तो वहां पर बात कर लेंगे। तो यहां पर ये इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, 3 मार्क्स का शायद या, या 2 मार्क्स का शायद ये क्वेश्चन पूछा था जिसमें 4 आपको क्वेश्चंस थे, ठीक है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसीलिए इंडिकेटर वगैरह आपको ध्यान रखना जरूरी है। अब इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन यहां पर कहता है कि to a solution of sodium hydroxide in a test tube, sodium hydroxide का सॉल्यूशन है टेस्ट ट्यूब में, 2 drops of phenolphthalein are added, 2 drops हम डाल रहे हैं phenolphthalein, state the colour change observed. Phenolphthalein को अगर हम डालें बेस में, sodium hydroxide क्या है, एक प्रकार का बेस है, NaOH, ठीक है, बेस है, अगर उसमें हम लोग फिनोफ्थलीन डालते हैं तो क्या चेंज होगा, कलर पिंक हो जाएगा, ठीक है, पिंक कलर हो जाएगा। If dilute HCl is added drop wise to the solution, what will be the colour change. अब हमने क्या डाला, फिनोफ्थलीन डाला, और उसके बाद अगर हम डाइल्यूट HCl डालते हैं ड्रॉप, ड्रॉप बाय ड्रॉप, तो क्या चेंज होगा? चेंज ये होगा कि ये फिर से कलरलेस हो जाएगा, कलरलेस हो जाएगा। क्यों भाई? क्योंकि पहले क्या था, मीडियम बेसिक था, हमारा NaOH था, sodium hydroxide था, लेकिन उसमें हमने HCl डालना शुरू किया। HCl डालते डालते क्या होगा, वो न्यूट्रल हो जाएगा। न्यूट्रल हो जाएगा तो कलर फिर से कैसा हो जाएगा, कलरलेस हो जाएगा। ठीक है, आगे कहता है कि on adding few drops of NaOH solution to the above mixture the colour of solution is, is reappears. Why? यहां पर कहता है कि जब हमने यहां पर डाइल्यूट HCl डाल दिया, उसके बाद अगर हम फिर से NaOH के कुछ ड्रॉप्स डाल दें तो पिंक कलर फिर से आ जाएगा। ऐसा क्यों होगा, एक्सप्लेन करिए। कारण यह है कि पहले क्या था, NaOH था, NaOH में हमने क्या डाला, HCl डाला, तो दोनों क्या हो गए, कैंसिल हो गए। कैंसिल कैसे हो गया, रिएक्शन हो गया इसमें। ठीक है, अब यहां पर रिएक्शन क्या बना, NaCl बन गया और साथ में H2O बन गया। ठीक है, ये चीज हो गया। लेकिन जब हमने दोबारा से इसमें फ्यू ड्रॉप्स डाल दिए NaOH के, तो मीडियम कैसा हो गया, फिर से बेसिक हो गया, और बेसिक हो गया तो हमें कलर कैसा मिलेगा, फिर से पिंक कलर मिलेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से यहां पर चेंज होता है। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं और यही एक्टिविटी देखते हैं, एक्टिविटी 2.2। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर वही चीज आपको जो हमने अनियन जूस की बात की थी वही एक्सपेरिमेंट है। आपको क्या करना है, फाइनली चॉप्ड अनियन लेना है, प्लास्टिक बैग में डाल देना है, उसमें कुछ कपड़े के स्ट्रिप डाल देने हैं, उसको रात भर के लिए फ्रिज में रख देना है और फिर हम क्लॉथ स्ट्रिप को यूज करेंगे एसिड बेस को टेस्ट करने के लिए। ठीक है, अब यहां पर दो स्ट्रिप हम लेंगे और उसके ओडोर को चेक करेंगे, ओडोर है या नहीं है। तो भाई एक ऑनियन जूस में डाला था तो ओडोर रहेगा, और उसके बाद क्लीन सरफेस पर उसको सुखाकर या फिर क्लीन सरफेस पर रखकर हम फ्यू ड्रॉप्स डाइल्यूट HCl एक स्ट्रिप पर और दूसरे स्ट्रिप पर डाइल्यूट NaOH डालेंगे, तो हमें क्या चेंज देखने को मिलेगा? चेंज ये देखने को मिलेगा कि जिस स्ट्रिप पर हम डाइल्यूट HCl डालेंगे उसमें ओडोर में कोई चेंज नहीं आएगा, लेकिन जिस, जिस स्ट्रिप पर हम लोग डाइल्यूट NaOH डालेंगे वहां पर ओडोर जो है वो खत्म हो जाएगा। समझ गए, ओडोर गायब हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार का चेंज आएगा। तो यहां पर यही चीज को आगे कंटिन्यू किया गया है, तो इसको मैं स्किप करके आगे बढ़ रहा हूं। ठीक है, तो यहां पर आपके सामने अब क्या आ जाता है, कहता है कि which of these vanilla, onion and clove can be used as olfactory indicator on the basis of your observation. यहां पर तीनों के साथ एक्सपेरिमेंट करने के लिए बोल रहा था क्योंकि वो चीज मैंने पहले ही बता दिया है तो उसको फिर से पढ़ाने का कोई मतलब नहीं है। ठीक है, इसलिए मैं उसको छोड़कर आगे बढ़ रहा हूं। ठीक है, कहता है कि let us do some more activities to understand the chemical properties of acids and bases. अब हम क्या करेंगे, अब हम एसिड और बेस के डिफरेंट डिफरेंट केमिकल रिएक्शन करवाएंगे और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक प्रकार से एसिड और बेस के प्रॉपर्टीज समझेंगे कि भाई metal के साथ कैसा रिएक्शन होता है, metal metal oxide के साथ कैसा रिएक्शन होता है, इस प्रकार से। तो सबसे पहला हमारा रिएक्शन किस चीज का है? सबसे पहला रिएक्शन कहता है कि how do acids and bases react with metals, यानी जो metal है उसके साथ एसिड और बेस का रिएक्शन कैसा होता है, रिएक्शन होता है तो क्या बनता है। अब यहां से आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि यहां से जितनी भी एक्टिविटीज आपको दिखेंगे ना, वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन एक्टिविटीज से सीधे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और ये आपको ध्यान में रखने हैं सारे एक्टिविटीज। अब देखिए यहां पर आपका पहला एक्टिविटी जो है रिएक्शन के हिसाब से मैं बात कर रहा हूं, वो है एक्टिविटी 2.3। तो यहां पर आपको एक सेटअप बनाना है। कैसा सेटअप बनाना है? जो सेटअप आप यहां पर इमेज में देख रहे हैं यही सेटअप आपको तैयार करना है। क्या करना है यहां पर? यहां पर आपको एक टेस्ट ट्यूब लेना है, उसको इस प्रकार से स्टैंड की मदद से टांग देना है। इसमें आपको हाइड्रोक्लोरिक एसिड लेना है, सॉरी सल्फ्यूरिक एसिड लेना है और इसमें जिंक ग्रैनुअल्स डाल देने हैं। अब यहां से इसको कॉर्क की मदद से बंद करके एक डिलीवरी ट्यूब बना करके और यहां पर सोप सॉल्यूशन में इसको डाल देना है। अब ऐसा क्यों करना है भाई? तो यहां पर हम लोग एक प्रकार से क्या कर रहे हैं, टेस्टिंग कर रहे हैं, रिएक्शन करवा रहे हैं। किस चीज का? metal और साथ में एसिड का रिएक्शन करवा रहे हैं। अब इसमें हम टेस्ट क्या कर रहे हैं? यहां पर हम लोग टेस्ट कर रहे हैं हाइड्रोजन का। तो ये आपसे अगर क्वेश्चन पूछे, ये आपसे बोले कि भाई देखो हाइड्रोजन के लिए टेस्ट का सेटअप तैयार करो, सेटअप डायग्राम बनाओ, तो ये आप ध्यान रखिएगा क्योंकि ये कई बार पूछा गया है, समझ गए। और ये आपको ध्यान में रखना है कि किस प्रकार से हम लोग यहां पर हाइड्रोजन टेस्ट करते हैं किसी भी रिएक्शन में, ठीक है। तो यहां पर इसको जरा सा पढ़ लेते हैं एक्टिविटी, फिर मैं आगे का प्रोसेस बताऊंगा, रिएक्शन वगैरह भी बताऊंगा। कहता है कि आप क्या करिए, अपरेटस सेटअप कीजिए जैसा कि फिगर 2.1 में दिखाया गया है, जो कि मैंने आपको दिखा दिया। कहता है कि 5 ml आपको डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड लेना है। आप टेस्ट ट्यूब में क्या करेंगे, 5 ml dilute sulphuric acid लेंगे और उसमें फ्यू पीसेस जिंक ग्रैनुअल्स के डाल देंगे, ठीक है। अब आप यहां पर क्या ऑब्जर्व करिएगा, जिंक के जिंक ग्रैनुअल्स के सरफेस के ऊपर, जिंक ग्रैनुअल्स के सरफेस के ऊपर आप ऑब्जर्व कीजिएगा कि यहां पर आपको बबल्स फॉर्म हो रहे हैं, यानी वहां पर बुलबुले उठ रहे हैं, यानी वहां पर जो हाइड्रोजन गैस है वो फॉर्म हो रहा है, ठीक है। कहता है कि pass the gas being involved through the soap solution, यानी कि जो गैस वहां से निकले आपके इस टेस्ट ट्यूब से, उसको आप सोप सॉल्यूशन से पास कराइए और वहां पर आप सोप सॉल्यूशन में देखिएगा कि बबल्स फॉर्म्ड हो रहे हैं। तो ये बबल्स क्यों फॉर्म हो रहे हैं? क्योंकि वहां पर जो गैस बन रहा है वही गैस यहां पर डिलीवरी ट्यूब की मदद से यहां तक पहुंच रहा है और यहां पे आपको बबल्स बनते हुए दिखेंगे, ठीक है। अब आगे कहता है कि एक जलता हुआ कैंडल ये गैस फील्ड बबल्स के पास लेकर आइए और वहां पर आप क्या ऑब्जर्व करते हैं, ये आपको टेस्ट करना है।
यहां पर आप क्या ऑब्जर्व करिएगा, जब आप यहां पर कैंडल्स लेकर आइएगा इन इस उठते हुए बबल के बिल्कुल ऊपर, तो यहां पर ये बबल्स जो हैं ये बर्स्ट होंगे और वहां पर आपको पॉप साउंड सुनाई देगा। पॉप साउंड कैसा होता है? इस प्रकार का साउंड आपको सुनाई देगा। और ये किस चीज का प्रमाण है, ये किस चीज को दिखाता है? ये दिखाता है कि यहां पर हाइड्रोजन गैस जो है वो इवॉल्व हो रहा है और यहां पर जो पॉप साउंड आएगा वो इसी हाइड्रोजन गैस के बर्निंग की वजह से हमको यहां पर पॉप साउंड सुनने को मिलेगा। तो ये क्या है? टेस्ट फॉर हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का प्रेजेंस टेस्ट करने का ये सेटअप है। और यहां पर आप ये रिएक्शन जो है, रिएक्शन और भी चीजों से करवा सकते हैं, जैसे जिंक के जगह पर दूसरे metal ले सकते हैं, या फिर यहां पर सल्फ्यूरिक एसिड के जगह पर आपको एसिटिक एसिड ले सकते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड ले सकते हैं, और भी एसिड ले सकते हैं। जैसे यहां पर जो सेटअप किया गया है, इस सेटअप को अगर मैं यहां पर क्या करूं, यहां पर आपको इसका रिएक्शन बनाऊं, तो हमने क्या लिया, जिंक लिया, प्लस में क्या डाला, H two S O four डाला, तो यहां पर क्या बना, Z N S O four बना और साथ में H2 बना। इस प्रकार से हाइड्रोजन गैस यहां पर इवॉल्व हुआ और यहां पर जिंक सल्फेट बन गया, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका रिएक्शन होगा। यहां पर आप अगर कुछ दूसरा चीज लेते हैं तो वहां पर रिएक्शन आपको चेंज हो जाएगा। जैसे HCl लेंगे तो वहां पर रिएक्शन चेंज हो जाएगा, HNO3 लेंगे तो रिएक्शन चेंज हो जाएगा। इस प्रकार से आपको metal और किस चीज का, एसिड का रिएक्शन होने पर क्या होता है, आपका हाइड्रोजन गैस बनता है, H2 बनता है। यह हमने समझ लिया। अब यही चीज आपको यहां पर बताया जा रहा है कि note that the metal in the above reaction reactions displaces hydrogen atom from the acids as hydrogen gas and forms a compound called a salt. ऊपर यहां पर आपको लिखा हुआ है रिएक्शंस। रिएक्शंस क्यों लिखे हुए हैं? इसलिए लिखे हुए हैं क्योंकि यहां पर आपको कहा गया कि आप क्या करिएगा, यहां पर रिएक्शन HCl के साथ भी करवाइएगा, HNO3 के साथ करवाइएगा, HCH3COOH के साथ करवाइएगा, तो वो रिएक्शन भी आपको करवाने हैं। उसके लिए यहां पर रिएक्शंस लिखा हुआ है, समझ गए। तो इसी को आगे मैं बढ़ाऊं तो आपका मेन मुद्दा क्या है? मेन मुद्दा यहां पर यह है कि देखिए, अगर आप एसिड का रिएक्शन कराते हैं metal के साथ तो क्या बनेगा? साल्ट बनेगा। क्या बनेगा? साल्ट नाम का कंपाउंड बनेगा, ठीक है। और साथ में हाइड्रोजन गैस आपका इवॉल्व होता है। क्या होता है? हाइड्रोजन गैस इवॉल्व होता है, ठीक है। अब यहां पर यह जो एक्टिविटी आप देख रहे हैं, ये जो एक्टिविटी है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस एक्टिविटी से सीधे यही एक्टिविटी दे देता है और क्वेश्चन पूछ देता है। जैसे यहां पर मैं आपको यह क्वेश्चन दिखाता हूं, यह क्वेश्चन सीधा सीधा यही वाला आपका एक्टिविटी है जो कि आपको एग्जामिनेशन में आया है, ठीक है। तो यहां पर यह एक्टिविटी पहले देखते हैं, फिर क्वेश्चन देखेंगे। तो एक्टिविटी की हम लोग बात करें तो कहता है कि place a few pieces of granulated zinc metal in a test tube. Test tube में आपको फ्यू पीसेस जिंक metal रखिए और उसमें दो एम एल आप sodium hydroxide डालिए, sodium hydroxide solution डालिए और इस टेस्ट ट्यूब को हल्का सा वार्म कर दीजिए, गर्म कर दीजिए। और यहां पर जो चीज आपने एक्टिविटी 2.3 में की थी वही कीजिए। मतलब वहां पर आपने क्या किया था, एक प्रकार से हाइड्रोजन गैस का टेस्ट किया था, हाइड्रोजन गैस के प्रेजेंस को टेस्ट किया था, वही टेस्ट आपको यहां पर भी करना है। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर यह होगा कि sodium hydroxide है, उसके साथ जिंक का रिएक्शन होगा तो सोडियम जिंकेट बनेगा और साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज होगा। यह रिएक्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको सीधे सीधे याद कर लीजिए, इसका पूरा ये एक्टिविटी भी याद कर लीजिए। सीधे क्वेश्चन पूछता है एग्जामिनेशन में। यहां पर मैं आपको क्वेश्चन भी दिखा देता हूं। यहां पर यही पूछा है, 2 ml of sodium hydroxide solution is added to a few pieces of granulated zinc metal taken in a test tube. When the content are warmed, a gas evolves which is bubbled through a soap solution before testing. Write the equation of the chemical reaction involved and the test to detect the gas. समझ गए? Name the gas which will be evolved when the same metal reacts with dilute solution of strong acid. यहां पर यही कहता है, क्या कहता है, जिंक metal लिया, जिंक metal था, हमने क्या किया, sodium hydroxide का 2 ml solution लिया, वो भी लिया, और इसको जब हमने गर्म किया तो एक गैस निकला। गैस कौन सा निकला, H2 निकला। अब इसमें यहां पर सोप सॉल्यूशन के थ्रू पास करा रहे हैं, वो तो यहां नहीं लिखा है। हाँ, यहां पर कहा ना कि एक्टिविटी 2.3 में जैसा किया था वैसा करना है, वही क्वेश्चन सीधा सीधा है। इसके बाद बोलता है कि इक्वेशन लिखिए, इक्वेशन कहां से आएगा भाई, तो यही इक्वेशन आपका बनेगा, NaOH plus Zn, Na2ZnO2 plus H2, यही इक्वेशन है, यही इक्वेशन आपको लिखना है। समझ गए? तो यहां पर इसके बाद अगर हम लोग बात करें तो यहां पर कहता है कि आपको क्या लिखना है, केमिकल रिएक्शन लिखना है और टेस्ट आपको लिखना है कि गैस को डिटेक्ट करने का। तो पॉप साउंड टेस्ट लिख सकते हैं या फिर हाइड्रोजन टेस्ट लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसके बाद कहता है name the gas which will be evolved when the same metal reacts with dilute solution of strong acid. Strong acid के डाइल्यूट सॉल्यूशन के साथ अगर रिएक्शन होगा तो क्या होगा, हाइड्रोजन गैस रिलीज होगा, जो कि अभी तुरंत हमने ऊपर देखा था। तो यहां पर आपने क्या समझा, यहां पर ऊपर हमने देखा कि जब एसिड metal के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनता है, सॉल्ट बनता है और साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है। यहां पर NaOH क्या है, ये बेस है। बेस जब metal के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनता है, यहां पर सॉल्ट बनता है और साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है। लेकिन यह ध्यान रखना है कि यह रिएक्शन आपके लिए इंपॉर्टेंट क्यों है भाई, इंपॉर्टेंट इसलिए है कि यह आपका एक प्रकार का रेयर रिएक्शन है या फिर हम कह सकते हैं कि एक्सेप्शन है। क्यों भाई? क्योंकि सारे bases metal के साथ रिएक्ट करके यहां पर सॉल्ट और हाइड्रोजन नहीं बनाते हैं, इसीलिए यह रिएक्शन आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। समझ गए? तो यह बात ध्यान रखिएगा कि बेस metal के साथ रिएक्ट करके हाइड्रोजन गैस रिलीज करता है, सॉल्ट बनाता है, लेकिन यह आपका एक प्रकार का रेयर रिएक्शन या फिर एक्सेप्शन रिएक्शन है, ठीक है। जनरली ऐसा हर बेस नहीं करता है, ठीक है।
अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे क्या कहता है, यहां पर यही चीज, you find again that hydrogen is formed in the reaction, however such reaction are not possible with all metals. समझ गए कि यहां पर यह चीज सभी metal के साथ नहीं होता है, इसीलिए ये क्या है, एक प्रकार का रेयर रिएक्शन है, ठीक है। अब यहां पर आगे हम बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या है, यहां पर है topic 2.1.3, how do metal carbonates and metal hydrogen carbonates react with acid. यहां पर metal carbonate और metal hydrogen carbonate की हम बात कर रहे हैं कि वो किस प्रकार से रिएक्ट करते हैं एसिड के साथ। लेकिन उसके पहले अगर हम लोग यहां पर बात करें तो यहां पर उसी से जुड़ा हुआ ये जो रिएक्शन बताया, इसी से जुड़ा हुआ यहां पर क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन कहता है, write the names of the product formed when zinc react with NaOH. Also write the balanced chemical equation for the reaction involved. Write a test to confirm the presence of gas evolved during this reaction. तो यहां पर यही हुआ, जिंक प्लस NaOH, यहां पर क्या बना, सोडियम जिंकेट बना, Na2ZnO2 plus H2। यही रिएक्शन बोल लिखने के लिए बोल रहा है भाई, ध्यान रखना है कि जिंक NaOH के साथ रिएक्ट कर रहा है, यही रिएक्शन लिखना है, समझ गए। और यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर यह टॉपिक पढ़ रहे थे, तो यहां पर फिर से क्या आया, फिर से आया एक्टिविटी। आपको बार बार यहां पर क्या करना है, रिएक्शन करवा करके समझना है। रिएक्शन करवाओ, एक्सपेरिमेंट करो, देखो, उसके बाद समझो कि क्या हो रहा है। यहां पर क्या बोलता है, एसिड के साथ हम रिएक्ट कराएंगे metal carbonate और metal hydrogen carbonate. Metal, अ, carbonate मतलब जैसे यहां पर आपका क्या है, यहां पर जैसे आपको Na2 sodium, अ, sodium carbonate यहां पर बोलता है sodium hydrogen carbonate. ये ध्यान रखिएगा, ये रिएक्शन दोनों भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि यही रिएक्शन पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, जैसे ऊपर वाला पूछता है वैसे ये रिएक्शन भी पूछता है। तो यहां पर आइए एक्टिविटी को जरा सा हम देखते हैं। एक्टिविटी को मैं जरा सा दिखा भी दे रहा हूं और यहां पर इधर लिखा हुआ भी है, ठीक है। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो क्या कहता है, कहता है कि आप दो टेस्ट ट्यूब लीजिए, दो टेस्ट ट्यूब आपको लेना है, एक का नाम ए रख दीजिए, दूसरे का नाम बी रख दीजिए, ठीक है। आप क्या करेंगे, आधा ग्राम 0.5 ग्राम sodium carbonate यानी कि Na2CO3 आप ए टेस्ट ट्यूब में लेंगे, पहला टेस्ट ट्यूब में लेंगे, और 0.5 ग्राम sodium hydrogen carbonate आप NaHCO3 दूसरे टेस्ट ट्यूब में लेंगे, टेस्ट ट्यूब बी में लेंगे, ठीक है। अब क्या करना है, आपको 2 ml dilute HCl डालना है दोनों टेस्ट ट्यूब में, दोनों टेस्ट ट्यूब में आप डाइल्यूट HCl डालेंगे। आप क्या ऑब्जर्व करते हैं, पास द गैस, यहां पर क्या ऑब्जर्व करेंगे, वही चीज क्या होगा, यहां पर आपको गैस रिलीज होगा। लेकिन कौन सा गैस रिलीज होगा भाई, गैस कौन सा होगा हम अभी बात करेंगे, ठीक है। कहता है कि pass the gas produced in each case through lime water calcium hydroxide solution as shown in figure 2.2 and record your observation. यहां पर जो गैस निकले वो गैस आपको कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन से पास कराना है और जो ऑब्जर्वेशन हो उसको यहां पर नोट करना है।
यहां पर यह ध्यान रखिए कि यहां पर गैस कौन सा रिलीज होगा, CO2 gas release होगा। ऊपर कौन सा गैस हो रहा था, यहां पर ऊपर H2 gas release हो रहा था, यहां पर CO2 gas release होगा। और यहां पर जो टेस्ट है कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन से इस गैस को पास करा रहे हैं, इस टेस्ट को हम लोग क्या कहते हैं, इस टेस्ट को हम लोग कहते हैं lime water test for CO2, lime water test. तो यहां पर ध्यान रखिए कि यह कौन सा टेस्ट है, लाइम वाटर टेस्ट है। उसमें हम क्या करते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के सॉल्यूशन से हम लोग CO2 gas को पास कराते हैं, उससे हमें कंफर्म होता है कि CO2 gas है या नहीं है। कैसे कंफर्म होता है, आइए देखते हैं। तो सबसे पहले हमने क्या किया, पहला टेस्ट ट्यूब में हमने लिया sodium carbonate, ठीक है, Na2CO3। दूसरे टेस्ट ट्यूब में क्या लिया हमने, sodium hydrogen carbonate. दोनों का नाम और फुला फॉर्मूला, पूरा रिएक्शन रट जाइए, एकदम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद हमने यहां पर HCl डाला, दोनों में दो दो ml HCl डाला। अब यहां पर जब रिएक्शन होगा तो क्या बनेगा, NaCl बनेगा। NaCl क्या है, एक प्रकार का साल्ट है, ठीक है, साल्ट है। अब यहां पर साल्ट के साथ H2O यानी कि वाटर बनेगा और साथ में CO2 gas release होगा। क्या होगा, CO2 gas release होगा। ये रिएक्शन हो गया। अब हमें टेस्ट करना है कि भाई CO2 release हो रहा है या नहीं हो रहा है, यह हमें कैसे पता है? उसके लिए है लाइम वाटर टेस्ट, जो यहां पर हम लोगों ने नली निकालकर sodium hydroxide सॉल्यूशन से पास कराया, ठीक है। तो यहां पर कहता है कि on passing the carbon dioxide gas evolve through the lime water, जब हम इस CO2 gas को लाइम वाटर के थ्रू पास कराते हैं तो क्या होता है, CaOH का होल टू sodium hydroxide है, ठीक है, अरे सॉरी CaOH का होल टू कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है। अब इससे जब हम CO2 पास कराते हैं ना, तो CaCO3 बन, CaCO3 बन जाता है, कैल्शियम कार्बोनेट बन जाता है, जो कि व्हाइट प्रेसिपिटेट है, मतलब एक प्रकार का व्हाइट सॉलिड सब्सटेंस होता है जो कि नीचे जाकर बैठ जाता है, ठीक है। अब इसके साथ ही H2O यहां पर आपका वाटर रिलीज होता है, वाटर बन जाता है। तो ये आपको क्या होगा, जब प्रेसिपिटेट बन जाएगा तो आपको क्या पता चला कि भाई CaCO3 बन गया है। CaCO3 कैसे बना? क्योंकि यहां पर CO2 gas था। CO2 gas अगर नहीं होगा तो CaCO3 नहीं बनेगा, प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन नहीं होगा, और यही प्रेसिपिटेट फॉर्मेशन हमें बताता है कि CO2 gas यहां पर प्रेजेंट है। लेकिन यहां पर एक और कंडीशन है। कंडीशन यहां पर यह है कि देखिए CO2 gas जब हम पास कराते हैं लाइम वाटर से तो CaCO3 बनता है, यानी कि कैल्शियम कार्बोनेट बनता है। लेकिन, लेकिन अगर ये गैस ज्यादा देर तक हम पास करा दें, ज्यादा देर तक पास करा दें, मतलब कि एक्सेस CO2 अगर हम प्रोवाइड कर दें ना, तो ये CO, CaCO3, H2O और CO2 के साथ मिलकर यहां पर CaHCO3 का होल टू, होल टू बना देता है, ठीक है।
तो यहां पर क्या होगा, ये जो व्हाइट प्रेसिपिटेट है ये एक प्रकार से खत्म हो जाएगा, व्हाइट प्रेसिपिटेट फिर आपको नहीं मिलेगा। तो ये पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आपका क्वेश्चन से पूछता है, इसको भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहां पर अगर हम लोग बात करें तो यहां पर क्या कहता है, कहता है कि all metal carbonates and hydrogen carbonates react with acid to give a corresponding salt, carbon dioxide and water. यानी कि क्या होगा, ध्यान रखिए, metal carbonate यानी CO3 जिसमें है और metal hydrogen carbonate यानी कि HCO3 जिसमें है, वो जब एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनता है, सॉल्ट बनता है, कार्बन डाइऑक्साइड बनता है और वाटर बनता है। ये तीन चीजें बनती हैं, समझ गए, क्लियर है। लेकिन यहां पर आप एक बार एक तरीके से ध्यान दीजिए कि यहां पर हमने एसिड के साथ रिएक्शन करा दिया, लेकिन हम बेस की बात नहीं कर रहे हैं, बेस का रिएक्शन हम लोग नहीं करा रहे हैं। क्यों बेस का रिएक्शन नहीं करा रहे हैं? इसका कारण यह है कि जो metal carbonate होता है और जो metal hydrogen carbonate होता है, इसका नेचर होता है बेसिक। कैसा नेचर होता है? बेसिक नेचर होता है। तो भाई बेस है, ये कैसा है? बेस है, ये भी बेस है, metal carbonate भी बेस है, metal hydrogen carbonate भी बेसिक नेचर है। तो भाई बेस का बेस के साथ रिएक्शन हो सकता है क्या? नहीं हो सकता है। इसीलिए यहां पर क्या होगा, इसका बेस के साथ रिएक्शन नहीं होगा, हम सिर्फ और सिर्फ एसिड के साथ रिएक्शन यहां पर पढ़ रहे हैं। समझ गए कि भाई metal carbonate और metal hydrogen carbonate सिर्फ और सिर्फ एसिड के साथ रिएक्ट करेगा, बेस के साथ नहीं करेगा, इसीलिए हम एसिड का रिएक्शन यहां पर पढ़ रहे हैं। और यहां पर जो भी रिएक्शन दिया गया है एकदम रट जाइए, याद कर लीजिए, वो एकदम सीधे क्वेश्चन आता है, ठीक है। अब आइए इस टॉपिक से जो क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में उसकी बात करते हैं। बहुत क्वेश्चन है और ये बहुत फेवरेट टॉपिक है क्वेश्चन पूछने के लिए। यहां पर कहता है कि भाई देखो, हम दो एम एल अगर डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड ऐड करते हैं एक ग्राम sodium carbonate और इसको ड्राई टेस्ट ट्यूब, क्लीन और ड्राई टेस्ट ट्यूब में लेते हैं तो क्या रिएक्शन बनेगा? तो sodium carbonate Na2CO3 हो गया, Na2CO3 हो गया, और साथ में हम लोग HCl ले रहे हैं तो यहां पर क्या बन गया, NaCl बन गया, और इसके साथ ही यहां पर क्या बन गया, H2O बन गया और CO2 बन गया। तो इस प्रकार से आपका रिएक्शन होगा, वही रिएक्शन है जो कि यहां पर हमने लिख कर रखा हुआ है, यही रिएक्शन है। इसी को दूसरे प्रकार से दूसरा क्वेश्चन पूछता है, when you add sodium hydrogen carbonate यानी कि NaHCO3, ये जब आप ऐड करते हैं एसिटिक एसिड से प्लस में CH3COOH के साथ जब ऐड करते हैं टेस्ट ट्यूब में, तो गैस निकलता है इमीडिएटली, जिसमें कि ब्रिस्क एफरवेसेंस मिलता है, मतलब कि हल्का हल्का छोटा छोटा बुलबुले निकलते हैं। तो यहां पर कहता है कि नेम this gas, gas कौन सा है, CO2 gas है, describe the method of testing this gas, इस गैस के प्रेजेंस का टेस्ट करने का मेथड बताइए, तो लाइम वाटर टेस्ट है। क्लियर है? तो ये भी आपका हो गया। इसके बाद यहां पर आगे अगला क्वेश्चन देखें तो अगला क्वेश्चन कहता है कि a gas is liberated immediately with a brisk effervescence when you add acetic acid to sodium hydrogen carbonate NaHCO3 plus में CH3COOH है, और इसमें यहां पर कहता है कि name the gas and describe the test that confirms the identity of gas. ये देखिए 2015 में यही क्वेश्चन पूछा था, 2017 में भी इसी प्रकार से थोड़ा सा वर्ड चेंज करके पूछ दिया। तो गैस आपका CO2 हो गया, टेस्ट आपका लाइम वाटर टेस्ट हो गया। इसके बाद अगला क्वेश्चन यहां पर देखते हैं तो अगला क्वेश्चन कहता है कि list two observations which you make when you add a pinch of sodium hydrogen carbonate NaHCO3 to acetic acid CH3COOH in a test tube, write chemical equation. Chemical equation लिखना है तो उसी प्रकार से केमिकल इक्वेशन लिखिएगा, ठीक है। तो यहां पर अगर हम देखें तो सब वही क्वेश्चन है, उसी को थोड़ा मोड़ा वर्ड चेंज करके, फॉर्मूला चेंज करके आपसे पूछ दे रहा है, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि what is observed when a pinch of sodium hydrogen carbonate, यानी कि NaHCO3 हम लोग ले रहे हैं और साथ में हम लोग क्या कर रहे हैं, एसिडिक एसिड CH3COOH है, ठीक है, is added to 2 ml of acetic acid taken in test tube, write chemical equation. Chemical equation लिखना है। यही क्वेश्चन आपको पिछले बार भी था, 2017 में शायद पूछा था, और ये देखिए 2019 में आपको पूछ दिया है, यही क्वेश्चन है। तो यहां पर क्या बन जाएगा, यहां पर सबसे पहले आपको क्या पता है कि क्या बनता है, फॉर्मूला आपने देखा है, तो सबसे पहले आपको नहीं आता है, सिंपली लोड नहीं लेना है। यहां पर आपको क्या करना है, CO2 लिखना है, प्लस में H2O लिखना है, और जो बच जाए उसको प्लस करके लिख देना है। क्या आपका बच गया, यहां पर CO2 बच गया, जैसे, अ, CO2 यहां से चला गया, यहां से H चला गया, तो CH3COONa, ये आपका हो गया रिएक्शन। इस प्रकार से आप रिएक्शन सॉल्व कर सकते हैं, बना सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर ये सारे क्वेश्चन थे जो कि काफी इंपॉर्टेंट थे। इसके अलावा और भी क्वेश्चन है, क्वेश्चन खत्म नहीं हुए हैं। मैंने कहा ना कि बहुत इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। जैसे यहां पर ये क्वेश्चन, ये भी बहुत फेवरेट क्वेश्चन है, 2016 में पूछा है और आगे भी पूछने के चांसेस है। जैसे कहता है कि what is observed when carbon dioxide gas is passed through lime water for a short duration for a long duration. जब हम शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए carbon dioxide lime through, lime water के थ्रू पास कराते हैं तो क्या बनता है, तो भाई CaCO3 बनता है, ठीक है। लेकिन अगर हम लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए पास कराते हैं तो क्या बनता है, CaHCO3 का होल टू बनता है। ये दो चीज बनते हैं, शॉर्ट ड्यूरेशन में ये बनेगा, लॉन्ग ड्यूरेशन में ये बनेगा। केमिकल इक्वेशन लिखना है तो केमिकल इक्वेशन ये वाला आप सीधे सीधे उठाकर लिख सकते हैं। ये एक इक्वेशन याद कर लीजिए दोनों। पहला तो यहां पर आपको शॉर्ट ड्यूरेशन का और दूसरा रिएक्शन यहां पर लॉन्ग ड्यूरेशन का, दोनों रिएक्शन याद कर लीजिए, आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा, बहुत ही काम का होगा। अब यहां पर आगे हमारे सामने टॉपिक क्या है, टॉपिक नंबर है one point two 2.1.4 ये टॉपिक कहता है कि how do acids and bases react with each other. मतलब जो एसिड है और बेस है इनका जब आपस में रिएक्शन कराया जाता है तो हमें क्या रिजल्ट मिलता है, कैसे ये रिएक्ट करते हैं। तो फिर से क्या करना है, हमें एक्सपेरिमेंट करना है। एक्टिविटी दिया गया है 2.6। तो यहां पर कहता है कि take about 2 ml of dilute NaOH। क्या करना है, 2 ml आपको डाइल्यूट NaOH का सॉल्यूशन लेना है टेस्ट ट्यूब में और उसमें 2 ड्रॉप डाल देने हैं फिनोफ्थलीन के। यानी आपने NaOH लिया दो, दो ml, उसमें आपने फिनोफ्थलीन डाला। NaOH क्या है, बेस है, तो कलर हमें कैसा दिखेगा, कलर दिखेगा हमें पिंक, पिंक कलर हमें देखने को मिलेगा, ठीक है। कहता है कि add dilute HCl solution to the above solution drop by drop. इसमें आप क्या डालेंगे, HCl solution डालेंगे, डाइल्यूट HCl डालेंगे ड्रॉप बाय ड्रॉप करके। क्या आपको किसी प्रकार का कलर चेंज दिखता है रिएक्शन में? यानी जो ये सॉल्यूशन आप टेस्ट ट्यूब में ले रहे हैं जिसमें NaOH था, उसमें जब आप HCl डाले तो कोई कलर चेंज आपको मिल रहा है? तो आंसर होगा हां। तो यहां पर यही चीज पूछता है कि why did the color of phenolphthalein change after the addition of acid? आखिर हमने जब फिनोफ्थलीन डाला था तो पिंक कलर था, एसिड डालने के बाद ये पिंक कलर एक प्रकार से गायब क्यों हो गया, खत्म क्यों हो गया, ये आपसे सवाल पूछ रहा है। फिर कहता है कि फिर से आप NaOH का थोड़ा सा ड्रॉप डालिए, थोड़ा सा लिक्विड सॉल्यूशन डालिए, तो क्या पिंक कलर फिर से वापस आ जाता है? ये आपको टेस्ट करना है और पूछता है कि why do you think this had this has happened, यानी कि ये क्यों हो रहा है, ये आपसे पूछा जा रहा है। क्या हुआ, सबसे पहले NaOH लिया, फिनोफ्थलीन डाला तो पिंक मिला, लेकिन उसमें हमने HCl डाल दिया तो पिंक कलर गायब हो गया। लेकिन फिर से हमने क्या किया, NaOH डाल दिया थोड़ा सा बूंद ड्रॉप बाय ड्रॉप करके, तो फिर से हमें पिंक कलर दिखने लगा। तो ऐसा क्यों हुआ, ये आपको एक्सप्लेन करना है और ये आपको समझना भी है। अब यहां पर आगे क्या कहता है, कहता है कि in the above activity we have observed that the effect of a base is nullified by an acid and vice versa. The reaction takes place is written as. मतलब क्या कहता है, कहता है कि देखिए हमने जब NaOH लिया था तो NaOH में जब हमने HCl डाला तो HCl और NaOH आपस में रिएक्ट कर गए और दोनों ने एक दूसरे के इफेक्ट को कैंसल आउट कर दिया, एक दूसरे के प्रभाव को कैंसिल कर दिया। कैसे कैंसिल किया भाई, ये दोनों आपस में रिएक्ट कर गए और क्या बना दिया, NaCl बना दिया, जो कि एक प्रकार का साल्ट है। समझ गए, साल्ट बना दिया। इसी वजह से यहां पर हमको जो पिंक कलर मिल रहा था वो गायब हो गया। फिर हमने जब दोबारा इसमें बेस डाला ज्यादा मात्रा में, तो इसके अलावा बेस की क्वांटिटी ज्यादा हो गई, तो नेचर क्या हो गया, बेसिक हो गया। तो यहां पर यह रिएक्शन भी ध्यान रखिएगा, NaOH plus HCl, NaCl plus H2O, यानी सिंपली आप समझिए कि यहां पर क्या हो रहा है, बेस और एसिड का रिएक्शन हो रहा है। तो कहता है कि the reaction between an acid and a base to give a salt and water is known as neutralization reaction. तो भाई सबसे इंपॉर्टेंट चीज neutralization reaction क्या होता है, Neutralization reaction एक प्रकार से सिंपली आपका रिएक्शन होता है एसिड और बेस के बीच में रिएक्शन। जब एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करते हैं तो सॉल्ट और वाटर का निर्माण करते हैं, और ये जो रिएक्शन होता है बेस और एसिड का, इसमें बेस और एसिड एक दूसरे के प्रभाव को न्यूट्रलाइज कर देते हैं, इसीलिए इसको हम लोग neutralization reaction कहते हैं। और neutralization reaction का फॉर्मूला सिंपल सा चीज है, base plus acid equal to salt, salt plus water. ये क्या है? Neutralization reaction. मतलब कि यहां पर जो आपके बेस हैं और एसिड है उनका रिएक्शन होगा तो क्या बनेगा? सॉल्ट बनेगा और साथ में वाटर बनेगा। ठीक है, अब इसके बाद यहां पर आगे बढ़ते हैं तो आगे अब हम यहां पर बात करने वाले हैं reaction of metallic oxide with acid. Topic number है 2.1.5, यानी कि reaction of metallic sorry metallic oxides with acid. यहां पर फिर से आपको वही करना है, क्या करना है? पहले इस्तेमाल करो फिर विश्वास करो। मतलब पहले रिएक्शन करो, पहले एक्टिविटी करो, पहले एक्सपेरिमेंट करो, उसके बाद समझो कि भाई यहां पर हो क्या रहा है। ठीक है, तो यहां पर फिर से एक्टिविटी है, आइए देखते हैं क्या एक्टिविटी कह रहा है। कह रहा है कि take a small amount of copper oxide in a beaker and add dilute hydrochloric acid slowly while stirring. आपको कॉपर ऑक्साइड लेना है, यानी कि CuO लेना है एक बीकर में, इसमें आपको हाइड्रोक्लोरिक एसिड डालना है प्लस HCl डालना है, और आपको यह चेक करना है कि यहां पर आपको एक प्रकार से क्या हो रहा है। कह रहा है कि note the colour of the solution, what has happened to the copper oxide. यानी कि कलर सॉल्यूशन का आप टेस्ट करिए कि भाई कलर में क्या चेंज हुआ, साथ में कॉपर ऑक्साइड के साथ क्या हुआ। तो यहां पर कहता है कि you will notice that the colour of the solution becomes blue green and copper oxide dissolves. कहता है कि जो सॉल्यूशन है उसका कलर कैसा हो जाएगा, ब्लू ग्रीन हो जाएगा, और कॉपर ऑक्साइड क्या हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा। क्यों भाई? कहता है कि the blue green colour of the solution is due to formation of copper two chloride. Blue green colour क्यों हो जाएगा? क्योंकि यहां पर कॉपर टू क्लोराइड बन जाएगा। ठीक है, in the reaction the general reaction between a metal oxide and an acid can be written as. यहां पर कहता है कि देखिए metal oxide और एसिड का जब रिएक्शन होगा तो सॉल्ट बनेगा और वाटर बनेगा। क्या बनेगा? सॉल्ट बनेगा और वाटर बनेगा। और यहां पर ये जो रिएक्शन है इसको कंप्लीट कर देता हूं, CuCl2 plus यहां पर क्या हो गया, Cl चला गया, CO चला गया, तो आपको H2O साथ में। ये रिएक्शन आपको कंप्लीट होगा यहां से, और ये रिएक्शन भी आपको इंपॉर्टेंट है, ये रिएक्शन भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अब यहां पर आपको क्या आपको समझ में आया कि मेटालिक ऑक्साइड का जब रिएक्शन एसिड के साथ होगा तो क्या बनेगा, सॉल्ट बनेगा और साथ में वाटर बनेगा। क्लियर है फॉर्मूला? अब यहां पर एक चीज आप समझ रहे हैं कि metal oxide है, एसिड के साथ रिएक्ट कर रहा है, क्या बन रहा है? सॉल्ट बन रहा है और वाटर बन रहा है। तो यहां पर आप एक प्रकार से यह चीज समझ सकते हैं कि यहां पर क्या हो रहा है। नहीं समझ में आया? बताता हूं। देखिए यहां पर लिखा हुआ है, कहता है कि now write and balance the equation for the above reaction. वो तो मैंने आपको दिखा दिया, ठीक है। Since metallic oxides react with acid to give salt and water, similar to the reaction of a base and, and, uh, uh, base with an acid, metallic oxide are said to be basic oxide. क्या कह रहा है? कह रहा है कि देखिए जो हमने रिएक्शन देखा वहां पर क्या हुआ कि जब एसिड के साथ मेटालिक ऑक्साइड का रिएक्शन हुआ तो हमें सॉल्ट मिला और साथ में वाटर मिला। और यही रिएक्शन हमने ऊपर पढ़ा था, कौन सा रिएक्शन? Neutralization reaction, जहां पर एसिड और बेस का रिएक्शन होता है तो हमें सॉल्ट मिलता है और वाटर मिलता है। यहां पर भी वही चीज हुआ। तो हम क्या कर रहे हैं? एसिड के साथ रिएक्ट कर रहे हैं, तो भाई हम कह सकते हैं कि मेटालिक ऑक्साइड क्या है? एक प्रकार का बेस है या फिर बेसिक इन नेचर है। तो यहां पर इसके साथ एक और चीज आप ध्यान दे रहे हैं, क्या ध्यान दे रहे हैं कि यहां पर आपको मेटालिक ऑक्साइड का रिएक्शन सिर्फ और सिर्फ आपको एसिड के साथ पढ़ाया जा रहा है, बेस के साथ नहीं पढ़ाया जा रहा है। क्यों नहीं पढ़ाया जा रहा है? क्योंकि मेटालिक ऑक्साइड खुद से बेस है, तो ये बेस के साथ कैसे रिएक्शन करेगा? इस वजह से आपको मेटालिक ऑक्साइड का रिएक्शन सिर्फ और सिर्फ एसिड के साथ पढ़ना है। मतलब क्या हो गया, मेटालिक ऑक्साइड जब एसिड के, एसिड के साथ रिएक्ट करेगा क्या बनाएगा? सॉल्ट बनाएगा और साथ में वाटर बनाएगा। ठीक है, ये चीज समझ गए। अब इसके बाद अगले कदम पर बढ़ें तो यहां पर अब हम क्या देखेंगे, reaction of a non metallic oxide with base. यहां पर क्या है, नॉन मेटालिक ऑक्साइड है बेस के साथ। कहता कि you saw the reaction between carbon dioxide and calcium hydroxide. ऊपर हमने रिएक्शन लाइम वाटर टेस्ट में रिएक्शन देखा था, क्या देखा था, CaOH का होल टू और प्लस में CO2 का हम रिएक्शन करा रहे थे। तो वहां पर हमने क्या देखा कि जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है जो क्या है, ये है बेस, और CO2 क्या है, नॉन मेटालिक ऑक्साइड है। ठीक है, कहता है कि which is a base react with carbon dioxide to produce a salt and water. यहां पर बेस CO2 के साथ रिएक्ट कर रहा है, क्या बना रहा है, यहां पर बना रहा है सॉल्ट CaCO3 plus क्या बना रहा है, यहां पर H2O बना रहा है। तो ये आपका रिएक्शन हो गया। इस रिएक्शन में आप क्या देख रहे हैं कि यहां पर आपका सॉल्ट बन रहा है और वाटर बन रहा है। CO2 क्या है, ये CO2 एक प्रकार का नॉन मेटालिक ऑक्साइड है। CaOH का होल टू क्या है, ये एक बेस है। तो ऊपर जो हमने रिएक्शन देखा बिल्कुल उल्टा यहां पर देख रहे हैं कि नॉन मेटालिक ऑक्साइड क्या है, ये एक प्रकार से एसिड के जैसा बिहेव कर रहा है, समझ गए, एसिडिक नेचर है इसका, और ये सिर्फ और सिर्फ बेस के साथ रिएक्ट कर रहा है, एसिड के साथ रिएक्ट नहीं कर रहा है। तो यहां पर हम क्या समझ रहे हैं कि नॉन मेटालिक ऑक्साइड का नेचर कैसा होता है, एसिडिक होता है। तो यहां पर यही कहता है कि since this is similar to the reaction between a base and an acid, we can conclude that non metallic oxide are acidic in nature. तो यहां पर क्या दो पॉइंट समझे, पहला मेटालिक ऑक्साइड क्या होगा, मेटालिक ऑक्साइड आपका होगा नेचर इसका कैसा, बेसिक नेचर होगा। और वहीं अगर आपका नॉन मेटालिक ऑक्साइड है तो यहां पर आपका इसका नेचर कैसा होगा, एसिडिक नेचर होगा, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिए, metallic oxide basic nature, non metallic oxide acidic nature, ये मेन पॉइंट यहां से निकल कर आता है, ठीक है। और ये जो रिएक्शन वगैरह है ना, ये रिएक्शन भी ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अब यहां पर आ जाते हैं हम लोग क्वेश्चन वगैरह पर जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। तो यहां पर क्वेश्चन में एक क्वेश्चन है जो कि यहां से आया है, कहता है कि with the help of an example what happens when a base react with non metallic oxide, what do you infer about the nature of non metallic oxide. कहता है कि जब एक बेस नॉन मेटालिक ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करेगा तो क्या होगा। तो भाई नॉन मेटालिक ऑक्साइड के साथ रिएक्ट करेगा तो रिएक्शन नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जो नॉन मेटालिक ऑक्साइड है, ओ sorry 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 non metallic oxide बोल रहा है, एसिडिक नेचर में है, तो क्या बनेगा, यहां पर सॉल्ट बनेगा और साथ में वाटर बनेगा, ठीक है। और यहां पर ये नॉन मेटालिक ऑक्साइड का, नॉन metal oxide का नेचर कैसा होगा, ये नेचर होगा एसिडिक। कैसा होगा, एसिडिक नेचर होगा। तो ये 2017 का क्वेश्चन है, ठीक है। ये आप आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या है, एनसीईआरटी के इन टेक्स्ट क्वेश्चन है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट होते हैं, इनको भी जरा सा देख लेते हैं। तो यहां पर पहला क्वेश्चन पूछता है, why should curd and sour substances not kept in a brass and copper vessels. कहता है कि जो कर्ड या फिर दूसरे सावर सब्सटेंस होते हैं, जैसे लेमन जूस हो गया, विनेगर हो गया, इनको कॉपर या फिर ब्रास के बर्तनों में हम क्यों नहीं रखते हैं? क्योंकि कॉपर और ब्रास क्या है, एक प्रकार के metal हैं, और ये क्या है, एसिड है। कर्ड क्या है, एक प्रकार का एसिडिक नेचर है, और दूसरे जो सॉर सब्सटेंस है वो भी एसिडिक नेचर है। एसिड और metal आपस में रिएक्ट कर जाएंगे, एसिड और metal रिएक्ट कर जाएंगे और क्या बना देंगे, सॉल्ट बना देंगे, वाटर बना देंगे, इस वजह से। अब यहां पर अगला क्वेश्चन पूछता है, which gas is usually liberated when an acid react with a metal. जब एक एसिड metal के साथ रिएक्ट करता है तो कौन सा गैस यहां पर रिलीज होता है, इलस्ट्रेट विथ एन एग्जांपल। तो भैया H2 gas release होता है, ठीक है। How will you test for the presence of this gas, तो पॉप साउंड टेस्ट आप कह सकते हैं या फिर बर्निंग ऑफ हाइड्रोजन टेस्ट लिख सकते हैं। अब यहां पर अगला कहता है क्वेश्चन है, ये थोड़ा ट्रिक क्वेश्चन है, समझ गए।
कि metal compound A reacts with dilute hydrochloric acid. Dilute hydrochloric acid मतलब यहां पर HCl के साथ रिएक्शन हो रहा है टू प्रोड्यूस एफरवेसेंस, यानी कि वहां पर बुलबुले एक प्रकार से निकल रहे हैं metal से, ठीक है। The gas evolved extinguishes a burning candle, यानी कि जो चीज बन रहा है वो है CO2, क्योंकि CO2 को हम लोग आग बुझाने में इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। Write a balanced chemical equation for the reaction if one of the compound formed is calcium chloride. अगर एक कंपाउंड हमारा यहां पर क्या है, कैल्शियम क्लोराइड है, यानी यहां पर C A C O, sorry, C L two और साथ में यहां पर यह हमको दिया है कि यह है, और साथ में यहां पर क्या हम कौन सा metal है जो कि ऐसा बना रहा है। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो ये metal है CaCO3। CaCO3 जब HCl के साथ रिएक्ट करेगा तो यहां पर CaCl2 बनाएगा, CO2 बनाएगा और साथ में यहां पर H2O बनेगा। इस प्रकार से आपका ये रिएक्शन होगा, ये भी ध्यान रख लीजिएगा, ये क्वेश्चन भी आप रिवाइज कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं तो आगे हमारे सामने टॉपिक क्या है, टॉपिक यहां पर है कि what do all acids and bases have in common, यानी कि सभी एसिड और सभी bases में कौन सी बात ऐसी है जो कि कॉमन होती है, ठीक है। तो आइए जरा सा पढ़ते हैं। तो यहां पर कहता है कि in section 2.1 we have seen that all acids have similar chemical properties. What lead to this similarity in properties? कहता है कि हमने 2.1 जब टॉपिक पढ़ा वहां पर हमने देखा कि सभी मेटल्स का, सॉरी, सभी एसिड का, सभी bases का एक जैसा नेचर होता है। 2.1 यानी कि जो शुरुआत में हम टॉपिक पढ़ रहे थे उसमें जहां पर हमने टेस्ट वगैरह किए थे, जो, अ, किए थे कि मतलब, अ, इंडिकेटर का यूज करके टेस्ट किया था, उसकी बात हो रही है। वहां पर हमने देखा कि सभी एसिड का एक जैसा नेचर होता है, सभी बेस का एक जैसा नेचर होता है। तो ऐसी क्या बात है कि सभी एसिड का एक जैसा नेचर होता है, सभी बेस का एक जैसा नेचर होता है, यह हमें समझना है। कहता है कि we saw in activity 2.3 that all acids generate hydrogen gas on reacting with metals. हमने 2.3 टॉपिक में यानी metal के साथ एसिड का रिएक्शन जब करा रहे थे तब देखा कि जितने भी एसिड हैं जब metal के साथ रिएक्ट करते हैं तो हाइड्रोजन गैस रिलीज करते हैं। So hydrogen seems to be common to all acid. मतलब क्या समझ में आया कि हाइड्रोजन सभी एसिड में कॉमन होता है। होता है जी हां होता है। हमने शुरू में डेफिनेशन में ही बात किया था कि जो जितने भी एसिड होते हैं वो H plus ion release करते हैं। H plus ion कब रिलीज करेंगे? जब उनके पास हाइड्रोजन होगा तभी वो H plus ion release करेंगे, ठीक है। Let us perform an activity to investigate whether all compounds containing hydrogen are acidic. अब यहां पर हमसे पूछता है कि भाई देखो चलो क्या करते हैं, एक एक्टिविटी करते हैं और एक्टिविटी से हम ये पता करते हैं कि क्या जितने भी कंपाउंड हैं दुनिया में जिनमें कि हाइड्रोजन होता है क्या सभी एसिड होते हैं या फिर कुछ खास चीजें भी होती हैं उसमें। ये चीज अब हम यहां पर पढ़ने वाले हैं, टेस्ट करने वाले हैं।
अब यहां पर अगर हम लोग आगे बढ़ें तो ये चीज आपको एक्टिविटी 2.8 में यही टेस्ट करना है कि क्या जितने भी कंपाउंड हैं जिनमें कि हाइड्रोजन होता है, क्या सारे एसिड होते हैं या फिर उसमें से कुछ खास होते हैं। तो यहां पर क्या कहता है, कहता है कि आपको तीन सॉल्यूशन लेने हैं, चार सॉल्यूशन। पहला ग्लूकोज का सॉल्यूशन लेना है, दूसरा अल्कोहल का सॉल्यूशन लेना है, हाइड्रोक्लोरिक का एसिड का सॉल्यूशन लेना है, सल्फ्यूरिक एसिड का सॉल्यूशन लेना है। अब चारों में बता दूं कि चारों में हाइड्रोजन है। Hydrochloric acid HCl, sulphuric acid H2SO4 hydrogen है, glucose C6H12O6 hydrogen है, अल्कोहल में भी हाइड्रोजन होता ही है, अल्कोहल का पूरा एक सीरीज होता है, ग्रुप होता है, ठीक है, वो तो आप चैप्टर 4 में अच्छे से समझिएगा। मतलब क्या है, सिंपली बात है कि सभी में हाइड्रोजन है। अब हम क्या करने वाले हैं, अब यहां पर ये सेटअप बनाने वाले हैं, चारों के साथ हम ये सेटअप बनाएंगे। यहां पर दो कांटी हम लेंगे, लेंगे, कांटी को इलेक्ट्रिसिटी के साथ कनेक्ट कर देंगे और यहां बल्ब लगा देंगे टेस्ट करने के लिए कि इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है या फिर नहीं हो रही है। अब यहां पर डाइल्यूट HCl solution डाला, इसके बाद हम लोग बारी-बारी से चारों में ये टेस्ट सेटअप टेस्ट करेंगे, ठीक है। अब कहता है कि यहां पर repeat with dilute sulphuric acid, उसके साथ टेस्ट कीजिए, फिर आप ग्लूकोज और अल्कोहल के साथ टेस्ट कीजिए और आप ये ऑब्जर्व कीजिए कि चारों कंडीशन में क्या होता है, क्या ये बल्ब जलता है या फिर नहीं जलता है। मतलब सिंपली आपको टेस्ट करना है कि यहां पर चारों में इलेक्ट्रिसिटी पास हो रही है या फिर नहीं हो रही है, ये आपको एक्सपेरिमेंट करना है चारों में, ठीक है। अब यहां पर एक्सपेरिमेंट तो हम कर नहीं रहे हैं, तो यहां पर हम क्या कर रहे हैं, इसको थ्योरी के रूप में पढ़कर समझ रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे देखते हैं, यहां पर आगे कहता है कि the bulb will start glowing in the case of acids as shown in figure 2.3। मतलब ऊपर जो फिगर था उसमें दिखाया गया था कि जब हम एसिड के साथ टेस्ट करेंगे H2SO4 के साथ या फिर HCl के साथ, तब जो बल्ब है ना वो ग्लो करने लगेगा, जलने लगेगा, मतलब इलेक्ट्रिसिटी पास होगी। लेकिन आप जब ग्लूकोज और अल्कोहल सॉल्यूशन के साथ टेस्ट करेंगे तो आपको पता चलेगा इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं हो रही है और वहां पर बल्ब हमारा नहीं जल रहा है। तो भाई ऐसा क्या खास बात है इन acids में कि यहां पर ये इलेक्ट्रिसिटी पास हो रहा है, या फिर ग्लूकोज और अल्कोहल में ऐसी क्या कमी है कि वहां पर इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं हो रहा है, ठीक है। अब यहां पर बल्ब जलने का मतलब क्या है, इलेक्ट्रिसिटी पास होने का क्या मतलब है, मतलब कि इलेक्ट्रिक करंट फ्लो हो रहा है, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो हो रहे हैं, चीजें फ्लो हो रही हैं, ठीक है। तो यहां पर कहता है कि यहां पर जो करंट फ्लो हो रहा है ना, ये करंट फ्लो कौन कर रहा है, ये आयंस फ्लो करा रहे हैं। यानी जो एसिडिक सॉल्यूशन है जिसमें एसिड है, यहां पर आयंस का फॉर्मेशन होता है। मतलब जो एसिड होते हैं वो क्या करते हैं, H प्लस आयन रिलीज करते हैं, और ये H प्लस आयन कटायन के रूप में रिलीज करते हैं और साथ में अनायन के रूप में Cl माइनस रिलीज करते हैं। मतलब जब हम लोग एसिड एसिड सॉल्यूशन के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी पास कराते हैं तो जैसे HCl है ना, ये टूट जाता है, H प्लस आयन रिलीज करता है और साथ में Cl माइनस आयन रिलीज करता है, मतलब H प्लस कटायन रिलीज करता है, Cl माइनस अनायन रिलीज करता है। इसी प्रकार से HNO3 जब हम यूज करते हैं तो H प्लस आयन रिलीज होता है, NO3 माइनस आयन रिलीज होता है। इसी प्रकार से जब एसिटिक एसिड में टेस्ट करते हैं तो CH3CO माइनस आयन रिलीज होता है और H प्लस आयन रिलीज होता है। तो मतलब क्या है? मतलब सिंपल सी चीज है कि जितने भी एसिड होते हैं उसमें H प्लस आयन रिलीज होता है, और जो भी कंपाउंड जिसमें हाइड्रोजन है अगर वो H प्लस आयन रिलीज करेगा तभी वो क्या होगा, एसिड होगा। अगर H प्लस आयन रिलीज नहीं कर रहा है तो वो आपका एसिडिक नहीं होगा, ठीक है। अब यहां पर आगे देखें तो यहां पर आपको यही H प्लस आयन की वजह से जो एसिड होते हैं उनका एसिडिक नेचर हमें देखने को मिलता है, यही बात यहां पर लिखा गया, ठीक है। अब यहां पर एक बात और कहता है कि भाई देखो एसिड, एसिड के साथ हमने कर लिया, अब यही टेस्ट आप कीजिए किस चीज के साथ, आप अल्कलाई के साथ कीजिए। अल्कलाई क्या होते हैं, एक प्रकार के bases होते हैं जो कि वाटर सॉल्युबल होते हैं, ठीक है। आप अल्कलाई के साथ कीजिए जैसे कि sodium chloride, sodium hydroxide, calcium hydroxide. आप इससे क्या कंक्लूड निकालते हैं, जब आप bases के साथ करेंगे तो क्या आपको मिलेगा, आपको पता यह चलेगा कि भाई जब आप bases के साथ यही टेस्ट करते हैं तो यहां पर यह भी आयन रिलीज करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेंगे bases भी। क्यों? क्योंकि बेस भी यहां पर आयन रिलीज कर रहे हैं, Na प्लस आयन और साथ में OH माइनस आयन। इसी के साथ KOH अगर हमारा है तो K हमारा प्लस और साथ में OH माइनस, मतलब क्या होगा, जब हम बेस यूज करेंगे तो क्या होगा, OH माइनस के प्लस आयन, इस प्रकार से आयंस का फॉर्मेशन होगा। तो यहां पर यह समझना है कि जो एसिड होते हैं उनमें H प्लस आयन रिलीज होता है वाटर सॉल्यूशन में, और साथ में यहां पर जो bases होते हैं इनमें OH माइनस आयन होता है। इसी वजह से ये जो है इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करा सकते हैं, दूसरे कंपाउंड दूसरे सॉल्यूशन इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करा सकते हैं। अब ये चीज आप समझ गए तो यहां पर कुछ क्वेश्चंस वगैरह हैं, हैं तो देख लेते हैं, नहीं है तो आगे बढ़ते हैं। यहां पर आगे देखें तो ये क्वेश्चन है तो अगले पॉइंट के साथ जुड़ा हुआ है। टॉपिक यहां पर क्या कहता है, टॉपिक है 2.2.1, what happens to an acid और a base in a water solution. जब हम एसिड और बेस का वाटर सॉल्यूशन कराते हैं, तैयार करते हैं, तो उसमें क्या खास ऐसा हो जाता है, क्या होता है वाटर सॉल्यूशन में एसिड और बेस डालने के बाद, यह चीज जरा सा हम समझते हैं। तो यहां पर यह एक्टिविटी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये एक्टिविटी इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि यहां पर से कई तरीके के क्वेश्चन बनते हैं, तीन चार क्वेश्चन बनते हैं जो कि मैं आपको बता दूंगा। अब यहां पर आपको क्या करना है, यहां पर एक क्लीन और ड्राई टेस्ट ट्यूब लेना है, उसमें एक ग्राम सॉलिड NaCl डाल देना है। क्या सर डाल देना है? NaCl डाल देना है, ठीक है। अब कहता है कि आपको एपरेटस उसी प्रकार से सेटअप करना है जैसा कि यहां पर दिखाया गया है, ऐसा आपको एपरेटस सेटअप करना है, ठीक है। अब इसके बाद कहता है कि आप कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड लीजिए टेस्ट ट्यूब में, कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड डालिए टेस्ट ट्यूब में, आप क्या ऑब्जर्व करते हैं, क्या उसमें से कोई गैस निकल रहा है टेस्ट ट्यूब में से? तो टेस्ट ट्यूब में से गैस निकलेगा। मतलब जब आप यहां पर NaCl डालेंगे और साथ में यहां पर आप क्या डालेंगे, H2SO4 डालेंगे, तो यहां पर आपको HCl गैस रिलीज होगा। क्या होगा? HCl गैस रिलीज होगा, यानी कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड गैस के फॉर्म में रिलीज होगा। ठीक है, आगे कहता है कि test the gas evolved successively with dry and wet blue litmus paper. मतलब यहां पर आपने क्या किया, NaCl लिया, उसमें H2SO4 डाला, तो यहां पर आपको क्या करना है, इसके बाद जैसे यहां पर आपने सेटअप किया, आपको कॉर्क बंद कर देना है और यहां से पाइप निकाल करके आपको ब्लू लिटमस पेपर दो प्रकार के लेने हैं। एक ब्लू लिटमस पेपर लेना है जो कि बिल्कुल सूखा हुआ होगा और एक ब्लू लिटमस पेपर लेना है जो कि भीगा हुआ होगा। तो यहां पर दोनों को आपको टेस्ट करना है, सूखा हुआ लगाकर कि जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड का गैस निकल रहा है उससे सूखा हुआ ब्लू लिटमस पेपर में क्या फर्क पड़ा और भीगे हुए ब्लू लिटमस पेपर पर क्या फर्क पड़ा, यह आपको टेस्ट करना है। अब क्या फर्क पड़ता है यह हम यहां पर बात करेंगे। कहता है कि in which case does the litmus paper change colour, यहां पर किस कंडीशन में हमारा जो लिटमस पेपर है वो कलर चेंज करेगा। On the basis of above activity what do you infer about the acidic character of dry HCl gas HCl solution. ऊपर एक्टिविटी करने से आपको HCl गैस का और HCl के सॉल्यूशन में क्या फर्क देखने को मिलता है, ये यहां पर आपको क्या करना है, पता करना है। अब यहां पर आपने क्या किया, यहां पर आपने HCl गैस का फॉर्मेशन किया। अब यहां पर आपको दो तीन क्वेश्चन बनते हैं। पहला तो क्वेश्चन बनेगा, आप ये सिस्टम बताइए, सेटअप बताइए, रिएक्शन बताइए कि आप किस प्रकार से HCl गैस का फॉर्मेशन करेंगे, HCl गैस का फॉर्मेशन कैसे करेंगे ये आपको बताना है, पहली बात। दूसरी बात, यहां पर क्वेश्चन क्या पूछता है, dry hydrogen chloride gas does not change the colour of dry litmus paper why. अब यहां पर देखिए एक चीज ध्यान दीजिए, यहां पर हाइड्रोजन क्लोराइड लिखा हुआ है, तो भाई देखिए हाइड्रोक्लोरिक एसिड जब हम बोलते हैं ना तो वो सॉल्यूशन के फॉर्म का मतलब हो गया हाइड्रोक्लोरिक एसिड, लेकिन जब वो गैस के फॉर्म में है तो उसको हम क्या कहते हैं, हाइड्रोजन क्लोराइड कहते हैं, हाइड्रोजन क्लोराइड गैस, ठीक है। और जब ये एक प्रकार से वाटर के साथ मिल जाएगा, सॉल्यूशन हो जाएगा, तब वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। तो यहां पर कहता है कि dry hydrogen chloride does not change the colour of dry litmus paper why. यानी कि यहां पर क्या हुआ रिएक्शन में, यहां पर जो एक्सपेरिमेंट हम कर रहे थे इसमें क्या हुआ, इसमें यह हुआ कि जो यहां से गैस निकला, कौन सा गैस, HCl गैस, HCl गैस निकला, क्या है भाई, एसिडिक गैस है। लेकिन यहां पर ये जब गैस है ना, ड्राई लिटमस पेपर के कांटेक्ट में आता है तो किसी भी प्रकार का कलर चेंज शो नहीं करता है। ये जो ब्लू लिटमस पेपर है ये रेड नहीं होता है, लेकिन वहीं पर जो भीगा हुआ लिटमस पेपर है, जो मॉइस्ट लिटमस पेपर है, वो जब यहां पर गैस के संपर्क में आता है तो वो रेड कलर का हो जाता है, कलर चेंज शो कर देता है। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा क्यों हुआ कि ड्राई लिटमस पेपर में कोई चेंज नहीं हुआ लेकिन मॉइस्ट लिटमस पेपर में चेंज आ गया? तो उसका कारण हमें यहां पर समझना है, ठीक है। तो कारण समझते हैं। कारण यहां पर यह कहता है कि this experiment suggest that hydrogen ions in HCl are produced in the presence of water. Main मुद्दा क्या है, शुरू से हम लोग बात कर रहे हैं कि जो यहां पर एसिड होता है, एसिड में हाइड्रोजन आयन का फॉर्मेशन होता है, उसी की वजह से, उसी कैरेक्टरिस्टिक की वजह से वो एसिड है। लेकिन जब यहां पर HCl गैस के फॉर्म में होता है, गैस के रूप में होता है, तब वो हाइड्रोजन आयन फॉर्मेशन नहीं करता है और इसी की वजह से वो अपना एसिडिक नेचर शो नहीं करने पाता है। लेकिन जैसे ही उसको नमी मिलती है, जैसे ही उसको मॉइस्चर मिलता है, वो तुरंत वाटर के साथ कांटेक्ट में आकर के क्या कर देता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड बना देता है। समझ गए? तो यहां पर यही चीज कहता है कि HCl जो है वो जब वाटर के प्रेजेंस में रहेगा, वाटर के कांटेक्ट में आएगा, तभी वो हाइड्रोजन आयन रिलीज करेगा और अपना एसिडिक नेचर शो करेगा। The separation of H plus ion from HCl molecules can not occur in the absence of water. जो HCl है वो H plus के रूप में वाटर के प्रेजेंस में ही टूटेगा, वाटर के बिना नहीं टूटेगा। और यही आपके क्वेश्चन का आंसर है जो कि ऊपर हमने क्वेश्चन देखा था, ठीक है। अब यहां पर आपका आप इसके लिए रिएक्शन दिया है HCl plus H2O equal to H3O plus plus Cl minus, यानी कहता है कि HCl जब H2O के कांटेक्ट में आएगा तो H3O plus ion बनाएगा। इसी को हम लोग हाइड्रोनियम आयन कहते हैं। कौन सा आयन? हाइड्रोनियम आयन, समझ गए? तो ये हाइड्रोनियम आयन बनेगा, साथ में यहां पर क्लोरीन आयन बनेगा, ठीक है। आगे कहता है कि hydrogen ion can not exist alone but they exist after combining with water molecules. मतलब क्या हुआ कि जब देखिए यहां पर हमारा HCl वाटर के कांटेक्ट में आया, वाटर मॉलिक्यूल्स के कांटेक्ट में आया, तो HCl कैसे टूट गया? H प्लस और प्लस Cl माइनस, इस प्रकार से यह टूट गया। अब ये जो H प्लस आयन है ना, ये H प्लस आयन वाटर में H प्लस के रूप में नहीं रह सकता है, नहीं टिक सकता है। तो ये क्या करता है, ये H प्लस आयन जो है ये वाटर में जितना भी H2O प्रेजेंट है ना, H2O के साथ मिल जाता है, ज्वाइन हो जाता है और H3O प्लस यानी कि हाइड्रोनियम आयन का फॉर्मेशन करता है।
इसीलिए जब हम लोग सॉल्यूशन तैयार करते हैं, इसीलिए जब हम लोग एसिड का सॉल्यूशन तैयार करते हैं तो वहां पर सॉल्यूशन में हाइड्रोनियम आयन प्रेजेंट होता है, हाइड्रोजन आयन हमें नहीं दिखता है, नहीं मिलता है, ठीक है। यहां पर यही कहता है कि दस hydrogen ions must always be shown as H plus aqueous और हाइड्रोनियम आयन, यानी कि आपको जब भी हाइड्रोन, हाइड्रोजन आयन दिखाना है तो वो H plus aqueous लिखना होगा या फिर आपको हाइड्रोनियम आयन के रूप में लिखना होगा, ठीक है। कहता है कि we have seen that acids give H3O plus और H plus aqueous ion in water, let us see what happens when a base is dissolved in water. जब बेस को वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो ये Na plus और साथ में OH minus, OH minus ion release करता है, यानी कि हाइड्रोक्साइड आयन रिलीज करता है, ठीक है। अब यहां पर, यहां पर बात करें तो एक रिएक्शन मैं कंप्लीट करना भूल गया था, वो है NaCl plus H2SO4, HCl सिर्फ मैंने यहां पर लिख दिया था प्लस NaHSO4। ये आपका कंप्लीट रिएक्शन है, ये रिएक्शन भी ध्यान रखिएगा, आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब यहां पर आगे बढ़ें तो यहां पर कुछ क्वेश्चंस वगैरह हैं जो कि यहां पर आपको पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो यहां पर आगे बढ़ें तो यहां पर यही कहता है draw a draw label diagram to show the preparation of hydrogen chloride gas in laboratory, यानी लेबोरेटरी में हाइड्रोजन गैस, हाइड्रोजन क्लोराइड गैस कैसे फॉर्म होता है, जो कि क्वेश्चन मैंने आपको ऊपर बताया था, उसके लिए आपको लेबल डायग्राम बनाना है। तो यही वाला डायग्राम आपको बनाना है, सारे पार्ट्स के नाम अच्छे से लिखने हैं और उसी से आपको मार्क्स मिलेंगे। दूसरा क्वेश्चन यहां पर कहता है कि test the gas evolved first with dry then with lit, wet litmus paper, in which of the two cases the, the, does the least, uh, litmus paper show change in colour. कौन कंडीशन में कलर चेंज शो करेगा? जब हमारा वेट होगा, ठीक है। कहता है state the reason of exhibiting acidic nature by dry HCl gas, HCl solution. तो यहां पर इसका क्या है, तो भाई हाइड्रोजन आयन रिलीज होता है, हाइड्रोनियम आयन बनता है, ठीक है, वही आपका यहां पर रीजन है, इसी को आप एक्सप्लेन करके लिख सकते हैं। अब यहां पर ये जो आपका, अ, बेस के साथ रिएक्शन करवाने पर हमको OH माइनस आयन यानी हाइड्रोक्साइड आयन मिलता है, वही हाइड्रोक्साइड आयन के बारे में और भी दिखाया गया एग्जांपल कि भाई देखो यहां पर KOH है वो भी, अ, इसी प्रकार से रिलीज करता है। यही चीज कहता है कि bases generate hydroxide ion in water, bases which are soluble in water are called alkali. यानी मैं बार-बार पहले भी कह चुका हूं कि देखो जिस सारे bases वाटर सॉल्युबल नहीं होते हैं, जो bases वाटर सॉल्युबल होते हैं उनको हम क्या कहते हैं, अल्कलाई कहते हैं, ठीक है। यहां पर यही चीज डू you know में बताया गया है कि all bases do not dissolve in water and alkali is a base that dissolves in water, they are soapy to touch, bitter and corrosive. ये सारी चीजें, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे अब हम दूसरी बात करने वाले हैं। आगे यहां पर हम समझ गए कि क्या होता है कि जो एसिड होते हैं वो एसिड क्यों होते हैं, वाटर में जब वो डिसॉल्व होते हैं, एक्वस सॉल्यूशन जब उनका तैयार होता है तो हाइड्रोजन आयन रिलीज करते हैं।
Bases बेस क्यों होते हैं? क्योंकि उनमें हाइड्रोक्साइड आयन रिलीज होता है, OH माइनस आयन रिलीज होता है, ठीक है। अब आगे कहता है कि now as we have identified that all acid generate H plus ion H and all bases generate OH minus ion यानी hydroxide ion, we can view the neutralization reaction as follows. हमने अभी तक क्या समझ लिया कि भाई एसिड में हमको हाइड्रोजन आयन मिलेगा, बेस में हमको हाइड्रोक्साइड आयन मिलेगा। उसके बाद अगर हम neutralization reaction को फिर से एक प्रकार से पढ़ें तो उसको हम कैसे पढ़ सकते हैं? Acid plus base equal to salt plus water. तो यहां पर अगर उदाहरण लें NaOH plus HCl, तो इसको यहां पर ये क्या है, ये बेस है, ये हमारा एसिड है। जब हम इसको रिएक्शन कराएंगे तो यहां पर क्या बनेगा, NaCl बनेगा, NaCl plus H2O। तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर यही चीज हुआ जो यहां बताता है कि यहां पर हमारा एसिड में से हाइड्रोजन को छोड़ करके जो भी बचा, बेस में से OH को छोड़ करके जो भी बचा, ये आपस में कंबाइन हो जाते हैं। जैसे यहां पर बेस में से Na वाला उठकर चला जाएगा, HCl में से Cl चल जाएगा, ये दोनों आपस में मिल जाएंगे, NaCl बना देंगे, और इसका बचा हुआ हाइड्रोजन और इसका बचा हुआ OH मिलकर क्या बना देंगे, H2O बना देंगे, ठीक है। इस प्रकार से हमारा ये तैयार होता है। इस प्रकार से जो हाइड्रो, हाइड्रोजन आयन है और साथ में हाइड्रोक्साइड आयन है, ये मिलकर वाटर बनाते हैं, H2O बनाते हैं, ठीक है। अब यहां पर देखिए एक चीज है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, वो है एसिड और बेस को कैसे हैंडल किया जाता है। इसमें कहता है कि let us see what is involved when water is mixed, mixed with an acid और अ बेस। किस प्रकार से वाटर को हम लोग एसिड और बेस में मिक्स करते हैं, ये चीज आपको समझना जरूरी है। क्यों जरूरी है भाई? क्योंकि ये आपके सेफ्टी के लिए इंपॉर्टेंट है, आपके लाइफ के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि एक्टिविटी 2.10, यहां पर क्या कह रहा है, take ten, ten M L of water in a beaker. एक बीकर में 10 एम एल वाटर लीजिए और उसमें few drops of concentrated H two S O four डालिए। मतलब कंसंट्रेटेड मतलब जो गाढ़ा एच टू एस ओ फोर होता है जिसमें कि, अ, वाटर की क्वांटिटी काफी कम है, उसको क्या कीजिए, फ्यू ड्रॉप्स आप कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर डालिए और बीकर को धीरे-धीरे हिलाइए। बीकर के बेस को टच करके टेस्ट कीजिए कि क्या टेम्परेचर में कोई चेंज है, मतलब गर्मी है या फिर वो ठंडा है बीकर। तो यहां पर आपको पता चलेगा कि ये जो आपने काम किया, एसिड को मिक्स किया वाटर में, वो एक प्रकार का एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, उसमें हीट एनर्जी रिलीज होती है, बहुत भारी मात्रा में रिलीज होती है, ठीक है। और जब ऐसा ही काम आप बेस के साथ कीजिएगा, जैसे NaOH के साथ कीजिएगा, तो वहां पर भी आपको यही पता चलेगा कि ये रिएक्शन क्या है, एक्सोथर्मिक है, मतलब कि वहां पर हीट एनर्जी रिलीज हो रही है।
तो इसीलिए यहां पर एक चीज बताया जा रहा है कि the process of dissolving an acid और a base in water is a highly exothermic one. मतलब कि जब आप किसी एसिड में वाटर मिक्स करते हैं ना, तो बहुत भारी मात्रा में हीट एनर्जी रिलीज होता है, बहुत वहां से एक्सोथर्मिक मतलब एनर्जी रिलीज होता है। Care must be taken while mixing concentrated nitric acid और sulphuric acid in with water. Nitric acid बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, सल्फ्यूरिक एसिड भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। जब इन एसिड को वाटर के साथ मिक्स किया जाए तो बहुत ध्यान से, बहुत कॉशियसली आपको क्या करना चाहिए, ये मिक्सिंग करनी चाहिए। अब यहां पर इसके लिए तरीका बताया गया है, कहता है कि the acid must always be added slowly to water with constant stirring. यानी कहता है कि जब भी आप इस प्रकार का काम कीजिए कि आप क्या कर रहे हैं, डाइल्यूशन कर रहे हैं, मतलब कि एक प्रकार से एसिड में वाटर डाल रहे हैं, तो आपको कभी भी वाटर एसिड में नहीं डालना है, बल्कि एसिड वाटर में डालना है, वो भी स्लोली डालना है, ड्रॉप बाय ड्रॉप डालना है, और साथ में कंटिन्यूअसली आपको स्टीयरिंग करते रहना है, हिलाते रहना है, ठीक है। If water is added to a concentrated acid, the heat generated may cause the mixture to express out and cause burn. यानी कहता है कि देखिए, अगर आप वाटर डालेंगे एसिड में तो वहां बहुत ज्यादा हीट जनरेट होगा और उससे बिल्कुल बुलबुला उठेगा और उससे आपको क्या होगा, ड्रॉप्स जो निकलेंगे वो आपके शरीर पर आ सकते हैं और एक प्रकार से बर्न इंजुरी हो सकती है। इसके साथ ही जो ग्लास आपका कंटेनर है जिसमें कि आपने एसिड रखा हुआ है, वो गर्म होकर जब फट सकता है, टूट सकता है और पूरा एसिड बिखर जाएगा और आपको बहुत ही भारी इंजुरी हो जाएगी, बर्न हो जाएगा। इसीलिए कहता है कि आपको क्या करना है, आपको यहां पर जब भी वाटर और एसिड को मिक्स करना है यानी कि डाइल्यूशन करना है, तो आपको क्या करना है, आप एसिड डालेंगे वाटर में और स्लोली डालेंगे और उसको हिलाते रहेंगे। इस प्रकार से आप मिक्सिंग करेंगे। कहता है कि मिक्सिंग एन एसिड और base with water result in decrease in the concentration of ions per unit volume. Such a process is called dilution. Dilution क्या होता है? डाइल्यूशन सिंपली है कि वाटर को जब हम मिक्स करते हैं एसिड या फिर बेस में तो वही डाइल्यूशन होता है। इससे क्या होता है, आयंस का कंसंट्रेशन कम हो जाता है। जैसे उदाहरण के लिए एक लीटर आपका क्या है, एसिड है, उसमें अगर हम 10 लीटर वाटर मिक्स कर दें तो यहां पर एक लीटर में जितने आयन थे वो अब कितने लीटर में हो गए, 11 लीटर में आपको उतने ही आयन हो गए। तो पर लीटर आपका कंसंट्रेशन आयंस का कम हुआ या नहीं हुआ? जी हां, बिल्कुल कम हो गया। मतलब एक लीटर में मान लीजिए 100 आयन थे तो अब 11 लीटर में 100 आयन है, तो कंसंट्रेशन कम हुआ या नहीं हुआ? ये हुआ। तो यही चीज यहां पर कह रहा है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे आपके सामने क्वेश्चंस है। ये क्वेश्चंस भी काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहीं से आपको कई बार उठाकर सीधे एग्जाम में पूछ देता है, इसीलिए इनको भी देखना जरूरी है। कहता है कि why do HCl, HNO3 etcetera show acidic characters in aqueous solution while solution of compounds like alcohol and glucose do not show acidic character? Because of hydrogen ion. ठीक है, सिंपल सी बात है, ठीक है। Why does aqueous solution of an acid conduct electricity?
हाइड्रोजन आयन, आयंस का फॉर्मेशन होता है उसी की वजह से, ठीक है। While diluting an acid, why is it recommended that the acid should be added to water, not the water to the acid? ये चीज तो अभी तुरंत हमने डिस्कस किया कि भाई क्या होगा, उसमें बहुत एक्सोथर्मिक रिएक्शन होता है, बहुत हीट एनर्जी जनरेट होता है, उसमें बीकर ब्लास्ट कर सकता है, फट सकता है और बर्न इंजुरी हो सकते हैं, और इसीलिए इसका उल्टा हम लोग करते हैं। How is the concentration of hydronium ion H3O affected when a solution of acid is diluted? तो वो जो कंसंट्रेशन है हाइड्रोनियम आयन का वो डिक्रीज करता है, ठीक है। How is the concentration of hydroxide ion affected when excess base is dissolved in a solution of hydro sodium hydroxide? Excess base डालेंगे तो क्या होगा, एक प्रकार से जो ये कंसंट्रेशन है वो इंक्रीज कर जाएगा, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने टॉपिक है टॉपिक नंबर 2.3। यहां पर टॉपिक क्या पूछता है, how strong are acid और अ बेस सॉल्यूशन, यानी कि अब हम एसिड और बेस की कितने स्ट्रांग है, कितने पावरफुल है, ये हम लोग चेक करेंगे। उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, एक यूनिवर्सल इंडिकेटर, एक पीएच स्केल का यूज करेंगे। अभी तक तो हमने indicators का यूज किया है, उससे हमें पता चलता है कि भाई कोई भी सब्सटेंस एसिड है या फिर बेस है। लेकिन यहां पर जब हम यूनिवर्सल इंडिकेटर का यूज करेंगे, पीएच स्केल का यूज करेंगे, तब हमें पता चलेगा कि कोई एसिड कितना पावरफुल है। जैसे अगर मैं बात करूं, जैसे आपके क्लासेस में सिंपली दो कंसेप्ट होते हैं, जैसे कि क्लास में एग्जामिनेशन हुआ तो आपको पता चलता है कि कोई भी बच्चा पास है या फिर वो फेल है। तो ये चीज आपको तो पता है कि भाई पास है मतलब 33% से ज्यादा है और फेल मतलब 33% से कम है। लेकिन जो बच्चे पास हैं उन सभी में से सबसे तेज बच्चा कौन है, सबसे ज्यादा मार्क्स लाने वाला बच्चा कौन है, कमजोर बच्चा कौन है, एवरेज बच्चा कौन है, ये आपको कैसे पता चलेगा? उसके लिए हम लोग कंपैरिजन करते हैं। कैसे कंपैरिजन करते हैं? मार्क्स का कंपैरिजन करते हैं। कोई बच्चा 90% लाया मतलब वो पढ़ने में बहुत अच्छा है, वो तेज बच्चा है। लेकिन कोई बच्चा अगर 45% लाकर बाद पास कर रहा है, वो एवरेज बच्चा है, वो एवरेज से लो है। 70% कोई लाता है तो वो एवरेज बच्चा है। इस प्रकार से हम लोग कंपैरिजन करते हैं। इसी प्रकार से जब हम लोग पीएच स्केल का यूज करते हैं, जब हम लोग यूनिवर्सल इंडिकेटर का यूज करते हैं, तब हमें पता चलता है कि कोई एसिड कितना पावरफुल है, कोई बेस कितना पावरफुल है। ये कंपैरिजन हम आसानी से करने पाते हैं यहां पर यूनिवर्सल इंडिकेटर और पीएच स्केल का यूज करके। तो आइए इसी चीज को कंटिन्यू करते हैं और पढ़ते हैं। तो यहां पर कहता है कि we know how acid base indicators can be used to distinguish between an, an acid and a base. यानी कि जो इंडिकेटर होते हैं उनकी मदद से हमें पता चल जाता है कि कोई भी चीज एसिड है या फिर बेस है। We have also learned in the previous section about dilution and decrease in the concentration of H plus or OH minus ion in solution. अभी थोड़ी देर पहले हमने डाइल्यूशन, डाइल्यूशन की बात की और वहां पर पढ़ा कि जब हम लोग डाइल्यूशन करते हैं, वाटर ऐड करते हैं एसिड में या फिर बेस में, तो उसका कंसंट्रेशन H plus या फिर OH माइनस आयन का कम या फिर ज्यादा हो सकता है। अगर हम उसका वाटर ऐड करेंगे तो कंसंट्रेशन कम हो जाएगा, ज्यादा उसमें एसिड डाल देंगे तो कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा, ठीक है। तो यहां पर यही सवाल पूछता है जो कि हम यहां पर पढ़ रहे हैं, can we quantitatively quantitatively find the amount of these ions present in a solution, can we जज how strong a given acid और bases. यानी कि क्या हम ये पता कर सकते हैं संख्या वाइज कि किस सॉल्यूशन में कितनी मात्रा में H plus या फिर OH माइनस आयन प्रेजेंट है, या फिर हम कंपेयर कैसे करेंगे कि कौन सा एसिड ज्यादा स्ट्रांग है, कौन सा एसिड कमजोर है, कौन सा बेस स्ट्रांग है, कौन सा बेस कमजोर है। तो इसी चीज को, इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम लोग यहां पर यूनिवर्सल इंडिकेटर का यूज करते हैं। अब इसका नाम क्या है? यूनिवर्सल इंडिकेटर। मतलब क्या? मतलब कि ये एक प्रकार से कई सारे indicators को मिलकर मिलाकर यहां पर बनाया गया है। ये जो इंडिकेटर होता है ये कई सारे आपको indicators को मिलाकर बनाया जाता है, और ये जो यूनिवर्सल इंडिकेटर होता है ये अलग-अलग कलर अलग-अलग कंसंट्रेशन पर देता है। यानी कि अगर बहुत ज्यादा कंसंट्रेशन है इसका कलर दूसरा हो जाएगा, अगर बहुत कम कंसंट्रेशन है तो कलर चेंज हो जाएगा। मतलब अलग-अलग कंसंट्रेशन पर अलग-अलग कलर देगा। उससे हमें पता चलता है कि भाई कोई एसिड स्ट्रांग है या फिर वीक है, कोई बेस स्ट्रांग है या फिर वीक है। अब यहां पर अगर मैं आपको एग्जांपल दिखाऊं तो ये मेरे पास एक पेपर स्ट्रिप है। ये पेपर स्ट्रिप किस चीज का है? ये यूनिवर्सल इंडिकेटर है, ये पीएच पेपर है, इसको सिंपली हम लोग पीएच पेपर भी कहते हैं। लेकिन इस पेपर में क्या है? यूनिवर्सल इंडिकेटर को यहां पर मिक्स किया गया है, ऐड किया गया है, ठीक है। अब यहां पर इसको अगर मैं किसी एसिड में डालूं या फिर किसी भी बेस में डालूं तो इसका कलर कई सारा हो सकता है। जैसे कौन-कौन सा इसका कलर हो सकता है, जैसे यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर आप अगर देखें, अगर मैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड में डालूं या फिर H2SO4 में डालूं तो इस प्रकार का कलर हो जाएगा। लेकिन अगर मैं बेस में डाल देता हूं, sodium hydroxide में डाल देता हूं तो ऐसा कलर हो जाएगा। अगर मैं यहां पर वाटर में डालूंगा तो ऐसा कलर हो जाएगा। मतलब ऐसा कलर जरूरी नहीं कि हो, मतलब इस प्रकार का कलर ये शो करता है। इसके बाद यहां पर अगर लेमन जूस में डालूं तो ऐसा हो जाएगा। मतलब जिस प्रकार के मीडियम में मैं डालूंगा वो रेड से लेकर इस प्रकार से ब्लैक ब्लू तक भी हो सकता है, कोई भी कलर ये शो कर देगा जैसा हमारा मीडियम होगा। तो इसी कलर से हमें पता चल जाएगा कि कौन सा मीडियम हमारा ज्यादा स्ट्रांग एसिड है, कौन सा मीडियम वीक एसिड है, कौन सा बेस है, कौन सा न्यूट्रल है। समझ गए? तो इस प्रकार से हमारा ये यूनिवर्सल इंडिकेटर काम करता है और पीएच पेपर काम करता है। अब यहां पर देखिए, देखिए अब नॉर्मल जो इंसान होता है उसको हाइड्रोजन आयन का कंसंट्रेशन से उतना मतलब नहीं होता है। जनरली क्या होता है, हाइड्रोजन आयन के कंसंट्रेशन को मापकर स्ट्रांग और वीक की बात की जाती है। लेकिन चीजों को आसान रखने के लिए कि कोई दसवां में पढ़ने वाला बच्चा, कोई नवा में पढ़ने वाला बच्चा, स्कूल के बच्चे आसानी से समझ सकें पता कर सके कौन सा एसिड स्ट्रांग है, वीक है, उसके लिए यहाँ पर पीएच स्केल सिंपली बना दिया गया है। और ये पीएच स्केल क्या है? एक प्रकार से आपका जीरो से लेकर 14 नंबर तक एक स्केल है। जिस प्रकार से आप हमने देखा कलर, वैसा ही स्केल है, ये जीरो से शुरू होता है और ये 14 तक जाता है। अब ये ऐसा है तो ये चीज आपको यहां पर समझनी चाहिए, जीरो से 14 अलग-अलग इसके लेवल्स हैं। जीरो मतलब क्या? जीरो मतलब जो मीडियम है वो एसिडिक है, जो सब्सटेंस हम लोग टेस्ट कर रहे हैं वो एसिडिक है, स्ट्रॉन्ग एसिड है। यहां पर 14 मतलब क्या? मतलब जो सब्सटेंस हम लोग टेस्ट कर रहे हैं वो बेसिक है, बहुत बेसिक है। अब इस जीरो से 14 का जो पीएच स्केल है, इसमें 7 जो होता है वो बीचों बीच होता है और ये न्यूट्रल होता है, समझ गए। और अगर आप देखें सिंपली तो हमारा जो ब्लड होता है या फिर वाटर होता है, इसका पीएच, अ, हमारा कितना होता है? पीएच नंबर 7 होता है, मतलब ये न्यूट्रल होता है। लेकिन वहीं पर लेमन जूस हमें खट्टा लगता है, वो एसिडिक है, उसका 3 होता है। गैस्ट्रिक जूस हमारे पेट में जो एचसीएल है उसका 2 होता है। इसके साथ ही मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का 10 होता है, sodium hydroxide सॉल्यूशन का 14 होता है, लगभग 14 होता है। तो ये एक प्रकार से पीएच स्केल है जिसमें नंबर 0 से शुरू होता है, 14 तक जाता है। 0 मतलब कि आपका स्ट्रॉन्ग एसिड, 14 मतलब स्ट्रॉन्ग बेस। अब ये भाई 0 से 14 कैसे ये कैलकुलेट होता है? तो देखिए यहां पर ये जो कैलकुलेशन होता है ये आपके हाइड्रोजन आयन के नंबर पर, संख्या पर कैलकुलेट होता है। यहां पर ये इमेज आपको इस चीज को समझने में मदद करेगा। मतलब यहां पर अगर हमारा जो टेस्ट हम लोग कर रहे हैं, जो भी मीडियम, जो भी सब्सटेंस टेस्ट, टेस्ट कर रहे हैं, उसमें H प्लस आयन का मात्रा ज्यादा होगा, ज्यादा H प्लस आयन होगा, तो फिर वो क्या करेगा, हमारा एसिडिक नेचर शो करेगा। और अगर H प्लस आयन कम होगा तो वो पीएच पे, पीएच स्केल पर हमारा 14 की ओर जाएगा, मतलब OH माइनस आयन ज्यादा होगा तो यहां पर हमारा बेसिक होगा। अब यहां पर एक बात आपको, एक पॉइंट समझना जरूरी है कि देखिए कोई भी हम लोग सॉल्यूशन लेते हैं, चाहे वो हम लोग एसिड ले लें या फिर बेस ले लें, कोई भी सॉल्यूशन ले रहे हैं उसमें हमारा H प्लस आयन भी प्रेजेंट होता है और OH माइनस आयन भी प्रेजेंट होता है, दोनों प्रेजेंट होते हैं। लेकिन जब हम लोग एसिड की बात करते हैं ना, तो एसिड में H प्लस आयन का क्वांटिटी बहुत ज्यादा होता है और OH माइनस का क्वांटिटी बहुत कम होता है। देख रहे हैं यहां पर OH माइनस आयन बहुत कम है। लेकिन जब हम लोग बेस लेते हैं तो इसमें OH माइनस आयन का यहां पर क्वांटिटी बहुत ज्यादा है, लेकिन H प्लस आयन का क्वांटिटी यहां पर बहुत कम है। समझ गए, ये बात ध्यान रखिएगा, इससे इसके ऊपर क्वेश्चन भी आपके यहां पर किताब में दिया गया है। क्लियर है? तो यहां पर ये जो पीएच स्केल होता है ये आपके H plus ion, hydrogen ion के क्वांटिटी को कैलकुलेट करके बताता है कि भाई कोई भी मीडियम एसिडिक है या फिर बेसिक है। अगर H प्लस आयन बहुत ज्यादा है, कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा है, तो वो स्ट्रॉन्ग एसिड है। H प्लस आयन का कंसंट्रेशन बहुत कम है तो वो आपका क्या है, बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस है। इस प्रकार से H प्लस आयन के आधार पर कैलकुलेशन होता है। अब इसी चीज को यहां से हम लोग पढ़ लेते हैं। कहता है कि pH should be thought of simply as a number which indicate the acidic और basic nature of a solution. Higher the hydronium ion concentration, lower is the pH value. मतलब कि हाइड्रोनियम आयन का कंसंट्रेशन जितना ज्यादा होगा उतना पीएच वैल्यू कम होगा, जितना ज्यादा H प्लस आयन होगा, हाइड्रोनियम आयन, हमने जैसे बात किया था कि hydrogen ion generally, uh, normally exist नहीं करता है, वो, uh, वाटर के साथ मिलकर एच थ्री ओ प्लस बना देता है, तो उसीलिए हाइड्रोनियम यहां पर लिखा गया। तो एच थ्री, अ, अ, हाइड्रोनियम आयन का क्वांटिटी जितना ज्यादा होगा पीएच नंबर उतना कम होगा, उतना स्ट्रांग एसिड होगा। और साथ में यहां पर हाइड्रोनियम आयन का कंसंट्रेशन जितना कम होगा उतना आपका क्या होगा, स्ट्रांग बेस होगा। ठीक है, कहता है कि pH of a neutral solution is 7, values less than 7 on the pH scale represent an acidic solution. As the pH value increases from 7 to 14, it represent an increase in OH minus ion concentration in the solution, that is increase in the strength of alkali. Generally paper impregnated with the universal indicator is used for measuring pH. यानी कि जैसे कह रहा है कि जनरली इसी प्रकार के पेपर जिसमें कि, अ, यूनिवर्सल इंडिकेटर ऐड किया हुआ होता है उसी को हम लोग पीएच टेस्ट करने के लिए यूज करते हैं। अब यहां पर आपको दिया गया है टेबल जिसमें कि आपको खुद से भरना है कि किस किस चीज का पीएच कितना होता है, उसमें पीएच पेपर का कलर कौन सा शो होगा, वो यहां से आप मिलाकर भर सकते हैं। ये एक्टिविटी आप खुद से कर सकते हैं। लेकिन कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि यहां पर हम लोग देख लेते हैं जो कि प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। तो क्वेश्चंस इसी आपको टेस्ट से हैं, यूनिवर्सल इंडिकेटर से जुड़े हुए हैं। यहां पर यही चीज सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है। कहता है कि a teacher provided acetic acid, water, lemon juice, aqueous solution of sodium hydrogen carbonate and sodium hydroxide to a student in the school laboratory to determine the pH value of these substances using pH paper. One of the student reported pH values of given substances as 3, 12, 4, 8, 14 respectively. Which one of these values is not correct? Write its correct value stating the reason. यानी कि यहां पर आपको सिंपली दिया गया है कि देखो भैया acetic acid, water, lemon juice, aqueous solution, sodium hydroxide, sodium hydrogen carbonate और साथ में sodium hydroxide दिया गया बच्चों को। पीएच निकालने के लिए बोला गया, एक बच्चे ने ऐसा पीएच निकाला और यहां पर बोला गया कि आपको बोला जा रहा है कि इसमें से कौन सा गलत है, जो गलत है उसका आप सुधारिए। तो ये आप खुद से कर लीजिएगा, ज्यादा टफ क्वेश्चन है नहीं। आगे कहता है कि two solutions A and B have pH values 3 and 10.5। 3 मतलब क्या है, एसिड है, 10.5 मतलब क्या है, बेस है। कहता है कि which of these will turn blue litmus solution to red, phenolphthalein from colourless to pink. Colourless to pink phenolphthalein को कौन करेगा, बेस करेगा, मतलब 10.5 करेगा। ब्लू लिटमस सॉल्यूशन को रेड कौन करेगा, एसिड करेगा, 3.0 करेगा। जस्टिफाई योर आंसर, इसको एक्सप्लेन करना यह भी आप कर सकते हैं।
आगे यहाँ पर कहता है कि define universal indicator, mention its one use. Universal indicator को डिफाइन करना है, उसका यूज लिखना है। यहाँ पर बी क्वेश्चन देता है, solution A gives pink colour when drop of phenolphthalein indicator is added to it. मतलब ए सॉल्यूशन क्या है भाई, बेस है, ठीक है। इसके बाद solution B gives red colour when a drop of methyl orange is added to it. ये क्या है, ये आपका एक प्रकार से एसिड है, मिथाइल ऑरेंज का रेड कलर एसिड, ठीक है। What type of solutions are A and B? Which of the them, uh, which one of the solution A and B will have higher pH value? Base का higher pH value होगा, acid का lower pH value होगा। Name one salt whose solution has pH more than 7, one salt whose solution has pH less than 7. इसको हम लोग आगे डिस्कस करेंगे जब हम लोग साल्ट डिस्कस करेंगे। तो इस प्रकार के क्वेश्चन ज्यादा टफ क्वेश्चन यहां से नहीं बनते हैं, सिंपल सिंपल क्वेश्चंस वगैरह बनते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आगे देख, आगे वही पैराग्राफ को कंटिन्यू किया गया है उसी टॉपिक को। कहता है कि the strength of acids and bases depend on the number of H plus ions and OH minus ion produced respectively. If we take hydrochloric acid and acetic acid of same concentration, say 1 molar, then these produce different amount of hydrogen ions. Acid that give rise to more H plus ions are said to be strong acid and acid that give less, less H plus ion are said to be weak acid. Simply कहता है कि देखिए अलग-अलग एसिड सेम क्वांटिटी में लेंगे तो अलग-अलग एसिड अलग-अलग क्वांटिटी में हाइड्रोजन आयन रिलीज करते हैं। जो एसिड ज्यादा क्वांटिटी में हाइड्रोजन आयन रिलीज करेगा वो स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, जो कम क्वांटिटी में करेगा वो स्ट्रॉन्ग, वो वीक एसिड होगा। सिंपली यही बात है। अब यहाँ पर कहता है कि can you now say what weak acid and strong bases are. Weak acid मतलब क्या, sorry what weak and strong bases are, वही चीज है कि जो आपके स्ट्रॉन्ग bases होंगे वो ज्यादा मात्रा में OH माइनस आयन रिलीज करेंगे और वीक, अ, bases होंगे वो कम क्वांटिटी में OH माइनस आयन रिलीज करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आगे आपके सामने नेक्स्ट टॉपिक है। टॉपिक क्या है, importance of pH in everyday life. यानी नॉर्मल लाइफ में हमारा पीएच वैल्यू का, पीएच नंबर का क्या इंपॉर्टेंस होता है, तो ये देखते हैं। सबसे पहला यहाँ पर क्वेश्चन है, are plants and animals pH sensitive. यानी हमारी जो जिंदगी है, हमारा जो बॉडी है, प्लांट का जो बॉडी है, उसका पीएच नंबर से कुछ फर्क पड़ता है, पीएच से कुछ फर्क पड़ता है। तो पीएच क्या इंडिकेट करता है? पीएच इंडिकेट करता है कि कोई भी सब्सटेंस एसिडिक है या फिर बेसिक है। तो ये सिंपली पूछ रहा है आपसे कि हमारा जो लाइफ चल रहा है उसमें क्या हम एक रेंज में जीते हैं कि हमको इतना ही स्ट्रॉन्ग एसिड चाहिए, इतना ही स्ट्रॉन्ग बेस चाहिए, उससे ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड या फिर स्ट्रॉन्ग बेस की तरफ गए तो हमारे लाइफ को खतरा हो सकता है। ये सवाल पूछ रहा है। तो ये रियलिटी है। हाँ, तो कहता है कि our body works within the range of pH range of 7 to 7.8, यानी कि हमारा बॉडी को काम करने के लिए पीएच रेंज कितना चाहिए, 7 से लेकर 7.8, ठीक है। कहता है कि living organism can survive only in the narrow, narrow range of pH change, यानी जो ऑर्गेनिज्म है जो कि जिंदा हैं, वो उनको सर्वाइव करने के लिए एक narrow range of pH value चाहिए, जैसे 7 से 7.8। जैसे हम लोग पानी पीते हैं तो वो उसका पीएच वैल्यू कितना है, 7 है, ठीक है। कुछ मीठा खाते हैं, कोई भी चीज हम खाते पीते हैं, इंटरेक्ट करते हैं ना, उसका पीएच वैल्यू 7 से लेकर 7.8 के बीच में होता है, तभी हम सर्वाइव करते हैं। तो हम जाकर कल हाइड्रोक्लोरिक एसिड नहीं पी सकते हैं, क्यों? क्योंकि उसका पीएच वैल्यू 0 या फिर 1 होता है, वो हम पिएंगे हम तुरंत मर जाएंगे। समझ गए क्यों? क्योंकि हम उसको झेल नहीं सकते हैं, सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। कहता है कि when pH of rain water is less than 5.6 it is called acid rain. अगर कभी भी बारिश हो, वहां पर बारिश का पीएच वैल्यू 5.6 से कम हो जाता है तो उसको हम लोग एसिड रेन कहते हैं। वो हमारे लिए हार्मफुल होता है, हमारे लिए सिर्फ नहीं, जो आपको ऑर्गेनिज्म रह रहे हैं, जैसे प्लांट हो गए या फिर नदियों में जो ऑर्गेनिज्म रहते हैं, मछलियां रहती हैं, वो भी हो गए, सभी एक प्रकार से उसके ऊपर डिपेंड करते हैं। अगर वो एसिड रेन जाकर नदियों में गिरेगा, नदियों के ऑर्गेनिज्म मर जाएंगे, प्लांट पर गिरेगा, प्लांट को बहुत नुकसान होगा। यहां पर यही कहता है कि the survival of aquatic life in such rivers become difficult. मतलब when acid rain flows into the rivers it lowers the pH of the river water. यानी कि जब ये एसिड रेन का वाटर जिसका कि पीएच वैल्यू 5.6 है, वो जब नदियों में जाता है तो नदियों का पीएच वैल्यू कम हो जाता है, जिससे कि वहां के ऑर्गेनिज्म के जान के ऊपर खतरा बन जाता है। सिंपली क्या बात है कि भाई देखो, हम लोग पीएच सेंसिटिव हैं, पीएच एक प्रकार से जितना हमारे रेंज में रहे उतना ही अच्छा है। रेंज कितना है? 7 से लेकर 7.8। आगे कहता है कि what is the pH of the soil in your backyard, यानी कि जो सॉइल है जिसमें कि हम लोग खेती करते हैं, जिसमें प्लांट्स उगते हैं, उसका भी एक खास पीएच रेंज जरूरी है ताकि वहां पर प्लांट्स उग सके। समझ गए? कहता है कि plants require a specific pH range for their healthy growth. उनको अच्छे से ग्रो करने के लिए एक खास रेंज पीएच का चाहिए। To find out the pH required for healthy growth of plant, you can collect the soil from various places, check the pH value in manner described below. मतलब कि किस रेंज में वो सर्वाइव करेंगे, इसके लिए आपको टेस्ट करने के लिए कहा जा रहा है कि अपने इलाके में जाओ जहां पर पेड़ उगता है, वहां का मिट्टी लो, उसका टेस्ट करो कि भाई पीएच वैल्यू कितना है, तब तुम्हें पता चल जाएगा कि कितने पीएच वैल्यू में वो प्लांट सर्वाइव कर रहा है। तो यहां पर आपको तरीका बताया गया एक्टिविटी में, 2 ग्राम सॉइल लीजिए, 5 एमएल वाटर में ऐड कीजिए, उसको शेक कीजिए, उसका वाटर निकालिए और वाटर का पीएच वैल्यू टेस्ट कीजिए, आपको पता चल जाएगा। इसके बाद कहता है कि pH in our digestive system, हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में पीएच वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंस रखता है। कारण क्या है? कारण है कि हमारा जो स्टमक है ना, वो हाइड्रोक्लोरिक एसिड बनाता है और ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड हमको डाइजेशन में मदद करता है, फूड का डाइजेशन में मदद करता है और ये एक प्रकार से स्टमक को हार्म भी नहीं करता। क्यों नहीं करता आपको पता है? जो हमारे स्टमक के लाइनिंग में म्यूकस होता है, वो हमारे स्टमक को प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। कहता है कि कई बार हमें इंडाइजेशन हो जाता है, वहाँ पर स्टमक क्या करता है, बहुत ज्यादा एसिड प्रोड्यूस करता है और उसकी वजह से हमें दर्द होता है, इरिटेशन होता है, हमें जलन होता है। तो उसको खत्म करने के लिए लोग क्या करते हैं, बेसिस का यूज करते हैं एंटासिड के रूप में। मतलब कि जैसे इनो खा लेते हैं या फिर आपको डाइजीन या फिर बहुत सारे एंटासिड हैं जिनका उपयोग किया जाता है, जो कि एक प्रकार के माइल्ड बेस होते हैं, जो कि हमारे पेट के एसिड के इफेक्ट को खत्म कर देते हैं, वही उनका काम होता है। और यहां पर आपको उसका उदाहरण दिया गया है, जैसे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, जिसको कि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया कहते हैं, यह जनरली यूज होता है आपको एसिडिटी को खत्म करने के लिए, ठीक है। अब यहां पर एक और चीज है, pH change as a cause of tooth decay. Tooth decay यानी जो हमारा दांत है वो सड़ने लगता है, खत्म होने लगता है, गलने लगता है। वो क्यों होता है? क्योंकि जब हमारे दांतों का पीएच वैल्यू चेंज होता है ना, तब जाकर हमारे दांत एक प्रकार से डैमेज होने लगते हैं। तो यहां पर कहता है कि tooth decay starts when the pH of the mouth is lower than 5.5, यानी माउथ का पीएच वैल्यू अगर 5.5 से नीचे चला गया तो हमारा टूथ जो है वो डिके करने लगता है, वो गलने लगता है, सड़ने लगता है। कहता है कि tooth enamel made up of calcium hydroxy apatite, a crystalline form of calcium phosphate. Calcium phosphate का एक क्रिस्टलाइन फॉर्म है, उससे हमारा दांत बना हुआ है। वो हमारे बॉडी का हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है। ये आपको वाटर में डिसॉल्व नहीं होता है, लेकिन ये कोरोड हो जाता है। कब कोरोड होता है? जब पीएच हमारे माउथ का 5.5 से नीचे चला जाएगा, तो जिस प्रकार से metal कोरोड होता है उसी प्रकार से हमारे दांत भी कोरोड होने लगते हैं। ये कोरोड, ये एसिड, हमारा पीएच वैल्यू 5.5 से नीचे क्यों जाएगा? मतलब कि हमारे माउथ का एसिडिटी बढ़ रहा है, एसिडिक नेचर यहां पर बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है भाई? उसका कारण है कि कई बार हम लोग मीठा खाते हैं, मीठा खाने की वजह से हमारे माउथ में मीठा फंस जाता है, रह जाता है। तो हमारे माउथ में कई सारे बैक्टीरिया होते हैं जो कि एक प्रकार से शुगर को डिग्रेड करते हैं या फिर शुगर को कंज्यूम करते हैं, उसको डिकम्पोज करते हैं, और उसको डिकम्पोज करने से क्या बनता है? एसिड बनता है। एसिड बनता है और वो एसिड जो है वो हमारे माउथ को हार्म करता है, हमारे टीथ को हार्म करता है। इसको रोकने का सबसे अच्छा तरीका क्या है कि जब हम खाना खाएं उसके बाद माउथ को साफ कर लें, उसको क्लीन कर लें और रोज सुबह शाम ब्रश करें, तो उससे क्या होगा, उससे एक प्रकार से जो हमारे माउथ में बैक्टीरियाज हैं वो खत्म हो जाएंगे, जो वहां पर शुगर कंटेंट है वो भी खत्म हो जाएगा। और जो आपका ब्रश होता है उसमें हल्का सा बेस मिलाया हुआ होता है, मतलब जो पेस्ट, टूथपेस्ट आप यूज करते हैं, ठीक है।
कहता है कि using toothpaste which are generally basic for cleaning the teeth can neutralise the excess acid and prevent tooth decay. अगर टूथपेस्ट को यूज करेंगे तो हमारे दांतों को हम बचा सकते हैं, उसको हम सेफ रख सकते हैं। अब यहां पर आगे कहता है self defence by animals and plants through chemical warfare. ये तो आपको पता होगा कि भाई देखिए जो चींटी हमें काटती है, चींटी हमें दर्द देता है, चींटी का काटना क्यों? क्योंकि चींटी हमारे शरीर में एसिड छोड़ती है। उसी प्रकार से जो आपके हनी भी होते हैं वो जब काटते हैं तो आपको बहुत दर्द होता है, क्यों? क्योंकि वो एसिड छोड़ते हैं हमारे बॉडी में, ठीक है। कहता है कि bee sting leaves an acid which causes pain and irritation, use of a mild base like baking soda और the on the stung area gives relief. यानी कि जब baking soda यूज करेंगे जहां पर आपको हनी बी काटा है तो आपको आराम मिलेगा, क्योंकि हनी बी ने आपके शरीर में एसिड छोड़ा, आपने बेस लगाया, दोनों न्यूट्रलाइज कर गए, आपको दर्द खत्म हो गया, ठीक है। Stinging hair of nettle leaves inject methanoic acid causing burning pain. यहां पर आपको नीटल लीव्स होते हैं, नीटल एक प्रकार का पौधा है, उसके लीव्स होते हैं, उसमें जब आपको ये लगेगा ना ये पौधा, तो ये भी आपको बर्न कॉज करेगा। क्यों? क्योंकि इसके लीव में भी आपको क्या होते हैं, acids होते हैं, ठीक है। तो यही चीज, और ये आपको कहता है कि जहां पर ये पौधा मिलेगा उसी के पास आपको एक प्लांट मिलता है जो कि आपको एक प्रकार से बेस के रूप में काम करता है, जो कि आपको सेफ रहने में मदद करेगा। कुछ इंपॉर्टेंट नेचुरली ऑकरिंग एसिड, जैसे विनेगर में कौन सा एसिड, एसिडिक एसिड, ऑरेंज में साइट्रिक एसिड, टेमरिंड में टार्टरिक एसिड, टोमेटो में ऑक्सैलिक एसिड। इसके बाद हमारे सावर मिल्क में यानी जो कर्ड होता है उसमें लैक्टिक एसिड होता है, लेमन में साइट्रिक एसिड होता है, एंट स्टिंग में मिथनोइक एसिड होता है, नेटल स्टिंग में हमारा मिथनोइक एसिड होता है। ये कुछ आपके एसिड इंपॉर्टेंट एसिड हैं जो कि कहां कहां पाए जाते हैं ये भी आपको पता चल गया। अब यहां पर कुछ क्वेश्चंस हैं, जैसे कि यहां पर कहता है कि दो सॉल्यूशन है ए एंड बी। यहां पर पीएच सॉल्यूशन ए का सिक्स है और पीएच सॉल्यूशन बी का एट है। Which solution has more hydrogen ion concentration, जिस जो सिक्स है उसका हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन ज्यादा होगा। कौन सा एसिडिक है कौन सा बेसिक है, तो सिक्स वाला एसिडिक है, एट वाला बेसिक है, सिंपल सा चीज है। आगे कहता है कि what effect does concentration of H plus ion have on the nature of the solution. H plus ion का कंसंट्रेशन का क्या नेचर पर क्या इफेक्ट पड़ता है, तो भाई H plus ion ज्यादा होगा तो एसिडिक होगा, कम होगा तो वो बेसिक होगा। कहते हैं आ, साथ में ये भी स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक एसिड का भी कंसेप्ट आप डाल सकते हैं। Do basic solution have H plus ion, क्या जो बेसिक सॉल्यूशन होते हैं उसमें H plus ion present होता है? If yes then why are these basic. हाँ, जो बेसिक सॉल्यूशन होते हैं उसमें H plus ion present होता है, और ये बेसिक क्यों है? क्योंकि बेसिक सॉल्यूशन में OH माइनस आयन का कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा होता है और H plus ion का कंसंट्रेशन बहुत कम होता है, ठीक है। आगे कहता है कि under what soil condition do you think a farmer would treat the soil his field with quick lime, calcium oxide, slaked lime और चॉक। अब यहां पर एक बात ध्यान दीजिए कि ये जो तीनों हैं, तीनों है ना, ये एसिड के साथ रिएक्ट करते हैं। आपको यहां पर जो कैल्शियम ऑक्साइड है तो यहां पर सीओ जो है वो एसिड के साथ, यानी कि ये मेटालिक ऑक्साइड है, तो इसका नेचर कैसा होता है, ये एक प्रकार से इसका नेचर होता है बेसिक। ये क्या करता है, एसिड के साथ रिएक्ट करता है। इसी प्रकार से हम लोग बात करें तो यहां पर कैल्शियम ऑक्साइड हो गया, slaked lime calcium hydroxide base है, एसिड के साथ रिएक्ट करेगा। चॉक कैल्शियम कार्बोनेट ये भी एसिड के साथ रिएक्ट करेगा। तो जब हमारे सॉइल में एसिड की मात्रा बढ़ जाएगी, एसिडिटी बढ़ जाएगा, पीएच वैल्यू डिक्रीज कर जाएगा, तब हम क्या करेंगे, इनका उपयोग करेंगे ताकि जो neutralization reaction है वो कराया जा सके। इनका नेचर कैसा होता है, बेसिक होता है। अब यहां पर इसके बाद बढ़े तो आगे हमारे सामने टॉपिक है, टॉपिक क्या है 2.4 मोर अबाउट SALTS. अब यहां पर देखिए हम लोग SALTS को अच्छी तरीके से पढ़ेंगे। हमने अभी तक सिंपली पढ़ा कि देखो भैया एसिड और बेस मिलाते हैं सॉल्ट बन जाता है, ये समझ चुके। लेकिन अब यहां पर सॉल्ट को समझेंगे, सॉल्ट के प्रॉपर्टीज को समझेंगे, अलग-अलग प्रकार के इंपॉर्टेंट सॉल्ट कंपाउंड्स को पढ़ेंगे। तो आइए इसको भी जरा सा खत्म करते हैं, पढ़ते हैं। तो सॉल्ट के बारे में अगर हम लोग बात करें तो सॉल्ट क्या है? तो सॉल्ट एक प्रकार का आयोनिक कंपाउंड है जो कि एसिड और बेस के रिएक्शन से बनता है, ठीक है। ये चीज तो आप पहले ही पढ़ चुके हैं कि एसिड और बेस जब रिएक्ट करते हैं तो क्या बनता है, सॉल्ट बनता है, neutralization reaction होता है। और सॉल्ट का कंपाउंड कैसा होता है, आयोनिक कंपाउंड होता है, ठीक है। यही चीज यहां पर लिखा गया है, in the previous section we have seen the formation of salts during the various reaction, let us understand more about their preparation, properties and uses. तो पहला टॉपिक है four point, two point four point one family of salts. तो देखिए SALTS कई ग्रुप के होते हैं, कई प्रकार के होते हैं। जैसे यहां पर आपको कई सारे नाम दिए गए हैं सॉल्ट के, जैसे potassium sulphate, sodium sulphate, calcium sulphate, magnesium sulphate, copper sulphate, sodium chloride, sodium nitrate, sodium carbonate, बहुत प्रकार के सॉल्ट होते हैं, उनके अलग-अलग नाम दिए गए हैं। अब इन नामों को याद करने की हमें एक प्रकार से जरूरत भी है और नहीं भी है। अभी यहां पर हम लोग पढ़ेंगे तो कोई उतना फायदा नहीं है, जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उन पर फोकस करते हैं, ठीक है। तो यहां पर आगे बढ़े तो आगे अगला टॉपिक है हमारे सामने pH of salt. pH of salt क्या है भाई? तो यहां पर देखिए मेन मुद्दा यह है कि देखिए जो सॉल्ट होता है ना वो आपको तीन प्रकार का होता है पीएच के आधार पर, यानी कि उनके एसिडिटी या फिर पीएच स्केल के आधार पर। यहां पर हमने जैसे देखा था कि भाई क्या होता है, जब आपको एसिड और बेस मिलते हैं न्यूट्रलाइज कर देते हैं और सॉल्ट बन जाता है। तो यहां पर भी यही चीज है, लेकिन यहां पर कहता है कि यहां पर जो आपको सॉल्ट बनता है वो तीन प्रकार का बनता है। मतलब, मतलब पहला तो आपका हो गया न्यूट्रल सॉल्ट। कैसा? न्यूट्रल सॉल्ट। दूसरा क्या हो गया? एसिडिक सॉल्ट। और तीसरा क्या हो गया? बेसिक सॉल्ट। मतलब क्या हुआ? मतलब कहता है कि अगर सेम पावर के सॉल्ट, मतलब सेम पावर के एसिड और बेस, मतलब कि स्ट्रॉन्ग एसिड और स्ट्रॉन्ग बेस को कंबाइन करेंगे तो क्या बनेगा? न्यूट्रल सॉल्ट बनेगा, जिसका पीएच क्या होगा? सेवन होगा, वो न्यूट्रल रहेगा। तो यहां पर क्या होगा? स्ट्रॉन्ग एसिड और साथ में स्ट्रॉन्ग बेस, समझ गए? सेम पावर के एसिड और बेस कंबाइन कर रहे हैं तो यहां पर क्या होगा, ये न्यूट्रलाइज हो जाएगा और ये न्यूट्रल सॉल्ट बन जाएगा। लेकिन कई बार क्या होता है कि हम लोग जब सॉल्ट बनाते हैं तो उसमें जो एसिड है वो स्ट्रांग होता है, पावरफुल एसिड होता है, और जो बेस होता है वो वीक होता है। तो जब हम लोग वीक बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड को मिलाकर एक सॉल्ट बनाएंगे तो उसका पीएच वैल्यू सेवन से कम होगा, सेवन से कम होगा, और वो सॉल्ट कैसा होगा, एसिडिक प्रॉपर्टी शो करेगा, एसिडिक नेचर शो करेगा। तो ये चीज हो गया। इसके बाद कई बार इसका उल्टा होता है। क्या होता है कि हम लोग वीक एसिड ले लेते हैं, वीक एसिड, समझ गए, और साथ में स्ट्रॉन्ग बेस ले लेते हैं, स्ट्रॉन्ग बेस ले लेते हैं। तो ऐसा जब होगा तो जो कंपाउंड बनेगा, जो सॉल्ट बनेगा, वो एक प्रकार का बेसिक इन नेचर होगा, उसमें बेसिक प्रॉपर्टी ज्यादा होगी। तो इस प्रकार से पीएच वैल्यू के आधार पर हमारा सॉल्ट तीन प्रकार का, neutral salt, acidic salt, basic salt. अब यही चीज आपकी किताब में भी यहां पर लिखा गया है। क्या लिखा गया है जरा सा देख लेते हैं। कहता है कि salts of strong acid and strong base are neutral with pH value of seven. Strong acid strong base को मिलाएंगे तो सॉल्ट बनेगा, वो न्यूट्रल होगा, पीएच वैल्यू सेवन होगा। लेकिन अगर हम लोग स्ट्रॉन्ग एसिड और वीक बेस को कंबाइन करते हैं तो जो सॉल्ट बनेगा वो एसिडिक होगा और पीएच वैल्यू सात से कम होगा। और वही स्ट्रॉन्ग बेस और वीक एसिड मिलाकर बनाएंगे तो इसका बेसिक नेचर होगा और पीएच वैल्यू सात से ज्यादा होगा। तो तीन प्रकार के सॉल्ट आपके सामने आ गए। अब यहां पर देखिए तो एक्टिविटी 2.1.4, 2.14 है। ये क्या कहता है, आपको अलग-अलग प्रकार के सॉल्ट सैंपल लेने हैं, जैसे sodium chloride, potassium nitrate, ammonium chloride, zinc sulphate, copper sulphate लेना है, और भी कई सारे लेने हैं। इनको वाटर में सोल्यू मतलब घुलाकर सोल्यूबिलिटी चेक करना है। इसके साथ ही आपको इनका लिटमस पेपर पर टेस्ट करना है कि इनका पीएच क्या है, कौन सा एसिडिक है, कौन सा बेसिक है, इस प्रकार से। जैसे NaOH जो है वो एक प्रकार का न्यूट्रल सॉल्ट है, क्योंकि स्ट्रॉन्ग बेस और स्ट्रॉन्ग एसिड से मिलकर ये बनता है, ठीक है। अब यहां पर यही कहता है कि which of the salt are acidic, basic और neutral, identify the acid base used to form the salt, report your observation in table 2.4। Table, ये जो टेबल दिया है इसमें आपको भरना है। तो भाई यहां पर टेबल तो हम लोग भर नहीं रहे हैं, हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर देखिए हमारे सामने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है और वो है 2.4.3 chemicals from common salt. Common salt मतलब क्या हो गया? कॉमन सॉल्ट मतलब कहता है NaCl। NaCl जो है उसी को कॉमन सॉल्ट के रूप में या फिर टेबल सॉल्ट के रूप में हम लोग वर्ड यूज करते हैं इसको कहने के लिए। तो यहां पर हम लोग अब बात करने वाले हैं कॉमन सॉल्ट के बारे में, NaCl के बारे में और साथ में इससे बनने वाले डिफरेंट कंपाउंड्स के बारे में जो कि इंडस्ट्री में वाइडली यूज होते हैं, हमारे लाइफ में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इनकी बात करने वाले हैं।
तो कहता है कि by now you have learn that the salt formed by the combination of hydrochloric acid and sodium hydroxide solution is called sodium chloride. अब यहां पर क्या कह रहा है, कह रहा है कि देखिए अब तक आपको पता चल गया होगा कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड और sodium hydroxide को मिलाकर जो हम सॉल्ट बनाते हैं वो सॉल्ट हमारा सोडियम क्लोराइड होता है। मतलब कि यहां पर NaOH है हमारे सामने, प्लस में HCl है, तो इन दोनों को मिलाया तो क्या बन गया, NaCl बन गया और प्लस में H2O बन गया। तो ये रिएक्शन ध्यान रखिएगा। ये रिएक्शन क्यों ध्यान रखना है भाई, तो ये रिएक्शन आपके आगे काम आएगा। आपसे पूछेगा कि भैया देखो जो कॉमन सॉल्ट बनता है उसको बनने वा, बनाने वाले कौन सा बेस है और कौन सा एसिड है, इसका नाम लिखिए। तो ये ध्यान रखिएगा तो आपके लिए ज्यादा बेहतर होगा, ठीक है। अब आगे कहता है कि this is the salt you see in the food, यानी जो आप खाना खाते हैं उसमें यही सॉल्ट आपको दिखता है। You must have observed in the above activity that it is a neutral salt. ये सॉल्ट क्या है, एक प्रकार का न्यूट्रल सॉल्ट है, ये मैं आपको बता चुका हूं। अब ये सॉल्ट हमें मिलता कहां से है, इसका हम प्रोडक्शन कैसे करते हैं? तो देखिए ये जो NaCl है इसका हम लोग किसी फैक्ट्री में प्रोडक्शन नहीं करते हैं, बल्कि ये सॉल्ट बहुत बड़ी मात्रा में हमारे समुद्र में यानी जो ओशियन है उसमें पड़ा हुआ है और उसी में से बस हम लोग प्यूरिफाई करके प्राप्त कर लेते हैं, साफ सुथरा करके अपने घर में ले आते हैं और यूज करते हैं। तो यहां पर यही कहता है कि sea water contains many salt dissolved in it. Sea water में बहुत सारे सॉल्ट डिसॉल्व है, NaCl भी है, दूसरे सॉल्ट भी है, ठीक है। कहता है कि sodium chloride is separated from these salts, deposits of solid salt are also found in several parts of the world. मतलब सिंपली अगर हम लोग बात करें तो जो ये NaCl है ये हमें कहां मिलता है, समुद्र के किनारे मिलता है। जैसे ये तस्वीर देख रहे हैं, ये महात्मा गांधी की तस्वीर है जिसमें ये बच्चे एक बच्चे को थोड़ा सा पिंच कर रहे हैं। इनके पीछे क्या है, समुद्र है और समुद्र के किनारे ही क्या होता है, सॉल्ट निकाला जाता है। सॉल्ट फैक्ट्रियों में नहीं बनता है, जो नमक आप खाते हैं वो फैक्ट्रियों में नहीं बनता है, वो समुद्र से ही आपको वाटर को इवापोरेट करके वहां पर, अ, प्यूरिफाई करके सॉल्ट आपके घर तक पहुंचाया जाता है। सॉल्ट का बस प्यूरिफिकेशन फैक्ट्रियों में किया जाता है, साफ सुथरा किया जाता है, बाकी वैसे ही आपके घर में पहुंचा दिया जाता है, ठीक है। अब यहां पर एक चीज और बताया जा रहा है, कहा जा रहा है कि deposits of solid salt are also found in several parts of the world. These large crystals are often brown due to impurities. This is called rock salts. Beds of rock salt were formed where seas of bygone ages dried up. Rock salt is mined like coal. यहां पर कहता है कि देखिए सॉल्ट तो हम लोग को ओशियन से मिलता है, लेकिन उसके अलावा भी दुनिया में बहुत सारे ऐसे जगह हैं जहां से हमें सॉल्ट प्राप्त होता है।
जैसे कहता है कि आपने रॉक सॉल्ट के बारे में सुना होगा, जैसे हमारे इलाके में उसको सिन्हा नमक कहते हैं, जो पत्थर का होता है, समझ गए, उसका टेस्ट थोड़ा सा नॉर्मल सॉल्ट से अलग होता है, इसको मिनरल सॉल्ट भी कहा जाता है। क्यों भाई? क्योंकि देखिए ये जो सॉल्ट आप देख रहे हैं जो कि आपको रॉक सॉल्ट होता है, ये सॉल्ट आपको समुद्र से नहीं निकाला जाता, बल्कि जिस प्रकार से कोयले की माइनिंग की जाती है उसी प्रकार से माइनिंग करके निकाला जाता है। तो आप बोलेगा सर वहां पे तो माइनिंग करके कैसे निकाला जाता है, सब जमीन के नीचे कैसे ये सॉल्ट पहुंच गया? तो भाई देखो बात है कि आज के लाखों साल पहले, जैसे हिमालय के आसपास के इलाके में हिमालयन सॉल्ट मिलता है जो कि एक प्रकार का रॉक सॉल्ट है, तो आज के लाखों साल पहले हिमालय के आसपास भी समुद्र ही हुआ करता था। तो वो जब समुद्र वहां था तब ये सॉल्ट वहां थे, समुद्र का पानी वहां से सूख गया तो ये जो सॉल्ट थे वहां पर जम गए और लाखों साल बीतने के बाद प्रेशर की वजह से ये सॉलिड रूप में आ गए, सॉलिड फॉर्म में आ गए, जिनको कि आज मिनरल्स की तरह हम निकालते हैं। और साथ में ये जो सॉल्ट हैं इनके साथ बहुत सारे इंप्योरिटीज भी होती है, इसी वजह से ये जो सॉल्ट होते हैं इनका कलर ब्राउन हमें देखने को मिलता है, समझ गए। तो ये कारण है कि ये रॉक सॉल्ट हमें समुद्र के किनारे नहीं बल्कि दूसरी जगहों से मिलते हैं, ठीक है। तो यहां पर आगे गांधी जी के बारे में बात कर रहा है कि गांधी जी का जो डांडी मार्च हुआ था वो सॉल्ट के लिए ही हुआ था, सॉल्ट उन्होंने बनाकर नमक कानून तोड़ा था। इसके बारे में आपने क्लास टेंथ के हिस्ट्री के चैप्टर नंबर टू में पढ़ लिया होगा, नहीं पढ़ा है तो जाकर पढ़ लो, मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है नया chapter NCERT line by line explanation के साथ, तो उसको आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। अब यहां पर देखिए हम लोग क्या करने वाले हैं, अब हम लोग बारी-बारी से अलग-अलग केमिकल कंपाउंड्स की बात करने वाले हैं जो कि आपके कॉमन साल्ट से बनते हैं, उनका यूज क्या है, प्रोसेस क्या है बनने का, और भी चीजें, ठीक है। तो यहां पर सबसे पहले कॉमन साल्ट के क्या बारे में क्या कहता है, a raw material for chemicals, यानी जो कॉमन साल्ट हम लोग खाते हैं, टेबल साल्ट खाते हैं, उसको एज अ रॉ मटेरियल बहुत सारे इंडस्ट्रीज में यूज किया जाता है तरह-तरह के कंपाउंड्स का फॉर्मेशन करने के लिए। कहता है कि the common salt thus obtained is an important raw material for various materials of daily use such as sodium hydroxide, baking soda, washing soda, bleaching powder and many more. Let us see how one substance is used for making all these different substances. तो यहां पर इन सभी सब्सटेंसेस को, कंपाउंड्स को हम समझेंगे, इनका यूसेज देखेंगे, कैसे बनते हैं ये देखेंगे। तो आइए बारी-बारी से समझते हैं। सबसे पहले हम लोग यहां पर बात कर लेते हैं sodium hydroxide की, यानी कि NaOH की बात करते हैं, ठीक है। अब यहां पर sodium hydroxide बनाने का जो प्रोसेस है इसको हम लोग कहते हैं क्लोर अल्कलाई प्रोसेस। ये क्या होता है भाई, क्लोर अल्कलाई प्रोसेस क्यों कहते हैं? तो यहां पर देखो भैया क्लोरीन बन रहा है और साथ में यहां पर अल्कलाई बन रहा है, NaOH बन रहा है जो कि एक प्रकार का अल्कलाई है, इसी वजह से इसको हम लोग क्लोर अल्कलाई प्रोसेस कहते हैं। अब यहां पर इस बना, इसको बनाने के लिए, NaOH बनाने के लिए इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है। इलेक्ट्रोलिसिस किसका किया जाता है भाई? तो यहां पर हम लोग एक्वस सॉल्यूशन, किसका एक्वस सॉल्यूशन? Sodium chloride NaCl का जो कॉमन साल्ट है उसका एक्वस सॉल्यूशन बनाते हैं, जिसको कि ब्राइन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? ब्राइन कहा जाता है। इसका एक्वस सॉल्यूशन से जब हम लोग इलेक्ट्रिसिटी गुजारते हैं तो यहां पर हमारे NaOH का फॉर्मेशन होता है। उसका पूरा प्रोसेस आपको यहां पर इस इमेज में दिखाया गया है, ये आपको जरा सा मैं समझा देता हूं। अब यहां पर क्या हो रहा है? इलेक्ट्रोलिसिस हो रहा है। कैसे हो रहा है भाई? देखो यहां पर आपको एक चैम्बर बनाया गया, एक टंकी मान लेते हैं, टंकी बनाया गया। अब इस टंकी में इधर से एक पाइप लगा दिया गया जिसमें से हम लोग ब्राइन डाल रहे हैं, मतलब NaCl डाल रहे हैं, इसका एक्वस सॉल्यूशन डाल रहे हैं, ठीक है। इस तरफ से हम लोग पुश कर रहे हैं। बीच में हमने क्या किया, बीच में सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगा दिया और इस तरफ से एक पाइप हमने निकाल दिया, ठीक है। अब इससे क्या निकलेगा, तो NaOH तैयार होकर निकलेगा। कैसे निकलेगा देखते हैं। अब यहां पर हमने क्या किया, ये जो हमने सेपरेशन किया है इसके इस तरफ हमने एनोड डाला है, इस तरफ कैथोड डाला है। तो जब हम यहां से NaCl डालते हैं और यहां पर इलेक्ट्रिसिटी हम प्रोवाइड करते हैं तो ये जो NaCl है ना, ये NaCl टूटने लगता है। NaCl टूटने लगता है तो यहां पर हमारा Cl जो है वो इस तरफ मूव कर जाता है, Cl इस तरफ आने लगता है, हमारा Na इस तरफ जाने लगता है, और साथ में जो वाटर यहां पर H2O प्रेजेंट है, H2O भी टूटता है, H2O H प्लस और OH माइनस में टूटता है। तो OH माइनस हमारा इस तरफ आता है, H प्लस हमारा इस तरफ आता है, ठीक है। अब यहां पर OH माइनस इस तरफ आया तो यहां पर हमारा जो Cl आया, Cl माइनस, ये Cl2 क्लोरीन बनकर यहां पर गैस के रूप में निकल गया। यहां पर हमारा H प्लस आया, ये हमारा H2 गैस बनकर इधर से निकल गया। ये एक तरीके से अपना कंपाउंड बना लेता है। कैसे बनाता है वो हमारा यहां मतलब नहीं है, बस जान लीजिए कि यहां पर बना लेता है। H2 गैस यहां से निकल गया और यहां से जो Na है और ये जो है ये NaOH के फॉर्म में यहां से क्या हो गया, बाहर निकल गया। अब यहां से ऐसे हमने NaCl डाला, Cl2 यहां से बाहर, H2 यहां से, हाइड्रोजन यहां से बाहर और NaOH हमारा यहां से बाहर। इस प्रकार से यह पूरा सेटअप काम करता है। सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन इनको एक प्रकार से सेपरेट करने का काम करता है। यह पूरा सेटअप है जिससे कि हमारा NaOH यानी कि sodium hydroxide बनता है, ठीक है। अब इसका केमिकल फॉर्मूला आपको देखना है तो केमिकल फॉर्मूला यहां पर दिया गया है कि भाई NaCl plus two H two O, यहां पर हम लोग क्या करा रहे हैं, इलेक्ट्रोलिसिस करा रहे हैं, two NaOH plus Cl2 plus H two, chlorine gas बना, sodium hydroxide बना, हाइड्रोजन गैस निकल गया, ठीक है। अब यहां पर इंपॉर्टेंट क्या है, यहां पर इसका इंपॉर्टेंट एक प्रकार से है कि भाई देखो यहां पर ये जो तीनों चीजें बनी, इन तीनों चीजें का यूजेस क्या है, कहां इनका यूज होता है। अब इसका प्रोसेस आपको एक्सप्लेन करने के लिए अगर एग्जामिनेशन में बोलेगा तो आप चाहें तो ये इमेज बना सकते हैं, इमेज के साथ साथ आपको पूरा उसका प्रोसेस एक्सप्लेन लिख करके भी करना होगा, तो इमेज भी ध्यान रख लीजिए क्योंकि इमेज भी हो सकता है डायरेक्टली पूछते कि ड्रॉ द इमेज, तो ये आप आसानी से बना पाएंगे। अब यहां पर एक एक करके हम तीनों के यूजेस को देख लेते हैं। जैसे Cl2 की बात करें तो Cl2 का क्या यूज है, क्लोरीन गैस का क्या यूज होता है, तो वाटर ट्रीटमेंट में क्लोरीन का यूज करते हैं, स्विमिंग पूल्स में यूज करते हैं, पीवीसी मैन्युफैक्चरिंग में करते हैं, डिसइंफेक्टेंट में यूज करते हैं, सीएफसी में, पेस्टिसाइड में हम लोग क्लोरीन का यूज करते हैं। इसके बाद अगर हम लोग हाइड्रोजन की बात करें तो हाइड्रोजन को एज अ फ्यूल यूज किया जाता है। इसके अलावा अमोनिया बनाने में यूज होता है जो कि फर्टिलाइजर में यूज होता है, मर्गरीन बनाने में यूज होता है। इसके साथ ही अगर हम लोग NaOH की बात करें, sodium hydroxide की बात करें, तो इसका यूज जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से पढ़िएगा। डीग्रीजिंग मेटल्स यानी metal को डिग्रीज करने में, उसके ग्रीजिंग को रिमूव करने में, सोप और डिटर्जेंट बनाने में यूज करते हैं, पेपर मेकिंग में यूज होता है NaOH, और साथ में आर्टिफिशियल फाइबर बनाने में यूज होता है, मतलब जो आर्टिफिशियल रेशम, रेशा वगैरह होते हैं उसकी बात यहां पर हो रही है, ठीक है। तो यहां पर और क्या कहता है यही चीज देख लेते हैं। तो कहता है कि क्लोरीन गैस जो है वो एनोड पर निकलता है। देखिए आपको इसका प्रोसेस अगर लिखकर समझाना होगा तो ये लिखिएगा कि क्लोरीन गैस एनोड पर निकलेगा, हाइड्रोजन गैस कैथोड पर निकलेगा, sodium hydroxide सॉल्यूशन जो है वो कैथोड के पास में बनता है, और ये जो तीनों प्रोड्यूस हैं, ये प्रोडक्ट बनते हैं, ये सभी यूजफुल हैं। कैसे यूजफुल हैं आगे आपको पता चल जाएगा, आगे आपको मिल जाएगा। मतलब क्लोरीन गैस का और चीज बनाने में यूज होता है। अब क्वेश्चन वगैरह देखें तो क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या कहता है, identify the acid and the base from which sodium chloride is obtained. तो ये सिंपल सी चीज है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड और साथ में NaOH, ठीक है। तो यहां पर आगे कहता है which type of salt is it, it why when it is called rock salt, how is rock salt formed, सारे आंसर आप आसानी से कर सकते हैं। आगे यहां पर कहता है list the important products of chlor alkali process, write one important use of each. तो इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट क्या होंगे, Cl2 होगा, H2 होगा, NaOH होगा, ये तीन आपको यूजेस यहां पर हो जाएंगे। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे क्या है, आगे कहता है कि how is sodium hydroxide is manufactured in industries. तो क्लोर अल्कलाई प्रोसेस पूरा आपको लिखकर समझाना होगा, इमेज भी बना सकते हैं। In this process a gas X is formed as byproduct. This gas reacts with lime water to give a compound Y, which is used as a bleaching agent. तो ये चीज हम आगे पढ़ेंगे। वैसे एक गैस कौन सा है, ये Cl2 gas की बात कर रहा है, क्लोरीन गैस की बात यहां पर कर रहा है, ठीक है। तो यहां पर क्लोरीन गैस आपको पता चल गया। आगे हमारा जो ये गैस, जो वाई कंपाउंड है वो हम नीचे देखेंगे, वो है हमारा क्या, वो है bleaching powder, ठीक है। अब ये bleaching powder की बात कर लेते हैं। तो bleaching powder की बात करें तो bleaching powder क्या है भाई, एक प्रकार का कंपाउंड है जो कि हमारा बनता है किस चीज से, वही NaCl से। लेकिन यहां पर अगर आप देखें तो डायरेक्टली NaCl का यूज नहीं हो रहा है। आपको यहां पर इनपुट में कहीं NaCl दिख रहा है? जी नहीं। क्यों? क्योंकि यहां पर NaCl directly नहीं लगता, इनडायरेक्टली लगता। कैसे? तो भाई देखो sodium hydroxide हमने बनाया, वहां पर क्या निकला, क्लोरीन गैस निकला। वही क्लोरीन गैस का यहां पर हम लोग यूज कर रहे हैं और उसी को मिलाकर यहां पर हम लोग क्या करेंगे, bleaching powder बनाएंगे। Bleaching powder का फॉर्मूला क्या होता है, CaOCl2, ये फॉर्मूला है, ध्यान रखना, ठीक है।
देखिए आगे क्या कहता है, कहता है कि you have already come to know that chlorine is produced during the electrolysis of aqueous sodium chloride. This chlorine gas is used for the manufacture of bleaching powder. इसी क्लोरीन का यूज हम करते हैं bleaching powder को मैन्युफैक्चर करने के लिए। Bleaching powder is produced by the action of chlorine on dry slaked lime. मतलब ये क्या है, ये है स्लेक्ड लाइम, ठीक है, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो कहता है कि यहां पर सीओएच का होल टू है, ये क्या है, ये जब ड्राई फॉर्म में रहेगा, इसके ऊपर से जब हम एक क्लोरीन गैस गुजारते हैं तो यहां पर हमारा bleaching powder बनता है, CaOCl2 इसका केमिकल फॉर्मूला है, ये तैयार होता है और साथ में CH2 बनता है, ठीक है। कहता है कि through the action composition is quite complex. मतलब सिंपली यहां पर कहता है कि देखिए ये जो आपको केमिकल फॉर्मूला बताया जा रहा है ये आपको सिंप्लीफाई करके बताया जा रहा है, रियलिटी में इतना सिंपल इसका केमिकल फॉर्मूला नहीं होता है, और भी चीजें होती हैं, और भी चीजें इसमें किसके कंपोजिशन में होती हैं। अब यहां पर एक चीज आपको क्वेश्चन है, क्वेश्चन सिंपल है, write the chemical formula of bleaching powder, how is bleaching powder prepared, for for what as purpose is it is used in drinking water, drinking water में कैसे यूज होता है। तो bleaching powder का यूज अगर हम लोग देखें तो bleaching powder का यूज क्या है, इसको हम लोग यूज करते हैं कॉटन और लिनन इंडस्ट्री में ब्लीच करने के लिए, ब्लीचिंग का काम करने के लिए, ठीक है। इसके साथ ही जो पेपर फैक्ट्री होते हैं वहां पर जो वुड पल्प होता है, लकड़ियों से जो गुद्दी बनाई जाती है, लुगदी, उसको ब्लीच करने के लिए यूज होता है, और साथ में कपड़ों को भी, वॉश किए गए कपड़ों को भी ब्लीच करने के लिए यूज होता है, और साथ में बहुत सारे केमिकल इंडस्ट्री में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के रूप में यूज होता है। ड्रिंकिंग वाटर को जर्म्स फ्री करने के लिए भी हम लोग ब्लीचिंग, bleaching powder का यूज करते हैं, ठीक। अब इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने आ जाता है baking soda. Baking soda को पढ़ लेते हैं, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा, वैसे इंपॉर्टेंट तो सारे हैं। तो यहां पर कहता है कि the baking soda is commonly used in the kitchen for making tasty crispy pakoras. यानी कि जब आपकी मम्मी या फिर आपकी दीदी कोई भी या फिर आप भी जब किचन में खाना बनाते हैं और आपको खाना टेस्टी बनाना है, क्रिस्पी बनाना है, पकौड़े आप छान रहे हैं या फिर कोई कुरकुरे चिप्स छान रहे हैं, उसको कुरकुरा करना है या फिर टेस्टी करना है, तो वहां पर आप baking soda का यूज करते हैं। किचन में बहुत तरीके से baking soda यूज होता है। Sometimes it is added for faster cooking. The chemical name for compound is sodium hydrogen carbonate. इसकी बात हम लोग पहले भी कर चुके हैं। इसका फॉर्मूला क्या है? NaHCO3। ये इसका फॉर्मूला है, फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कहता है it is produced using sodium chloride as one of the raw material. इसको बनाने का फॉर्मूला थोड़ा मुश्किल है, बड़ा है, याद ध्यान रखिएगा।
NaCl हमारा कॉमन साल्ट हो गया, साथ में H2O, साथ में CO2 प्लस में NH3, ठीक है, अमोनिया, इसको हमने चारों चीजें ले लिया। इससे हमारा बना NH4Cl, ये क्या है, अमोनियम क्लोराइड है, NH4Cl बना, ध्यान रखिएगा। और इसके साथ हमारा बना sodium hydrogen carbonate, जो कि है हमारा baking soda. क्लियर हो गया कि baking soda कैसे बनता है, ये फॉर्मूला आपको ध्यान में रखना है। अब यहां पर आपको कहता है कि क्या आपने पीएच इसका चेक किया था, जो हमने ऊपर एक्टिविटी था, तो भाई हम तो चेक नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि जो यहां पर ये हमारा sodium hydrogen carbonate है, इसको एसिड न्यूट्रलाइज करने के लिए भी यूज किया जाता है, क्योंकि ये एक प्रकार का माइल्ड बेस है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब यहां पर देखिए, जब इस खा-, आ, हम baking soda को एक प्रकार से भोजन में ऐड करते हैं और भोजन को हम लोग पकाते हैं, तो वो फास्टर कुकिंग में हेल्प करता है, खाना को जल्दी पकाने में हेल्प करता है। कैसे हेल्प करता है? तो यहां पर यह रिएक्शन होता है, ये आपको यहां पर बताया जा रहा है। क्या होता है, NaHCO3 को जब हीट किया जाता है तो Na2CO3 बनता है, H2O बनता है, CO2 बनता है। और साथ में ये सिंपली बता दूं कि जो कई सारे वेजिटेबल्स होते हैं उनको एक प्रकार से डिकम्पोज करने में ये हेल्प करता है जब कुकिंग होता है। इसी वजह से इसकी मदद से भोजन जल्दी तैयार हो जाता है, जल्दी पक जाता है, ठीक है। कहता है कि sodium hydrogen carbonate has got various uses in the household, बहुत प्रकार के यूजेस इसके होते हैं। अब उसमें यूजेस यहां पर जो बताए गए हैं इनको भी जरा सा हम लोग पढ़ लेते हैं। तो यहां पर क्या कहता है, कहता है कि uses of baking soda, baking soda के क्या क्या यूजेस हैं। तो सबसे पहला यूज क्या है, baking powder बनाने का। baking powder बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, baking soda यूज करते हैं। तो भाई baking powder क्या होता है? baking powder सिंपली आपका baking soda और साथ में एक माइल्ड एडिबल एसिड का मिक्सचर होता है। मतलब कि baking powder में क्या है, baking soda डाला गया है और कुछ एसिड डाले गए हैं, दोनों को मिला करके baking powder तैयार होता है। और जब इस baking powder को आप खाना बनाने में यूज होते हैं तो वो एक प्रकार से बहुत आपका भोजन पकाने में हेल्प करता है। जैसे जो आप देखते हैं कि जो आपको ब्रेड बनाया जाता है, ब्रेड जो आप खाते हो उसमें आपको बुलबुले दिखते हैं, या फिर जो आपने कभी नान खाया है या फिर तंदूरी रोटी खाई है जो कि फूले हुए रहते हैं, वो किसकी वजह से होते हैं? baking powder की वजह से होते हैं। अब ये baking powder काम कैसे करता है? जब इसको हम लोग वाटर में मिक्स करते हैं या फिर हीट करते हैं तो क्या होता है, यहां पर देखिए ये NaHCO3 क्या हो गया, ये आपका baking soda हो गया। H प्लस क्यों लिखा गया है? क्योंकि जब एसिड में वाटर मिक्स होगा तो क्या होगा, हाइड्रोजन आयन वो रिलीज करेगा। एसिड कोई भी हो सकता है, जैसे टार्टारिक एसिड है या फिर कोई दूसरा एसिड भी हो सकता है। तो उससे H प्लस आयन और ये मिलकर क्या करेंगे, CO2 गैस रिलीज करेंगे, H2O रिलीज करेंगे और साथ में सोडियम सॉल्ट बनाएंगे। तो जो ये CO2 होगा ना, वो ब्रेड को फूलने में मदद करेगा, आटा को फूलने में मदद करेगा और उससे ब्रेड सॉफ्ट बनता है। और भी जगहों पर इसका यूज किया जाता है। तो ये एक प्रकार से रिएक्शन है जिससे कि आपका ब्रेड डो जो है वो सॉफ्ट बनता है, ठीक है।
यहां पर यही कहता है कि carbon dioxide produced during the reaction can cause bread और cake to rise making them soft and spongy. तो यहां पर जब कार्बन डाइऑक्साइड इस रिएक्शन से रिलीज होगा उससे ब्रेड हमारा सॉफ्ट हो जाता है, स्पंजी हो जाता है। इसके अलावा और भी यूजेस बताए गए हैं, जैसे sodium hydrogen carbonate is also used as an ingredient in antacid. Antacid में यूज होता है क्योंकि ये एक प्रकार का अल्कलाइन इसका मीडियम है, ये एक्सेस एसिड को स्टमक में न्यूट्रलाइज कर देता है और साथ में इसको सोडा एसिड फायर एक्सटिंग्विशर में यूज किया जाता है। मतलब कि सोडा एसिड को मिलाकर, अ, CO2 ज्यादा संख्या में रिलीज होता है, जो कि आप फायर एक्सटिंग्विशर देखते हैं ना, उसमें यही चीज यूज होता है, ठीक है। अब यहां पर आगे है washing soda, लेकिन washing soda से पहले हम लोग क्या करते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वगैरह देख लेते हैं, क्वेश्चन को यहां पर पढ़ लेते हैं। अब यहां पर आगे देखें तो आगे कहता है कि identify, identify the acid and base from which sodium hydrogen carbonate is formed. Sodium hydrogen carbonate किस एसिड और बेस से बनता है? तो भाई sodium hydrogen carbonate के अगर फॉर्मूला में देखें, हम लोग बनाने के फॉर्मूला में sodium hydrogen carbonate किधर गया, NaHCO3, तो इसमें हमने क्या लिया है, NaCl salt लिया है। अब NaCl salt किस एसिड और किस बेस से बना, ये आपको यहां पर लिखना है, ठीक है, क्योंकि डायरेक्टली तो इसमें एसिड और बेस हम लोग डाल नहीं रहे हैं, ठीक है। Write chemical equation in support of your answer. तो भाई पहले NaCl बनाने का फॉर्मूला लिखिएगा, उसके बाद NaHCO3 बनाने का फॉर्मूला लिखिएगा, तब ये एक प्रकार से कंप्लीट हो जाएगा। इसका पीएच वैल्यू भी लिखना है, ये आपको एसिडिक है, बेसिक है, न्यूट्रल है, कैसा है, तो भाई ये एक प्रकार से बेसिक है, लेकिन पीएच वैल्यू मुझे याद नहीं है, तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। आगे यहां पर कहता है कि a white powder is added while baking cakes to make it soft and spongy. Name its main ingredient, explain the function of each ingredient. तो यहां पर इसका नाम क्या है, तो भैया इसका नाम है baking powder. Baking powder use होता है। इसका मेन इंग्रेडिएंट क्या है, baking soda है। baking soda का आपको फंक्शन लिखना है और write the chemical reaction taking place when the powder is heated during baking. Heated, heat करने के दौरान क्या होता है यह भी आप एक प्रकार से लिख सकते हैं, यही वाला रिएक्शन जो है आप बता सकते हैं। अब इसके बाद यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या है, washing soda. Washing soda की अब हम लोग बात कर लेते हैं। तो यहां पर washing soda के बारे में कहता है कि another chemical that can be obtained from sodium chloride is NaCO3 10H2O। ये क्या है, ये washing soda का फॉर्मूला है। क्या फॉर्मूला है, Na2CO3.10, uh, 10H2O। ये आपका फॉर्मूला है किस चीज का, वा-, washing soda का। अब यहां पर ये जो washing soda है, ये इसमें 10H2O क्या है, ये आपको सबसे पहले समझना है। ये क्या है ये तो हम बाद में समझेंगे, लेकिन यहां पर समझिए कि ये Na2CO3 है, उसमें हमने क्या किया, H2O के टल 10 मॉलिक्यूल्स ऐड कर दिए, तो क्या बन गया हमारा, बन गया washing soda, ठीक है। अब ये Na2CO3 कहां से आएगा भाई, तो यहां देखिए ऊपर हमने Na2CO3 तैयार किया था। कैसे तैयार किया था, यहां पर देखिए ये जो रिएक्शन हुआ था, जिसमें हमने NaHCO3 को हीट किया, उसी से हमारा Na2CO3 बन गया, sodium carbonate बन गया। तो जब sodium carbonate में Na2CO3 में हम लोग वाटर मॉलिक्यूल्स ऐड कर देते हैं तो हमारा क्या बन जाता है? washing soda बन जाता है। क्या बन जाता है? Washing soda. तो यहां पर यही कहता है कि you have been above that sodium carbonate can be obtained by heating basing baking soda, recrystallization of sodium carbonate gives washing soda. मतलब कि यहां पर H2O के मॉलिक्यूल्स हम लोग ऐड कर देंगे तो हमको क्या मिल जाएगा? हमको washing soda मिल जाएगा। और यह भी एक प्रकार का बेसिक सॉल्ट है जो कि कई बार यूज किया जाता है, ठीक है। तो यहां पर इसका फॉर्मेशन का फॉर्मूला यहां पर आप देख सकते हैं कैसे ये बनता है। अब इसके यूजेस की बात करें तो यूजेस यहां पर washing soda देखते हैं। यूजेस की बात करें तो कहता है कि sodium carbonate यानी washing soda is used in glass, soap and paper industry. It is used in manufacture of sodium compound such as borax. Sodium carbonate can be used and cleaning agent for domestic purpose. It is used for removing permanent hardness of water. ये चार यूजेस यहां पर बताए गए हैं। इसके साथ ही एक सवाल भी यहां पर दिया गया है, कहता कि what does ten H two O signify. ये टेन एच टू ओ क्या चीज है, टेन एच टू ओ क्या है, हमको समझना है। तो यहां पर कहता है कि does it make Na2CO3 wet, we will adhere this question in next session, next section. यहां पर देखेंगे ये वाला टॉपिक में कोई दिक्कत नहीं है। Sodium carbonate and sodium hydrogen carbonate are useful chemicals for many industrial processes as well, ठीक है, वो सब बातें ठीक है। तो अब हम यहां पर आगे बढ़ते हैं कि ये जो टेन एच टू ओ है ये क्या चीज है। तो यहां पर सवाल पूछता है are the crystals of salts really dry, मतलब यहां पर तो जो टेन एच टू ओ है, फाइव एच टू ओ है, वो क्या चीज है समझते हैं। तो यहां पर आपको एक्टिविटी 2.15 दिया गया है, कह रहा है कि आप कॉपर सल्फेट के कुछ क्रिस्टल्स को हीट कीजिए ड्राई बॉइलिंग ट्यूब में। कॉपर सल्फेट का यहां पर फॉर्मूला क्या होता है, C U S O four dot five H two O, ठीक है, ये कॉपर सल्फेट क्रिस्टल का फॉर्मूला है, ठीक है। तो कहता है कि आपको क्रिस्टल ऑफ कॉपर सल्फेट आप हीट कीजिए, आपको यहां पर क्या कलर में चेंज दिख रहा है हीट करने के बाद, आप वहां पर कोई वाटर ड्रॉपलेट्स को नोटिस कर पा रहे हैं, ये कहां से आए, 2 से 3 ड्रॉप वाटर के ऐड कीजिए कॉपर सल्फेट में, और फिर उसके बाद क्या होता है ये एक प्रकार से आपको चेक करना है। अब यहां पर देखिए यही चीज हम बात कर रहे थे कि जो कॉपर सल्फेट होता है, कॉपर सल्फेट का जो क्रिस्टल होता है, क्रिस्टल जिसका कलर ब्लू होता है, उसमें आप वो एक प्रकार से आप जब हाथ में लीजिएगा तो वो आपको सूखा हुआ लगेगा, मतलब ऐसा गीला नहीं लगेगा आटे जैसा, या फिर गीला आपको फील नहीं होगा, वो क्रिस्टल एक सॉलिड के रूप में फील होगा। लेकिन ये जो आपका क्रिस्टल है ना, ये जो कॉपर सल्फेट है, इसमें वाटर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, और ये जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं, यानी कि जो सी यू एस ओ फोर है डॉट फाइव एच टू ओ है, तो ये जो फाइव एच टू ओ है ना, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन कहते हैं।
क्या कहते हैं? वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन। अब ये वर्ड, ये वर्ड अच्छे से ध्यान रखिएगा क्योंकि ये पूछता है कि what do you mean by water of crystallization. तो इसका सिंपल कंसेप्ट, सिंपल मतलब ये है कि कई बार क्या होता है कि कई सारे कंपाउंड्स होते हैं, उसमें एक प्रकार से एडेड होते हैं क्या, वाटर मॉलिक्यूल्स। जैसे मैंने किताब से डेफिनेशन उठाकर रखा हुआ है, मुझे याद नहीं हो रहा था इसलिए मैंने क्या किया, लिख कर रख लिया। जैसे certain salts contain definite amount of H2O attached to their own molecule. These are known as hydrated salts and the molecule of H2O present in the water are called water of crystallization. यानी कि कई सॉल्ट हैं जिसमें वाटर मॉलिक्यूल सर्टेन अमाउंट में वाटर मॉलिक्यूल एडेड होते हैं हर एक मॉलिक्यूल के साथ, और यहां पर ये जो सॉल्ट होगा, ये सॉल्ट होगा, इसको हम क्या कहेंगे, हाइड्रेटेड सॉल्ट कहेंगे। और साथ में ये जो फाइव एच टू ओ है ना, जो वाटर के मॉलिक्यूल हैं, इसको हम लोग वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन के नाम से जानते हैं। तो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन क्या हुआ, the water molecules which are, which are attached to the hydrated salts in certain amounts और certain numbers with one molecule of salt are called water of crystallization. इस प्रकार से एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब सर्टेनली मैंने डेफिनेशन नहीं लिखा है, लेकिन इस प्रकार से आप एक्सप्लेन कर सकते हैं कि भाई ये जो फाइव एच टू है ना, यही आपका क्या है, यही वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है। इसी प्रकार से आपको ये C S O four two H two O gypsum में जो टू एच टू ओ है, ये वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है। इसी प्रकार से washing soda में जो टेन एच टू ओ है, ये आपका वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है। और जिस भी सॉल्ट के साथ ये वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन लगा हुआ रहेगा उसको हम लोग हाइड्रस सॉल्ट कहते हैं, समझ गए। और साथ में अगर हम इस सॉल्ट को हीट कर दें और यहां पर टू एच टू ओ हटा देते हैं, टू एच टू ओ रिमूव कर देते हैं, तो उस वो क्या बन जाएगा, एनहाइड्रस सॉल्ट बन जाएगा। तो ये दो तीन टर्म है जो कि आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। ये क्योंकि जनरली आपको दिखते नहीं है तो आप इसको इग्नोर कर देते हैं और ये क्वेश्चन पूछ देता है और आप फंस जाते हैं। तो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन क्या होगा, एक प्रकार से आप समझ गए। तो इसी को आगे पढ़ लेते हैं, यहां पर क्या कहता है। तो यहां पर यही कहता है कि when we heat the crystals this water is removed and the salt turns white. यानी कि जब आप यहां पर कॉपर सल्फेट क्रिस्टल को हीट करेंगे तो ये वाटर मॉलिक्यूल गायब हो जाएंगे, फाइव एच टू ओ गायब हो जाएंगे और जो सॉल्ट है वो व्हाइट कलर का हो जाएगा। अगर इस क्रिस्टल को फिर से आप गीला कर देते हैं, मॉइस्ट कर देते हैं, तो यहां पर फिर से इसका कलर जो है वो ब्लू कलर का हो जाएगा, वो जो वो, वो कलर फिर से वापस आ जाएगा क्योंकि वो जो वाटर मॉलिक्यूल है वो फिर से अटैच हो जाएंगे।
तो यहां पर एक छोटा सा डेफिनेशन दिया गया है वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन का कि water of crystallization is the fixed number of water molecules present in one formula unit of a salt. एक फॉर्मूला यूनिट के साथ जो वाटर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल के फिक्स्ड नंबर अटैच्ड होते हैं वही हमारा वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होता है। जैसे कि यहां पर कॉपर सल्फेट का एक फॉर्मूला के साथ फाइव वाटर मॉलिक्यूल्स अटैच्ड हैं। इसी के साथ यहां पर हाइड्रेटेड कॉपर सल्फेट का क्या फॉर्मूला होता है, CuSO4 5H2O। Hydrated copper sulphate का मतलब क्या? मतलब कि सॉल्ट के साथ 5H2O प्रेजेंट है, लेकिन ये 5H2O रिमूव कर देंगे तो क्या हो जाएगा, एनहाइड्रस सॉल्ट हो जाएगा। ठीक है, ये चीज आप समझ गए। अब यहां पर आगे देखें तो आगे क्या कहता है, gypsum के बारे में बात किया गया है। gypsum भी एक उदाहरण है हाइड्रस सॉल्ट का, जिसमें कि आपको वाटर मॉलिक्यूल्स एजेंट प्रेजेंट होते हैं। तो यहां पर gypsum का फॉर्मूला यहां पर देख सकते हैं, gypsum का फॉर्मूला भी ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद यहां पर आपका आता है अगला, अगला यहां पर कंपाउंड, वो है plaster of Paris. Plaster of Paris से आप परिचित होंगे क्योंकि आपके आसपास किसी भी व्यक्ति को अगर चोट लगता है, पैर हाथ टूट जाता है, तो उस समय जो बैंडेज पट्टी होती है व्हाइट कलर की, वो plaster of paris की मदद से ही होती है। समझ गए? तो वाटर जो plaster of paris है ये बनता कैसे है, ये सबसे पहले समझते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, gypsum लेते हैं। gypsum को जब 373 केल्विन पर हीट किया जाता है तो ये अपने वाटर ऑफ वाटर मॉलिक्यूल को लूज कर देता है, यानी जो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है वो लूज कर जाता है और ये बन जाता है calcium sulphate hemihydrate. Plaster of Paris का ओरिजिनल नाम का क्या है, केमिकल नाम क्या है, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। ठीक है, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, C A S O four half H two O. C S O four half H two O. अब बोलेगा सर ये हाफ एच टू ओ क्यों है भाई? तो हाफ एच टू ओ इसलिए है क्योंकि यहां पर जो सी ए एस ओ फोर होता है, ऐसे ऐसे दो मॉलिक्यूल होते हैं और इनके साथ एक एच टू ओ का मॉलिक्यूल ऐड रहता है। तो भाई इसीलिए जब एक मॉलिक्यूल का बात होगा तो कितना है, एक का आधा, ऐसे लिखने के लिए हम लोग लिख देते हैं। रियलिटी में क्या होता है, ऐसा फॉर्मूला होता है। ठीक है, अब इसी को हम लोग plaster of paris कहते हैं। plaster of paris का क्या यूज है यह तो आपको पता होगा कि जब आपको चोट लगता है तो अब यहां पर क्या होता है, वो आपको एक प्रकार से बैंडेज वगैरह करने के लिए यूज होता है। और यहां पर plaster of paris से आप gypsum बना सकते हैं और gypsum से plaster of paris बना सकते हैं। मतलब, मतलब कि अगर आप देखें plaster of paris को अगर आप पानी में मिला दें तो वो क्या बन जाएगा, gypsum बन जाएगा। जैसा कि आप यहां पर फॉर्मूला देख सकते हैं, plaster of Paris 1.5 H2O mix किया, CSO4 2H2O gypsum बन गया। और वही gypsum को जब हम हीट कर देंगे तो वो क्या बन जाएगा, plaster of paris बन जाएगा। इसी प्रकार से और यहां पर वही बात लिखी गई है जो कि मैंने कहा कि यहां पर आपको हाफ, हाफ वाटर मॉलिक्यूल लिखा गया है। ऐसा क्यों लिखा गया है? क्योंकि यहां पर दो मॉलिक्यूल के साथ एक वाटर का मॉलिक्यूल अटैच्ड होता है, इस वजह से। इसके अलावा plaster of paris को दूसरे कामों में भी यूज किया जाता है, जैसे टॉयज बनाने में, डेकोरेशन का सामान बनाने में, सरफेसेस को स्मूथ करने में और भी चीजें करने में। अब यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, जो क्वेश्चंस वगैरह बच गए हैं उन क्वेश्चंस को जरा सा हम लोग डील कर लेते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन सबसे पहले आपको washing soda के साथ, how is washing soda prepared from sodium carbonate, gives its chemical equation. तो यहाँ पर ये वाला जो फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला आपको यहाँ पर लिख देना है कि sodium carbonate में हम लोग रिक्रिस्टलाइजेशन करेंगे, टेन एच टू ऐड करेंगे तो washing soda तैयार हो जाएगा। और यहाँ पर name the type of hardness of water which can be removed by it. तो यहाँ पर जो वाटर में हार्डनेस होता है, हार्ड वाटर होता है, उसको रिमूव करने के लिए यूज होता है, वो तो सिंपल सी चीज है। अब इसके बाद आगे बढ़े तो क्वेश्चन क्या बच गए, यहाँ पर क्वेश्चन बन गए। ये शायद मैंने आपको बता दिया है, हाँ नहीं बताया है, ये देखिए क्वेश्चन यहाँ पर आपको बोलता है कि इनके बीच में डिफरेंसेस बताना। ये 2016 का क्वेश्चन है। बोलता है कि हाइड्रेटेड सॉल्ट और एनहाइड्रस सॉल्ट में क्या डिफरेंस होता है। हाइड्रेटेड सॉल्ट में वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन ऐड रहता है और एनहाइड्रस सॉल्ट में वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन रिमूव रहता है। अब यहाँ पर बात है कि washing soda और सोडा ऐश में क्या डिफरेंस है, कोई डिफरेंस नहीं है, दोनों सेम चीज है, ठीक है। आगे यहाँ पर है baking soda और baking powder में क्या डिफरेंस है। तो भाई baking soda का फॉर्मूला NaHCO3 होता है, वही जो baking powder होता है उसमें baking soda के साथ साथ एक आपको माइल्ड एसिड होता है, एडिबल एसिड होता है, ठीक है। अब इसके बाद define water of crystallization, give the chemical formula of cook two compound as example. तो यहाँ पर आप CuSO4 5H2O लिख सकते हैं और साथ में यहाँ पर आप लिख सकते हैं जो washing soda है उसका फॉर्मूला लिख सकते हैं, ठीक है। How it can be proved that the water of crystallization make a difference in the state and colour of compound. तो यहाँ पर CuSO4 5H2O का एग्जांपल लेंगे कि भाई देखो CuSO4 5H2O है, इसको जब हम लोग हीट कर दे हैं तो ये 5H2O जो है ये रिमूव हो जाता है, इसका कलर व्हाइट हो जाता है, और फिर जब इसको भिगा देते हैं, जब इसको मॉइस्चर प्रोवाइड कर देते हैं तो इसका कलर फिर से क्या हो जाता है, ब्लू हो जाता है। इस प्रकार से आप ये प्रूफ कर सकते हैं कि हाँ, हाँ भाई ये जो बात है ये सही बात है। ये लेटेस्ट क्वेश्चन 2020 का क्वेश्चन है। इसके बाद और देखें तो यहाँ पर यही क्वेश्चन है, what is water of crystallization, write the common name and chemical formula of commercially important compound which has 10 water molecules as water of crystallization. Washing soda की बात कर रहा है ये, washing soda के बारे में, तो washing soda यहाँ पर है Na2CO3 10H2O, ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है, इसके बारे में यहाँ पर पूछ रहा है। इसके बाद क्या कहता है, how is this compound obtained, कैसे बनता है भाई, तो यहाँ पर sodium carbonate को हम लोग रिक्रिस्टलाइज करते हैं तो हमें ये कंपाउंड मिलता है। List any two uses of this compound, washing soda का दो यूजेस आपको लिखना है, आसानी से आप लिख सकते हैं। तो इसके बाद आगे देखें तो और भी यहाँ पर क्वेश्चन है, give reason to the following. यहाँ पर only one half of water molecule in shown in the formula of plaster of Paris, इसका एक्सप्लेनेशन आप लिख सकते हैं, मैंने आपको बता दिया है कि भाई देखो जो दो मॉलिक्यूल होते हैं आप gypsum के, सॉरी plaster of paris के, उनके साथ एक एच टू अटैच्ड होता है। Sodium hydrogen carbonate is used and as an antacid, ये माइल्ड बेस होता है इस वजह से। On strong acid blue colour, blue coloured copper sulphate crystal turn white, क्योंकि उसका जो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन होता है वो लूज कर जाता है इस वजह से। तो ये सारे ये चीजें आप आसानी से आंसर कर सकते हैं।
अब यहां पर देखिए, यहां पर कहता है कि what is the common name of compound CaOCl2, bleaching powder, simple सा चीज है। Name the substance which on treatment with chlorine yields bleaching powder, कौन सा सब्सटेंस है भाई? NaOH है, ठीक है। इसके बाद यहां पर अगर हम लोग बात करें तो यहां पर name the sodium compound which is used for softening half hot water. तो इस प्रकार से जो भी क्वेश्चन है आसानी से आप लिख सकते हैं, कुछ वैसे बसा नहीं है। यहां पर यह जो चैप्टर है ये हमारा खत्म होता है, समाप्त होता है। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।